नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पर। दोस्तों सभी को सुबह की राम राम भैया, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज ये दोस्तों सभी का स्वागत है बिल्कुल गागर में सागर सीरीज के तहत आपके लिए reasoning की एक जबरदस्त मैराथन क्लास स्टार्ट होने वाली है। बहुत ही शानदार तरीके से सभी लोग जुड़ जाइए बेटा। सभी को दिल की गहराइयों से नमस्कार है, प्रणाम, राधे राधे भैया, राम राम। आ जाओ सभी लोग क्लास से जुड़ेंगे, सभी का स्वागत है। फटाफट से सबसे शुरुआत में बेटा, सबसे शुरुआत में आप सभी लोग जल्दी से जल्दी क्लास को शेयर कर दीजिए, है ना। अपने यार दोस्त मित्र सहपाठी जो भी हैं सबको बुला लो, ठीक है। बहुत ही शानदार ये क्लास होने वाली है। बिल्कुल एग्जाम एसएससी के जितने भी वर्तमान में एग्जाम हुए हैं उनको ध्यान में रखते हुए बेटा उन्हीं पैटर्न पर आपके लिए जो जबरदस्त चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकती हैं वो सब इस क्लास में लेकर आया हूं आपके लिए। तो बिल्कुल सभी लोग क्लास से जुड़ेंगे। सभी को नमस्कार भैया, नमस्कार, राम राम भैया, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आ जाओ सभी लोग आ जाइए क्लास में। और reasoning की मैराथन गागर में सागर बिल्कुल आपके सामने रेडी है, तैयार है। और सबसे शुरुआत में हम करते हैं माँ सरस्वती जी को प्रणाम। ज्ञान की देवी हैं माँ सरस्वती जी को प्रणाम कर लीजिए हाथ जोड़कर। जय माँ सरस्वती। बढ़ते हैं अपने टॉपिक्स की तरफ। हाँ, एक आपके लिए मोटिवेशनल क्वेट है। पंछी ने जब जब किया, पंछी ने जब जब किया पंखों पर विश्वास, दूर तक हो गया उसका ही आकाश, है ना। जब जब उसने अपने पंखों पर विश्वास किया है तो समझ लो जहां तक वो गया उसका सारा आकाश उसका ही हो गया। तो बिल्कुल बेटा आपको अपनी मेहनत पर ऐसा विश्वास होना चाहिए कि इस बार SSC GD में हमको सिलेक्शन लेना है, हमको सिलेक्शन लेना है। आपकी पढ़ाई बहुत शानदार तरीके से हुई है, आपकी रिवीजन क्लास बिल्कुल शानदार से हुई है, आपकी मैराथन बिल्कुल शानदार तरीके से चल रही है, तो आपके अंदर इतना विश्वास आ चुका होगा और इस मैराथन को करने के बाद आपके अंदर से ही आवाज आएगी कि हाँ अब तो reasoning में मैं 20 में से 20 करने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, चलो जी, बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन तरीके से सभी लोग क्लास से जुड़ेंगे बेटा। सबसे पहला चैप्टर जो कि एसएससी को ध्यान में रखते हुए बेटा एसएससी का फेवरेट चैप्टर है ये कोडिंग डिकोडिंग। मैं आपको बता दूं कोई एग्जाम ऐसा नहीं है जहां इस एग्जाम इस चैप्टर से आपको क्वेश्चन ना मिले। सबसे पहला ही चैप्टर है आपका कोडिंग डिकोडिंग, फर्स्ट चैप्टर है। और बेटा इस चैप्टर से लगभग लगभग मेरे अंदाजे से आपको दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। दो से तीन क्वेश्चन आपको इस चैप्टर से मिलने वाले हैं आपके एग्जाम में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले चैप्टर को। क्या-क्या टाइप इसमें हो सकती हैं और कौन-कौन सी टाइप आपके एग्जाम में आने वाली है। ठीक है, चलो जी बढ़ते हैं सबसे पहले टाइप की तरफ। और सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है।
एक निश्चित कूट भाषा में यू को 71, देखो इंग्लिश में मुझे इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है और आपको भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यहां आपको बिल्कुल साफ साफ लिखा हुआ है बेटा यू, यू को लिखा गया है 71, 71 और टू के लिए क्या दिया गया है बेटा, इसमें एक्स्ट्रा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। या तो रियल सम पर क्वेश्चन बनता है मैक्सिमम रियल सम या अपोजिट सम। रियल सम के साथ जाएगा वास्तविक योग, वास्तविक योग के साथ जाएगा या तो उसमें गुणा दो कर सकता है, या नंबर ऑफ वॉवेल की मल्टीप्लाई कर सकता है, या नंबर ऑफ वॉवेल को ऐड कर सकता है, या नंबर ऑफ लेटर्स को ऐड करके लिख सकता है। ये सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं। तो यू को 71 लिखा गया है, टू को 60 लिखा गया है और आपसे पूछा गया है सिट को क्या लिखा जाएगा, सिट को क्या लिखा जाएगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम रियल की तरफ चलते हैं क्वेश्चन में। सबसे पहले हम क्या करते हैं बेटा, हम चलते हैं रियल की तरफ। रियल जैसे कि मैं बात करूं यू वाई आपका 25 पर हो जाएगा, ओ आपका 15 पर हो जाएगा और यू आपका 21 पर हो जाएगा। आपको ये सारे लेटर्स अच्छे से याद कराए थे मैंने क्लास में, तो आपने सबको जोड़कर देखा 25 और 15 कितना हो गया भैया 40, 40 और 21 को जोड़ोगे तो भैया ये आपका बनने वाला है इकसठ, 61। लेकिन यहाँ 71 लिखा हुआ है तो मैं कर सकता हूं यहाँ इसमें रियल सम में 10 अपनी तरफ से जोड़ दिया गया है। रियल सम में, रियल सम में कितना जोड़ दिया गया है, 10 अपनी तरफ से जोड़ दिया गया है। टू की बात की जाए तो टी 20 पर होता है, ओ 15 पर होता है, ये वाला ओ 15 पर होता है। सबको जोड़ोगे 15 15 30 और 20 50, सबको जोड़ा 50, 50 में यहाँ आपने 10 जोड़ा तो कितना हो गया भैया 60 हो गया, है ना। 15 और 15 30 और 20 मिलकर कितना हो गया 60। उसी प्रकार से आप यहाँ देखोगे एस 19 पर होता है, आई 9 पर होता है, टी 20 पर होता है। सबको ऐड कर दो, 19 और 9 28, 28 और 20 48, 48। इसमें आपको करना क्या होगा, 10 अपनी तरफ से ऐड करना पड़ेगा, 10 को अपनी तरफ से जोड़ना पड़ेगा। आपके क्वेश्चन का 94% लोगों का बिल्कुल सही जवाब। मैं कह रहा हूं ना बेटा, आपका आसमान, आपका आसमान हो चुका है अपना, ठीक है, जो आसमान है वो आपका हो चुका है, ये समझ लो अब, ठीक है। बहुत शानदार जवाब, पहले क्वेश्चन का आंसर आपका सी ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल जबरदस्त तरीके से आता हुआ। बढ़ते हैं बेटा आगे की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो फटाफट से देखेंगे ये क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन नंबर दो, बोतल के लिए 148 लिखा गया है, सिपर के लिए आपको 166 लिखा गया है और आपको बम्पर का बताना है भैया किस प्रकार से आने वाला है। चेक करेंगे सभी लोग, चेक करेंगे सभी लोग क्या आपका आंसर होने वाला है। बेटा जबरदस्त तरीके से सभी लोग क्लास को शेयर कर देंगे बेटा, सभी लोग क्लास को फटाफट से शेयर कर देंगे।
चलो डरना नहीं है बेटा, बिल्कुल भी नहीं डरना, बिल्कुल आसानी से आप सारी चीजों को कर पाओगे एग्जाम में, किसी भी चीज में कोई परेशानी नहीं आने वाली आपको। होटल के लिए 148 लिखा गया है तो आप सबसे पहले यहां चेक करोगे बी दो पर होता है, ओ पंद्रह पर होता है, टी बीस पर, अगला वाला टी बीस पर, एल बारह पर, ई पांच पर। तो सबसे पहले तो आप रियल की तरफ ही जाओगे ना, दो और पंद्रह सत्रह और बीस सैंतीस, सैंतीस और बीस सत्तावन, सत्तावन और बारह भैया आपका उनहत्तर, उनहत्तर और पांच हो गया आपका चौहत्तर। सबको आपने जोड़ा तो सेवेंटी फोर बनकर आया। मैंने बताया था ना, रियल सम के साथ बेटा कुछ भी कर सकता है, उसमें नंबर ऑफ लेटर भी जोड़ सकता है, नंबर ऑफ लेटर की मल्टीप्लाई भी कर सकता है, या अपनी तरफ से दो तीन चार छह कुछ भी कुछ भी जोड़कर गुणा करके घटाकर लिख सकता है। तो आपने देखा रियल सम बना 74, लेकिन 74 में अगर 2 की मल्टीप्लाई की जाएगी तो 148 आ जाएगा। तो डायरेक्ट आप जाओगे फिर बम्पर की तरफ। ऐसा भी हो सकता था नंबर ऑफ वॉवेल की मल्टीप्लाई की गई है बेटा, ध्यान से देख सकते हो, है ना, हो सकता है नंबर ऑफ वॉवेल की मल्टीप्लाई की गई हो, तो इसको जरा चेक कर लेना एक बार। एस होता है 19 पर, आई 9 पर होता है, पी 16 पर, अगला वाला पी 16 पर, ई 5 पर और आर 18 पर। मैं सबको जोड़ लूंगा एक बार। 19 और 9 28 और 16 हो गया 44 और 16 60 और 5 पैंसठ, पैंसठ और 18 हो गया आपका तिरासी, तिरासी, 83 में यहां भी 2 की ही मल्टीप्लाई की गई है। तो आप अपना बम्पर का कोड निकालोगे, आपके सामने आंसर आने वाला है। आपके सामने आंसर आने वाला है क्या, बी दो पर होता है, यू इक्कीस पर होता है, एम तेरह पर होता है, पी सोलह पर, ई पांच पर और आर अट्ठारह पर होता है। सबको जोड़ लो फटाफट से, दो और इक्कीस तेईस और तेरह कितना हो जाएगा भैया छत्तीस और सोलह, सोलह छत्तीस और सोलह भैया बावन और पांच सत्तावन और अट्ठारह हो गया पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव का आप दुगना करोगे तो भैया कितना होगा, सेवेंटी फाइव का दुगना करोगे तो ये होने वाला है वन फिफ्टी, एक सौ पचास, एक सौ पचास option number D, option number D आपका राइट होगा। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को हो तो साथ के साथ बता सकता है, क्योंकि मैं हर चैप्टर की सारी टाइप, क्योंकि गागर में सागर का अर्थ ही ये होता है कि बेटा आ, थोड़े में आपको सब कुछ दे देना, हर तरीके का क्वेश्चन, हर तरीके का क्वेश्चन आपको मिलने वाला है, हर तरीके का, ठीक है। चलो तो बढ़ते हैं आगे की तरफ। तीसरा क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा भैया, तीसरा क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। आईपी, आईपी को 50 लिखा जाता है, सीआईडी को 48 लिखा जाता है, बीसीसीआई को क्या लिखा जाएगा, है ना। चेक करो, चेक करो फटाफट से।
आईपी, अगर मैं आईपी की बात करूं बेटा, आईपी आई होता है आपका नौ पर और पी होता है आपका यहां सोलह पर। तो डायरेक्ट आप क्या करोगे, आपने देखा रियल सम आपने किया तो सोलह और नौ पच्चीस, स्पीड के साथ चलना होगा, है ना, क्वेश्चनों में स्पीड भी दिखानी होगी। सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस से पचास पर जाओगे तो दो की गुणा करने पर पच्चीस दूनी कितना हो जाएगा पचास। अगले वाले को चेक करूंगा, नेक्स्ट वाले को चेक करूंगा, सी तीन पर होता है, आई नौ पर होता है, डी आपका चार पर होता है। तो ये कितना हो गया, तीन और नौ बारह और चार सोलह, सोलह, लेकिन यहां पर आपकी बेटा तीन की गुणा हो रही है, सोलह तिया अड़तालीस, ऐसा ही है ना, यहां तीन की गुणा की गई है। तो ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? ऊपर तो नंबर ऑफ वॉवेल या नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट या नंबर ऑफ लेटर कुछ भी हो सकता है। नंबर ऑफ लेटर की बात करूं तो यहां दो अक्षर आए हुए हैं और अगले वाले में बात की जाए तो यहां तीन अक्षर आए हुए हैं। तो इस प्रकार आप बीसीसीआई के लिए भी ऐसा ही काम करोगे, बी दो पर, सी तीन पर, सी तीन पर, आई नौ पर, दो और तीन पांच और तीन आठ और नौ सत्रह, सत्रह में आप क्या करोगे, नंबर ऑफ लेटर की मल्टीप्लाई, कुल अक्षरों की संख्या की गुणा करनी है। सत्रह गुणा चार कर दोगे, सत्रह चौके हो जाएगा अड़सठ, सिक्सटी एट आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। सिक्सटी एट आपका बिल्कुल सही जवाब, नाइन्टी थ्री परसेंट लोगों का, भाई गजब, बहुत ही बेहतरीन। यही टाइप मिलेंगी आपको एग्जाम में, यही टाइप आपको इसी प्रकार से। चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार फटाफट से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, देखेंगे सभी लोग। गोल्फ को बेटा 44 लिखा गया है, प्यूपिल को 75 लिखा गया है, तो राहुल को किस प्रकार लिखा जाएगा? पिछले क्वेश्चन में क्या था? पिछले क्वेश्चन में था रियल सम में बेटा नंबर ऑफ लेटर आपका क्या किया गया है, जोड़ा गया है या गुणा, दो ही काम होंगे, है ना। नंबर ऑफ लेटर को आपको या तो जोड़ा जाएगा या गुणा की जाएगी। देखो यहां गुणा की गई है, हो सकता है कि आपको जोड़ वाला क्वेश्चन भी मिल जाए, है ना। बहुत शानदार, देखो बहुत शानदार, ये स्पीड अच्छी है, ये स्पीड अच्छी है, बिल्कुल गजब है। गोल्फ, गोल्फ को आप चेक करोगे सबसे पहले जी कितने पर होता है भैया, जी होता है आपका सात पर, है ना। ओ होता है पंद्रह पर, एल होता है बारह पर और एफ होता है छह पर। सबको आप जोड़ोगे, रियल सम की तरफ जाना पड़ेगा सबसे पहले तो। सात पंद्रह बाईस, बाईस और बारह चौंतीस और छह कितना हो गया चालीस। तो आपने देखा चालीस में यहां चार अपनी तरफ से जोड़े गए हैं, अपनी तरफ से, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे वाले को आप चेक करोगे, दूसरे वाले को चेक करोगे पी सोलह पर, ई पांच पर और ओ पंद्रह पर, फिर से पी सोलह पर, एल बारह पर और ई पांच पर, सबको जोड़ दो।
सोलह और पाँच इक्कीस, इक्कीस और पंद्रह छत्तीस और सोलह बावन, बावन बारह चौसठ और पाँच उनहत्तर, टोटल मिलकर हो गया सिक्सटी नाइन। लेकिन यहां कितना लिखा हुआ है बेटा? सेवेंटी फाइव। क्यों? क्यों? एक दो तीन चार पांच छह, number of number of letter को जोड़ा गया है अब की बार, नंबर ऑफ लेटर को जोड़ा गया है। आगे चलते हैं राहुल। राहुल को चेक करोगे भैया, आर अट्ठारह पर, ए एक पर, एच आठ पर, यू इक्कीस पर और एल बारह पर। सबको जोड़ दो फटाफट से। अट्ठारह और एक उन्नीस और आठ सत्ताईस और इक्कीस अड़तालीस, अड़तालीस और बारह साठ। साठ, साठ में क्या करना पड़ेगा मुझे ये बता दो, आप लोग बता दो साठ में आपने क्या किया, कितना जोड़ा। चलो जी, बहुत शानदार, बहुत शानदार। आप लोग देखोगे फटाफट से यहां कितने अक्षर आए हुए थे, चार, तो चार को जोड़ा गया। नंबर ऑफ लेटर की बात की गई है, number of letter, number of letter की बात की गई है भैया, नंबर ऑफ लेटर जोड़ा गया है। यहां छह अक्षर आए हुए तो, तो छह को जोड़ा गया। तो यहां पर इस राहुल शब्द में कितने अक्षर हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच आप इसमें जोड़ दोगे तो साठ और पांच कितना हो जाएगा, पैंसठ। सिक्सटी फाइव आपका आंसर होगा, सिक्सटी फाइव आपका आंसर होगा। एकदम शानदार, एकदम गजब। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने, क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है। तेजी से, तेजी से सभी लोग देखेंगे क्वेश्चन को और सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। एक निश्चित कूट भाषा में स्टार, देखो स्टार को लिखा गया है दस दो सौ उन्नीस, फ्लैग को लिखा गया है तिरसठ सत्रह, तो लोगों को कैसे लिखा जाएगा? चेक करो, चेक करो फटाफट से। ये भी अच्छी टाइप है, ये भी अच्छी टाइप है, एग्जाम में मिलेगी आपको इस प्रकार से, इस प्रकार से। स्टार की बात की जाए एस टी ए आर, इसको क्या लिखा गया है ध्यानपूर्वक देखेंगे सभी लोग। स्टार को दस दो सौ उन्नीस लिखा गया है, लेकिन एस तो वास्तव में बेटा उन्नीस पर होता है, टी बीस पर होता है, ए एक पर होता है, आर अट्ठारह पर। ये डिजिट सम वाली टाइप बहुत आती है, डिजिट सम वाली नौ और एक जुड़कर हो जाएगा दस, दो और जीरो को जोड़ेंगे दो हो जाएगा, एक का एक आ जाएगा, आठ और एक नौ हो जाएगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। दस दो सौ उन्नीस बन चुका है, बन चुका है। तो ऐसे ही आप लोगों के लिए निकाल सकते हो। L O जी ओ लोगो, एल बारह पर, ओ पंद्रह पर, जी सात पर, ओ पंद्रह पर, दो और एक तीन, पाँच और एक छः, सात का सात आ जाएगा, पाँच और एक छः, छत्तीस सौ छिहत्तर, छत्तीस सौ छिहत्तर ये रहा आपका option number A. Option number A आपका बिल्कुल शानदार जवाब होगा, बिल्कुल बेहतरीन।
Three six seven six, three six seven six बिल्कुल राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट की तरफ, आगे की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, टाइपों को ध्यान में रखते हुए चले जाओ बेटा, यही टाइप आपको एग्जाम में कहीं ना कहीं किसी ना किसी के एग्जाम में, ऐसा नहीं कि हर किसी के एग्जाम में ही मिल जाएगी बेटा, किसी के एग्जाम में कोई सी टाइप मिलेगी और किसी के एग्जाम में कोई दूसरी मिलेगी, ठीक है, मिलेंगी इन्हीं में से इसी प्रकार की टाइप। चलो भाई फटाफट से देखेंगे सभी लोग, क्वेश्चन आपके सामने है। एक निश्चित कूट भाषा में क्रस्ट को इस प्रकार लिखा जाता है, ब्लेम को इस प्रकार, प्लास्टिक को कैसे लिखा जाएगा? चेक करो, चेक करो सभी लोग फटाफट से। राजपूत संतोष सिंह प्रणाम भैया प्रणाम। बेटा आज आज नाम लेने की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं है, आज केवल बस टारगेट यहां करना है बेटा, यहां पर, ठीक है ना। अब तक आपने बहुत नाम लिवाए हैं क्लास में, प्रैक्टिस सेट में, पर आज नाम की गुंजाइश है ही नहीं, यहां फोकस करना है पूरा का पूरा, ठीक है। देखो क्रस्ट आप देखोगे सी तीन पर होता है, लेकिन इधर तो तीन लिखा हुआ नहीं है, इधर तो बीस लिखा हुआ है या दो लिखा हुआ है। फिर आगे देखोगे आर अट्ठारह पर और इधर उन्नीस लिखा हुआ है, अगर ऐसे भी मैं देखता हूं, लेकिन तीन और बीस में तो कोई लॉजिक बनेगा नहीं। तो आप क्या करोगे, तुरंत फर्स्ट से लास्ट वाले पर जाओगे। कैसे भाई, तीन यहां से यहां पर लिखा गया है, पहला वाला तीन यहां से यहां, आर अट्ठारह पर होता है तो अट्ठारह यहां लिखा गया है, यू इक्कीस पर होता है तो यू इक्कीस यहां लिखा गया है, एस उन्नीस पर होता है तो उन्नीस यहां लिखा गया है, टी बीस पर होता है तो बीस यहां पर लिखा गया है। तो यही काम आपको प्लास्टिक के साथ करना पड़ेगा। P L A S T I C, आपको क्या करना है, प्लास्टिक को जो आप लिखोगे ना वो लास्ट वाले को फर्स्ट में लिखोगे। जैसे इसने लिखा है टी बीस शुरुआत में, तो आप क्या करोगे, सी तीन पर होता है तो मैं तीन को शुरुआत में लिखूंगा, आई नौ पर होता है तो मैं नौ को यहां पर लिखूंगा, टी बीस पर होता है तो मैं बीस को यहां पर लिखूंगा, एस उन्नीस पर होता है तो उन्नीस को मैं यहां लिखूंगा, ए एक पर होता है तो एक को यहां पर लिखूंगा, एल बारह पर तो बारह को यहां लिखा जाएगा, और लास्ट बचा पी सोलह पर तो सोलह को सबसे लास्ट में लिखा जाएगा। कहानी खत्म। उनतालीस दो सौ दो हजार उन्नीस, उनतालीस दो हजार उन्नीस एकमात्र ऑप्शन में है, तो पूरा देखने की भी आवश्यकता नहीं थी। Option number D, option number D बिल्कुल सही जवाब होगा आप लोगों का। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बिल्कुल गजब। चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात। अब आते हैं लेटर से लेटर की तरफ। लेटर से लेटर की तरफ जो कोडिंग होती है बेटा, लेटर से नंबर वाली भी होती है, लेटर से लेटर वाली भी होती है। तो लेटर टू लेटर आ जाओ फटाफट से। टीचर को किस प्रकार से लिखा गया है, स्टूडेंट को किस प्रकार से लिखा गया है, उसी प्रकार से क्लासेस को भी लिखना है, उसी प्रकार से क्लासेस को भी लिखना है। चलो जी देखेंगे सभी लोग।
भाई टीचर को देखो आप फटाफट से, यहां क्या लिखा हुआ है टीचर को, ये सारे के सारे अक्षर आपको यहां नजर आ रहे होंगे, ध्यान से देखोगे तो। भाई अगर आप ध्यान से देखोगे तो टीचर में जितने भी लेटर हैं वो सारे आपको यहां पर नजर आ रहे होंगे, है ना, यहां पर नजर आ रहे हैं। तो चेक करो फिर किस प्रकार से लिखा गया है, T E A T H E R. अब इसको लिखा किस प्रकार से गया है, ए ई टी, कहने का अर्थ है पहले तीन को रिवर्स में लिख दिया, है ना, मतलब इस वाले टी को यहां पहुंचाया, इस वाले ए को यहां पहुंचाया, ई को बीच में रखा, पहले तीन रिवर्स ऑर्डर में लिख दिए। आगे चेक करोगे सी में कोई बदलाव नहीं है, सी को सी लिखा गया है। लास्ट के तीन को रिवर्स कर दिया गया है, R E H, R E और एच, लास्ट के तीन को, तो पहले तीन को रिवर्स ऑर्डर में, लास्ट के तीन को रिवर्स ऑर्डर में, तो बीच वाले को सेम लिखा गया है, बीच वाले को सेम। तो आप भी ऐसा ही कर दो। तो फिर क्लासेस के साथ C L A double S E S, आप भी यही काम करोगे। यहां पर पहले तीन को रिवर्स में लिख दो, ए एल और सी। इसको मैं चेंज नहीं करूंगा क्योंकि उसने भी इसको चेंज नहीं किया था बीच वाले को। फिर लास्ट वाले तीनों को चेंज कर दो, एस ई और एस, ये आपका आंसर होने वाला होगा। A L C S E double S, A L C double S E S, A L C double S E S, option number C. कितने लोगों का सही रहा ऑप्शन नंबर सी? बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन। सर कितने प्रश्न है बेटा? लगभग लगभग डेढ़ सौ प्रश्न है, लगभग लगभग डेढ़ सौ से थोड़े से फालतू ही है, कम नहीं है, समझ रहे हो ना। तो लगभग सभी चैप्टर आपके जो इंपोर्टेंट है ना वो बिल्कुल आपके सामने रेडी है, बिल्कुल तैयार है, एकदम शानदार तरीके से। घबराने वाली बात नहीं है। आपकी दूसरी मैराथन के टाइम तक आपको फ्री कर दूंगा, ठीक है। दूसरी मैराथन आपकी चार बजे, तो चार से पहले पहले आपको मैं फ्री कर दूंगा, ठीक है ना। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि reasoning बेटा अपने आप में बीस नंबर आपको देकर जाएगी, तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, इंपॉर्टेंट है बिल्कुल, बहुत ही शानदार तरीके से। चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है बेटा, एसएससी के ही द्वारा पूछा गया है, अभी जल्दी के ही एग्जाम में, एसएससी सीजीएल के एग्जाम में। ट्रिग्नोमेट्री को इस प्रकार से लिखा गया है, एक्सेलरेशन को इस प्रकार से लिखा गया है, एप्रिसिएशन को कैसे लिखा जाएगा, चेक करेंगे सभी लोग, चेक करेंगे सभी लोग। बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से चेक करो, इसमें लॉजिक लगाया क्या है। यहां ट्रिग्नोमेट्री में जो भी लेटर आए हुए हैं क्या वो आपको यहां पर उपस्थित नजर आ रहे हैं? पहली बात, पहली बात तो ये चेक करनी होगी, ट्रिग्नोमेट्री में जो भी लेटर हैं क्या वो यहां पर नजर आ रहे हैं? बिल्कुल आ रहे हैं। कैसे? T R I G O N, शुरुआत के छह अक्षरों को बेटा लास्ट में लिख दिया, ध्यान से देखोगे तो उठाकर ले गया, उठाकर ले गया, और लास्ट वाले जो छह लेटर थे उनको रिवर्स ऑर्डर में लिखा गया है। कैसे?
भाई O M E T R Y को पीछे से लिखा है Y R T E, Y R T E M O, मतलब लास्ट के छह अक्षरों को रिवर्स ऑर्डर में लिखा गया है, विपरीत क्रम में। तो लास्ट के छह को आप भी करोगे, दो दो चार और दो छह ऐसे ही छोड़ूंगा। लास्ट वाले जो छह हैं इनको मैं क्या लिखूंगा, रिवर्स ऑर्डर में लिखूंगा, दो दो चार और दो छह। तो मैं एन की तरफ से लिखना स्टार्ट करूंगा, N O I T, N O I T A I, A I. और जो आपके शुरुआत के छह थे इनको तो एज it is उठाकर लास्ट में रख दो, एज it is बिल्कुल उठाकर रख दो ऐसे के ऐसे। A double P R E C, A double P R E C. तो चेक करेंगे सभी लोग कि आपका आंसर क्या हुआ। N O I T A I, N O I T A I, लेकिन यहां पी क्यों आ गया, पी नहीं आना था, ये गलत हो गया। N O I T A I A double P R E C, option number B क्या होने वाला है, आपका राइट आंसर होने वाला है। ऑप्शन नंबर बी एकदम शानदार, बहुत ही गजब, बहुत ही बेहतरीन, बिल्कुल शानदार तरीके से आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट है। नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेना बेटा, इसमें फंसते हैं स्टूडेंट, इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट से चेक करेंगे सभी लोग कहना क्या चाह रहा है, कहना क्या चाह रहा है ये। यहां देखो, जो आपको आर्टिस्ट शब्द दिया गया है उसके सारे लेटर यहां पर आ रहे हैं, लेकिन आए किस तरीके से हैं बेटा, इंपॉर्टेंट है। आ, आपको मैं बताऊं, इंक्रीजिंग ऑर्डर, बढ़ता हुआ क्रम, अल्फाबेट को बढ़ते हुए क्रम में लिखना, और डिक्रीजिंग ऑर्डर यानी कि उनको घटते हुए क्रम में लिखना। बढ़ते हुए क्रम का अर्थ है यानी कि सबसे छोटा अक्षर सबसे शुरुआत में आएगा, उसके बाद उससे बड़ा वाला कौन सा है, देखो इसमें चेक करोगे आई है, आई के बाद क्या है, आर है, आर के बाद क्या दिया गया है, एस, और एस के बाद बेटा डबल टी, डबल टी, इस प्रकार से। तो यहां पर एडवाइज जो शब्द लिखा गया है, क्या इसको भी ऐसे लिखा है, देखो A C D E I V, कहने का अर्थ है इंक्रीजिंग ऑर्डर, दोनों तरीके से मिल सकता है, इंक्रीजिंग ऑर्डर भी और डिक्रीजिंग ऑर्डर भी। ऐसा कुछ नहीं है कि एक ही टाइप का मिलेगा, दोनों में से कुछ भी दिया जा सकता है आपको। एस्पेक्ट को आप ऐसे ही लिखोगे तो सबसे पहले तो ए आएगा, ए के बाद इसमें आने वाला है सी, और सी के बाद आएगा बेटा फिर ई, ए सी ई, फिर पी सोलह पर, एस उन्नीस पर, टी बीस पर, तो P S T, P S और टी, ये आपका आंसर होगा, ये आपका आंसर होगा A C E P S T, A C E P S T, जिस ऑप्शन में आपको दिख जाए वो आपका आंसर होने वाला है, option number C. Option number C हमारा बिल्कुल शानदार होगा, बहुत शानदार। बेटा टाइम दे रहा हूं मैं, पंद्रह से बीस सेकंड आपको हर क्वेश्चन के लिए दे रहा हूं, वो आपके लिए काफी रहेंगी। इससे ज्यादा समय लोगे तो फिर बेटा चीजें आपकी फिर आपको परेशान करेंगी। एग्जाम में भी 10 से 15 सेकंड में आपको लॉजिक समझ में आ जाना चाहिए क्वेश्चन का, ऐसा नहीं है कि आप उसी पर बैठे रहोगे। और मैं 10 से 15 सेकंड हर क्वेश्चन के लिए आपको दे रहा हूं, 15 सेकंड आपको मिलेंगी। प्रेसिडेंट को इस प्रकार लिखा जाता है, नॉलेज को इस प्रकार लिखा जाता है, तो एजुकेशन को कैसे लिखा जाएगा? लगाओ लॉजिक फटाफट से, फटाफट से लॉजिक लगाओ, आंसर बताओ। चलो बहुत शानदार, एक बार जल्दी से सभी लोग बेटा जोर लगाकर क्लास को शेयर कर दो फटाफट से। प्रेसिडेंट है ना, आ गया होगा लॉजिक समझ में बेटा। लास्ट से अपोजिट आप ही बता रहे हो मुझे, चलो बहुत शानदार, आप ही बता रहे हो। एक स्टूडेंट ने लिखा है सर लास्ट से अपोजिट, तो बस यही तो पकड़ना होता है लॉजिक। अगर लॉजिक पकड़ में आ गया तो आंसर तो तुरंत आएगा फिर। भाई एक ने कहा कि लास्ट से अपोजिट लिख दो सर जी, टी का अपोजिट क्या के होता है भैया? एक ने कहा लास्ट से अपोजिट लिख दो, ये तो कोई गड़बड़ सी लग रही है मुझे तो, है। एन का नहीं होता तो क्या आप फर्स्ट से फर्स्ट को देखो, फिर पी का अपोजिट के, ये तो फर्स्ट से फर्स्ट का है, लास्ट से नहीं था, लास्ट से नहीं था भैया। फर्स्ट वाले का फर्स्ट में ये देखो पी और के, किंग्स इलेवन पंजाब आपको कराया होगा, इंडियन रेलवे आपको याद कराया होगा, इवनिंग वंदना आपको याद कराई गई होगी, एस हाई स्कूल करके याद कराया होगा, इंडियन रेलवे। भाई अब फंसा दिया एग्जामिनर ने, अब फंसा दिया, बीच वाले में कोई परिवर्तन नहीं है। एक एग्जामिनर एक ऑप्शन ऐसा देगा जिसमें सारे चेंज होंगे, वो आपको फंसाने की कोशिश करेगा, तो इस पर ध्यान देना है। यहां बीच वाले में कोई बदलाव नहीं है, ध्यान से देखो, आई का आई लिखा हुआ है। मैं दूसरे वाले को चेक करूंगा तो यहां देखो पहले चार और लास्ट के चार, तो बीच वाला जो एल है ना, वो बीच वाला एल ही लिखा गया है मेरे भाई। पहले चार अक्षरों का अपोजिट लेटर लिखा है, लास्ट के चार का अपोजिट लिखा है, लेकिन बीच वाले में तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, वो कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है। तो एजुकेशन, तो ई का अगर मैं बात करूं, इवनिंग वंदना, डी के लिए दूध वाला या दिल्ली वाली करके याद किया था, यू के लिए उफ ये गर्मी है ना, उफ ये गर्मी, और अब तो सर्दी है, उफ ये सर्दी मर गए भैया जाडे में। सी, सी तीन पर होता है तो तीन और चौबीस सत्ताईस चिल्ड्रंस खाते हैं क्रैक्स। अब ए, ए में बदलाव नहीं है, इसको तो ऐसे ही रखना पड़ेगा। टी की बात की जाए तो टी होता है बीस पर, और बीस में कितना जोड़े सत्ताईस हो जाए सात, जीटी रोड करके याद किया होगा, इंडियन रेलवे याद किया होगा। ओ, ओ से क्या, लव, लव आपको याद कराया था एल, ओ का अपोजिट एल, एन का अपोजिट होता है एम। अब इस ऑप्शन को मैच कर लेना बेटा, कौन से ऑप्शन में है।
V W F X A G R L M, option number, option number B, B आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। हो गया ना। देखो अगर लॉजिक आपकी समझ में आ गया तो क्वेश्चन तो फिर आसान है, फिर बचा ही क्या उसमें, कुछ नहीं बचने वाला। नेक्स्ट, नेक्स्ट को चेक करो, देखो जरा इसमें ढूंढो क्या लॉजिक लगने वाला है। चलो लव यू भैया, लव यू, बहुत ढेर सारा लव यू आपको, बिल्कुल बहुत ढेर सारा प्यार। स्पीड बढ़ा लो सर, अच्छा ठीक है, स्पीड भी बढ़ाएंगे, टेंशन मत लो, करो तो सही, दस पंद्रह सेकंड आप भी तो करो। प्लान्ड, प्लान्ड को किस प्रकार से लिखा गया है, प्रमोट को किस प्रकार से लिखा गया है, इंप्रूव को उसी प्रकार से लिखना है। तो चेक करो, सबसे पहले फर्स्ट से फर्स्ट वाले की तरफ जाओगे, प्लस टू की सीरीज है, बहुत शानदार सोनी बेटा, बहुत शानदार। पी सोलह पर है, आर अट्ठारह पर, आपने देखा प्लस का टू हो गया। एल बारह पर है, एन चौदह पर है, प्लस का टू हो गया। ए एक पर है, सी तीन पर है, प्लस का टू हो गया। एन, एन का एन लिखा है, अब फिर गड़बड़, फिर फंसा दिया एग्जामिनर ने, फिर फंसा दिया एग्जामिनर ने, भैया एन को फिर से एन लिखा गया है, देखो बीच वाले में कोई बदलाव नहीं, एन को एन लिखा गया है, प्लस का जीरो मैं कर सकता हूं, फिर चौदह प्लस का दो सोलह, लास्ट में ई पांच पांच और दो सात, और लास्ट वाला डी, डी चार और दो छः, चार और दो छः, इस प्रकार से हर किसी में ये लॉजिक लगाया गया है। क्या इसमें बीच वाले में एम को एम रखा? बिल्कुल रखा है, ध्यान से देखो जरा, ध्यान से देखो, आजकल ऐसे क्वेश्चनों में फंसा रहा है एग्जामिनर। ये अभी करंट के एग्जाम के पूछे गए क्वेश्चन है, मैं आपको बता रहा हूं। आप सोचते हो कि भाई सभी में प्लस, आपने बस शुरुआत के तीन देखे जी, दो दो प्लस हो रहा है, अगले वाले पर ध्यान नहीं दिया तो ये गड़बड़ करा देगा। एक बार सबको हल्की सी नजर के साथ देख लेना होगा, ठीक है। तो मैं बीच वाले में तो कोई बदलाव करूंगा नहीं, बाकी सब में मुझे प्लस दो करने हैं। तो आई नौ पर नौ और दो ग्यारह पर के होता है, तेरह और दो पंद्रह पर ओ होता है, सोलह और दो अट्ठारह पर आर होता है। ये आर एज इट इज आएगा। तो के डबल के O double R, के ओ डबल आर जहां भी आपको दिख जाए वो आपका आंसर होगा, वो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। क्या मुझे पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की अब जरूरत है? अब जरूरत नहीं है, क्योंकि ये तो केवल एक ही ऑप्शन में है, ये तो केवल एक ही ऑप्शन में है भाई, बाकी किसी में है ही नहीं। भागो भागो नेक्स्ट की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह, डेंटिस्ट का कोड आपको दिया गया है, टूथ का कोड आपको दिया गया है, हीलिंग का कोड आपको बताना है। चेक करेंगे सभी लोग।
चलो भाई देखो, <clears throat> डेंटिस्ट, सबसे पहले आप क्या चेक करोगे? सबसे पहले आप फर्स्ट वाले से फर्स्ट वाले पर ही तो जाओगे बेटा। माइंड में लॉजिक चलते हैं, माइंड में क्वेश्चन में बार बार लॉजिक लिखने की आवश्यकता नहीं, आपके माइंड में ही आ जाएगा लॉजिक। तो आप जानते हो डी के तुरंत बाद ई आता है प्लस वन, फिर ई पांच पर होता है, सी तीन पर माइनस के दो, तुरंत दिमाग में लॉजिक आएगा। एन चौदह पर, ओ पंद्रह पर प्लस का वन नजर आया, टी बीस पर, आर अट्ठारह पर माइनस के दो नजर आए, टी बीस पर आर अट्ठारह, फिर आई नौ पर और नौ और एक दस प्लस का वन, फिर एस उन्नीस माइनस के दो सत्रह, टी बीस बीस और एक इक्कीस प्लस का वन। इस तरीके से, इस तरीके से भैया, इस तरीके से plus one minus two plus one minus two plus one minus two plus one, इस प्रकार की सीरीज जारी है। ऐसा ही काम आप अपने क्वेश्चन के साथ कर दो भैया। एच आठ में एक जोड़ूंगा, नौ पर होता है आई। आई वाले कितने ऑप्शन है? फर्स्ट वाला तो आंसर होगा ही नहीं। ई पांच पर पांच में से दो घटाऊंगा भैया, तीन पर क्या होता है सी, तो एफ वाला ऑप्शन नहीं होगा, एफ वाला ऑप्शन नहीं होगा, बचा क्या डी। मत करो पूरा क्वेश्चन, मत करो, क्योंकि समय भी तो बचाना है हमको, हमको टाइम भी मैनेज करना पड़ेगा। जब इतना करने से ही हमारा आंसर आ गया तो मैं क्यों जाऊं फिर पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए? यहां गलत, यहां गलत, यहां गलत, तो लास्ट वाला ऑप्शन है, क्योंकि एग्जाम में बेटा समय, समय सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। रमेश का कोड आपको दिया गया है, मनीषा का आपसे पूछा गया है। रमेश का कोड आपको दिया गया है और मनीषा का पूछा गया है। दिमाग के घोड़े दौड़ाओ और यहां से यहां तक जाने की कोशिश करो, वो कैसे जा रहा है, कैसे जा रहा है, ठीक है। आप पहले फर्स्ट से फर्स्ट वाले की तरफ जाओगे, अगर फर्स्ट से फर्स्ट वाले पर लॉजिक मिलता है तो अच्छी बात, नहीं है तो फिर लास्ट वाले की तरफ जाओगे। यही लॉजिक बनते हैं मैक्सिमम। मैक्सिमम आर, आर से एस पर गए, बहुत शानदार तरीके से दिमाग में आया, प्लस का वन हो रहा है गुरुजी। ए से एच पर जाओगे तो भैया प्लस के साथ एक साथ, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? एम तेरह पर और वी बाईस पर, भैया तेरह प्लस के नौ है ना, ये तो कुछ गड़बड़ सी लग रही है गुरुजी, ये तो कोई लॉजिक ही नहीं बना। पहले एक जोड़ा, फिर सात जोड़ा, फिर नौ जोड़ा, तो आप क्या करोगे, तुरंत हट जाओगे, साइड में हो जाओगे तुरंत। फिर फर्स्ट से लास्ट वाले पर जाना, आर, आर से लास्ट वाले पर गया तो भैया क्या बना, ध्यान से देखो, आई, आर का अपोजिट है आई, ए का अपोजिट क्या है, जेड है, एम का अपोजिट एन होता है, ई का वी होता है, एस का एच होता है, एच का एस। फर्स्ट वाले का अपोजिट लास्ट में लिखा गया है, लास्ट में, ठीक है। तो फर्स्ट वाले का अपोजिट आप लास्ट में लिखोगे, लास्ट में ले जाकर लिख दो। एम का अपोजिट तो एन होता है भैया, एन।
ए का अपोजिट लिखूंगा तो जेड होता है, एन का अपोजिट लिखूंगा तो एम होता है, आई का अपोजिट इंडियन रेलवे करके यहां पर आर आ जाएगा, एस का अपोजिट हाई स्कूल करके यहां जाएगा, एच का एस यहां पर आ जाएगा और ए का जेड भैया यहां पर, है ना, ए का जेड यहां पर आने वाला है। तो Z S H, Z S H R M Z N, Z S H R M Z N, Z S H R M Z N, option number C, option number C हमारा बिल्कुल सही जवाब होगा। एकदम शानदार, एकदम गजब। ठीक है, कोई दिक्कत? देखो मैंने पहले फर्स्ट वाले से फर्स्ट वाले को समझाने की कोशिश की, बात नहीं बनी तो आप फर्स्ट वाले से लास्ट वाले पर जाओगे, फिर तभी तो बात बनेगी। चलो जी, बढ़ते हैं आगे की तरफ, बढ़ते हैं आगे की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह फटाफट से देखो। ठाकुर भानु बेटा आप प्लीज रिक्वेस्ट है, आप जो है ना किसी क्वेश्चन के लिए मान लो पोल नहीं भी लग पा रहा तो उस पर ध्यान मत दो, आपको ध्यान यहां देना चाहिए बस। पूरा अगर ध्यान यहां रखोगे ना तो चीजें आपके लिए बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। हो सकता है कि आप पोल में थोड़ा, हो सकता है नेटवर्क की वजह से थोड़ा बहुत लेट हो जाता हो, है ना, हो सकता है टाइपिंग की वजह से थोड़ा लेट हो गया, तो बेटा इस पर फोकस ही मत करो, यहां फोकस करो बस। आपको ये चीजें यहां फिट करनी है क्योंकि ये सारी टाइप आपको एग्जाम में मिलने वाली है, मैं बता रहा हूं, ठीक है, इससे बाहर नहीं मिलने वाला कुछ भी। बस मेहनत करो अच्छे तरीके से। फिजिक्स को दिया गया है इस प्रकार से, सिटीजन को लिखा गया है और महात्मा को आपको बताना है कैसे लिखोगे, कैसे लिखोगे। चेक करो फटाफट से, चेक करेंगे सभी लोग। फर्स्ट से फर्स्ट वाले पर जाओगे, फर्स्ट से फर्स्ट वाले पर जाओगे ना, पी सोलह पर और जेड भैया छब्बीस पर दस प्लस हो रहे हैं, एस उन्नीस पर होता है, टी बीस पर प्लस का एक हो रहा है, है ना, कोई बात बनी। वाई पच्चीस पर और ये सत्रह पर, यहां माइनस हो रहा है, तो ये कैसा लॉजिक है, ये तो बात नहीं बनी। फर्स्ट से लास्ट वाले पर जा सकता हूं, पी से आई पर गया, नहीं बात बनी, एस से जे पर जाऊंगा, नहीं बात बनेगी। ना तो फर्स्ट वाले की फर्स्ट वाले पर बात बनी, ना ही फर्स्ट वाले की लास्ट वाले पर बात बनी। अब क्या होगा, अब तो फिर दो दो के क्रॉस या तीन तीन के क्रॉस या चार चार के क्रॉस, क्रॉस वाला पैटर्न लगने वाला है, क्रॉस वाला पैटर्न लगने वाला है। P P S Y C H I C, बस लॉजिक की पहचान कर लो, आंसर आ जाएगा। क्या लिखा गया है ध्यान से देख लो बस एक बार, Z T Q C D J और आई। अगर लॉजिक समझ में आ गया तो क्वेश्चन का आंसर तो फिर आसान है। पी के बाद क्यू, एस के बाद टी, वाई के बाद जेड, सी के बाद सी लिखा हुआ है डायरेक्ट, इसमें कोई बदलाव नहीं है। और एच के बाद आई है, सी के बाद डी है, आई के बाद जे है। पहला तीन का क्रॉस प्लस वन और लास्ट के तीन का क्रॉस वन है प्लस वन, ठीक है। बीच वाले में कोई परिवर्तन नहीं है, एज it is लिखा हुआ है, तो महात्मा के लिए भी मैं ऐसा ही लिखूंगा, ऐसा ही लिखूंगा, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। M A H A T M A.
फटाफट से चेक करो। पहले तीन को क्रॉस में बदल दो, पहले तीन को क्रॉस में बदलोगे इस तरीके से, प्लस वन करके, एच के बाद आता है आई, ए के बाद बी आता है, एम के बाद एन, आई बी एन वाले कितने ऑप्शन है, I B N, I B N, I B N, ये गलत हो जाएगा। ए का ए आने वाला है, इसमें कोई बदलाव नहीं है, ए के बाद बी आएगा, एम के बाद एन आएगा और टी के बाद U, B N U, B N U C option में है, बाकी किसी में नहीं है। बी एन यू केवल और केवल सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में ये आपका राइट होगा। बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन, अगली टाइप आपके सामने देखो जरा, ये टाइप भी इंपोर्टेंट है, पूछी जाती है ये वाली टाइप भी। How are you, how are you, कैसे हो भैया, फटाफट से बताओ। चलो जी देखो जरा फटाफट से क्या आंसर आने वाला है इस प्रश्न का, ध्यान से देखो जरा। How are you का मतलब है नी टिन फू, ये चाइनीज लैंग्वेज होती है। कौन सी लैंग्वेज होती है भैया? चाइनीज, है ना, समझ रहे हो। चले तो चांद तक, ना चले तो शाम तक, है ना, ठीक है। तो how are you को इस प्रकार से लिखा गया है, are you there को इस प्रकार से लिखा गया है। तो हाउ का कोड आपसे पूछा गया है, तो मैंने बताया था इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या होता है। जिसका कोड आपसे पूछा गया है आप उसको पकड़ लो। सबसे पहले आपसे पूछा गया है how, how को ढूंढो कहां पर है, ये रहा एकमात्र, और कहीं पर तो नहीं है बेटा, उधर भी नहीं आ रहा, इधर इधर भी नहीं है, तो बस are you इसमें भी है, तो मैं क्या करूंगा, आर इसमें भी है, यू इसमें भी है, मुझे दोनों में are you common नजर आ रहे हैं, तो are you को मैं क्या करूंगा, हटा दूंगा, जो दोनों में कॉमन होगा। इन दोनों में कॉमन क्या है, एक तो टिन नजर आया तो मैं टिन को हटा दूंगा, दूसरा नी नजर आया तो मैं नी को हटा दूंगा। तो फिर हाउ के लिए बचा क्या, हाउ के लिए बचा क्या, एफ यू, एफ यू, बिल्कुल शानदार, बिल्कुल शानदार जवाब है option number C, option number C. अब ये नंबर पर भी हो सकता है बेटा, एग्जामिनर कुछ भी दे सकता है। ये ये लेटर से लेटर पर दिया है, हो सकता है यहां आपको लिख कर दे दे कि जी 243 लिख कर दे दे, है ना, यहां पर लिख कर दे दे आपको चार चार सौ चार सौ तिरपन, इस प्रकार से लिख के दे दे। आपसे पूछने लगे अब बताओ जी क्या होगा कोड, तो फिर भी आपको वही चीजें मैच करनी होंगी ना, कॉमन हटाने पड़ेंगे, कॉमन इस तरीके से, तो फिर आपके लिए यहाँ दो बच जाएगा। तो वो दोनों तरीके से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, नंबर पर भी और लेटर पर भी। चलो जी नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह देखो जरा ये क्या कहना चाह रहा है, बहुत ही शानदार और जबरदस्त क्वेश्चन है। बर्ड्स आर फ्लाइंग के लिए 536, the next is big के लिए इतना, close the door 534, complete your work. ओ भाई, अब आपके दिमाग में एकदम एक साथ से ये चीज आएगी कि ना तो कंप्लीट ऊपर कहीं आया हुआ, ना योर कहीं ऊपर आया हुआ, ना वर्क कहीं ऊपर आया हुआ। अब इसका आंसर कैसे निकलेगा, देखो जरा, देखो जरा, मजा आएगा मजा, बता रहा हूं मैं, बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन है आपके लिए। चलो जी फटाफट से देखो, फटाफट से देखेंगे सभी लोग। देखो बर्ड्स, बर्ड्स में कितने लेटर आए हुए हैं, बर्ड्स में चेक करोगे तो पांच अक्षर आए हुए हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच को यहां लिख दिया। आर में तीन अक्षर हैं तो तीन को यहां लिख दिया, फ्लाइंग में छह आ रहे हैं तो छह यहां पर लिख दिया। नंबर ऑफ लेटर लिखा गया है, सेंटेंस के नंबर ऑफ लेटर लिखने हैं। तो कंप्लीट में कितने आ रहे हैं, तीन दो पांच और तीन आठ। योर में कितने आए हुए हैं, चार। वर्क में कितने आए हुए हैं, चार। तो 844 क्या होगा आपका आंसर होगा। नंबर ऑफ लेटर है ना, अक्षरों की संख्या को लिखा गया है मेरे भाई, अक्षरों की संख्या को 844। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ये रहा, ये आखिरी टाइप है इस चैप्टर की, है ना, इस चैप्टर की आखिरी टाइप। देखो लेटर से लेटर वाली करा दी, लेटर से नंबर वाली करा दी, और जो चाइनीज लैंग्वेज वाली करा दी, और ये आखिरी टाइप है, ये आखिरी टाइप है। फटाफट से मुझे बताओ, मुझे बताओ इसका आंसर क्या होगा। हालांकि इसके क्वेश्चन मुझे ज्यादा रखने की आवश्यकता नहीं है, सबसे आसान टाइप यही होती है कोडिंग डिकोडिंग की, सबसे आसान वाली यही होती है। If eye is called hand, hand is called mouth, mouth is called ear, ear is called nose and nose is called tongue. Which of the following would a person hear, है ना, किस किसके द्वारा एक इंसान जो है वो सुन सकता है, इनमें से किसके द्वारा एक इंसान सुन सकता है। आप जानते हो बेटा, इंसान जो सुनता है वो किसके द्वारा सुनता है, अपने कानों के द्वारा। किसके द्वारा? इंसान किसके द्वारा सुनता है? कान के द्वारा, ईयर। और ईयर को क्या बोला गया है, वही तो आपका आंसर होगा, वही आपका आंसर होगा, वही आपका आंसर होगा। आंख को हाथ कहा जाए, हाथ को मुंह, मुंह को कान, और कान को क्या बोला गया है? नाक। तो यही हमारा आंसर होगा, नोज। नोज हमारा आंसर होगा, option number, option number C. ये रहा आपका बिल्कुल शानदार जवाब। तो बेटा सभी लोग बताएंगे बेटा फटाफट से कि इस चैप्टर में आपको मजा आया होगा। बिल्कुल सारी टाइप आपकी कवर हो गई। इन्हीं टाइपों में मैं कह रहा हूं किसी ना किसी के एग्जाम में बदल बदल कर इन्हीं टाइपों से आपको चीजें मिलने वाली हैं, बदल बदल कर। रियल सम पर हो सकता है, अपोजिट सम पर हो सकता है, असेंडिंग ऑर्डर हो सकता है, फर्स्ट वाले का लास्ट वाले के साथ हो सकता है, फर्स्ट वाले का फर्स्ट वाले के साथ हो सकता है। तो वो सारी टाइप जितनी भी कवर हो सकती है, मैंने हर क्वेश्चन में अलग टाइप के हिसाब से आपको मैक्सिमम टाइप करवा दी जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, जिन्हें एसएससी बार बार पूछती है। तो आपका स्कोर बहुत अच्छा खासा रहा होगा इसमें कोडिंग डिकोडिंग में, ठीक है। तो नेक्स्ट चैप्टर को हम जरा देख लेते हैं बेटा, अगला चैप्टर क्या है? ओ भाई सादृश्यता, मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है, मोस्ट इंपोर्टेंट। इसकी बात करूं तो मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है ये भी, क्योंकि ये होता तीन तरीके से है और तीनों ही तरीके से क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में। आपके लिए एक मोटिवेशनल, समय इंसान को सफल नहीं बनाता, समय समय इंसान को सफल नहीं बनाता। अच्छा चलो बेटा, समय इंसान को जो है सफल नहीं बनाता तो फिर सफल कौन बनाता है जी? सफल कौन बनाएगा? सोचो सोचो, समय इंसान को सफल नहीं बनाता, समय का सही इस्तेमाल, समय का सही इस्तेमाल जिसने कर लिया ना वो सफल हो जाएगा एग्जाम में। इंपॉर्टेंट आपके लिए सबसे ज्यादा क्या है मुझे ये बता दो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ही चीज क्या है आपके लिए? टाइम। जिसने टाइम को इस्तेमाल करना, जिसने टाइम का मैनेजमेंट सही रखा ना, सिलेक्शन उसके हाथ में है। कभी आप ये सोच रहे हो कि मुझ पे तो सब कुछ आता है, मैं तो मैथ भी 20 में से 20 कर लेता हूं, लेकिन अरे 20 में से 20 तो कर ही लोगे जब शाम तक बैठे रहोगे। लेकिन टाइम मैनेजमेंट, समय का सही इस्तेमाल इंसान को सफल बनाएगा। और इस बात को याद रख लेना बेटा, ये बात आपकी इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलो जी, एनालॉजी चैप्टर क्या कहता है? तीन तरीके से ये चैप्टर आता है और ये क्वेश्चन बेटा आपके सामने ताजा ताजा क्वेश्चन है, अभी जल्दी के एग्जाम में पूछा गया एसएससी के द्वारा। पांडा, पांडा क्या है? एक जीव है, जानवर है, ठीक है, है ना। पांडा के साथ लिखा गया है बांस, बम्बू, बांस होता है, देखा है आपने, है ना, बांस। वो ताजे ताजे जो बम्बू होते हैं, बांस जो होता है हरे हरे जो ताजे ताजे होते हैं उनको खाता है, उनकी पत्तियों को खाता है, बम्बू को खाता है, है ना। कोआला भी एक जीव होता है, जीव, इसका जो मुख्य भोजन है, इसका जो मुख्य भोजन है कोआला, ये क्या चीज खाता है भैया? इसका मुख्य भोजन क्या है? यूकेलिप्टस की पत्तियां खाता है, छाल खाता है और मछली खाता है या घास खाता है, है ना। बताओ जरा, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार। कोआला जो होता है बेटा उसका मुख्य भोजन होता है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस की पत्तियों को ये ज्यादातर खाता है अच्छे तरीके से, जो इसको जो इसको एनर्जी देती है एक तरीके से। ऑप्शन नंबर होगा भैया option number A, option number A बिल्कुल शानदार।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, मैंने बताया था इनको अच्छे से पढ़ना, क्लास कराते टाइम आपसे बोला था और एग्जाम में क्वेश्चन देती है एसएससी इस वाले टॉपिक से। जीव कुछ भी हो सकते हैं, कोई बेटा पशु हो सकता है, मनुष्य भी हो सकता है, पक्षी भी हो सकता है, कोई कीड़ा मकोड़ा भी हो सकता है, है ना। तो उसके बच्चों के नाम, उनकी साउंड, उनकी आवाज, इनके ऊपर क्वेश्चन आता है। जैसे मैं बात करूं, है ना, चींटी, चींटी जो होती है, चींटी के यहां बच्चे का नाम लिखा हुआ है एंटीलिंग, एंटीलिंग, ठीक है। चींटी का जो छोटा है ना, छोटा बच्चा होता है, चींटी का छोटा रूप। अब चींटी तो खुद छोटी है, उसका और छोटा रूप कितना होगा, है ना, लेकिन कहने का अर्थ है उसका जो बच्चा होता है ना, उसको हम बोलते हैं एंटीलिंग। लेकिन जो हिरन है, हिरन का जो बच्चा होता है उसको क्या बोला जाता है? हिरन का बच्चा बेटा कभी कभी इसको मृग छोना लिखकर नहीं देगा, वो वो फोन ही इंग्लिश में ऐसे ही लिख के देगा, तो उस पर भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना। और वो फोन पता कैसे लिखा मिलेगा आपको? कुछ इस प्रकार से लिखा मिलेगा फोन, ऐसे हिंदी में भी। यहां मृग, मृग माने क्या होता है बेटा? हिरन ही होता है मृग, इसका पर्यायवाची है। तो आप जो यहां जा रहे थे ना पशु शावक पर, ये गलत हो जाएगा। हिरन, हिरन के बच्चे का नाम क्या होता है भैया? फॉन होता है, मृग छोना, मृग छोना, option number A, option number A. बहुत शानदार, बहुत ही गजब। पापा का घोड़ा, क्या शानदार आंसर दे रहा है भाई। नेक्स्ट, नेक्स्ट, इनको पढ़ लेना, इनको पढ़ लेना। दंत चिकित्सक का संबंध किससे होता है? डेंटिस्ट जो होता है, टीथ, डेंटिस्ट जो होता है उसका संबंध किससे होता है? चलो भाई बहुत शानदार। अगर मैं बात करूं, देखो डेंटिस्ट जो होता है दंत चिकित्सक, वो क्या होता है? दांतों से संबंधित डॉक्टर है भाई। डेंटिस्ट के जैसे मान लो किसी के दांत में दर्द हो गया तो वो कहां जाएगा? भागा भागा जाएगा, अरे डॉक्टर साहब मेरे तो दांत में दर्द हो गया, इसको सही कर दो। किसके पास जाता है? दांतों के डॉक्टर के पास, डेंटिस्ट के पास जाता है, है ना। और जो त्वचा विशेषज्ञ है, डर्मेटो, एक बात का ध्यान रखना, एक बात का ध्यान रखना, यहां हिंदी में तो मैंने लिखा है त्वचा विशेषज्ञ, हो सकता है आपको एग्जाम में बस डायरेक्ट डर्मेटोलॉजिस्ट ही लिखा मिले इंग्लिश में। इंग्लिश में भी पता कैसे ऐसे लिखा मिलेगा, इसको ऐसे लिख देगा डर्मेटो, डर्मेटोलॉजिस्ट, इस प्रकार से लिख देगा मेरे भाई। इस इंग्लिश को ही हिंदी में करके लिखेगा। यहां तो त्वचा नजर आ रही है आपको लिखी हुई, तो त्वचा विशेषज्ञ आप बोल दोगे इसको, लेकिन वो जब ऐसे लिख के देगा ना तो इसकी पहचान होनी चाहिए। डर्मेटोलॉजिस्ट होता है आपका त्वचा से संबंधित, स्किन, स्किन से रिलेटेड होता है। ये आपका आंसर होगा। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा। मुर्गी, मुर्गी का संबंध किससे दिया है? मुर्गी का संबंध दिया है दड़बा। दड़बा क्या चीज होती है भाई? अब ये दिमाग खराब करेगा।
मुर्गी, मुर्गी का संबंध दिया है दड़बा। अब जिनको मालूम है वो तो जानते हैं कि दड़बा क्या चीज होती है। दड़बा होता है मुर्गी के रहने का स्थान, है ना। एक छोटा सा छोटा सा कमरा सा बना दिया जाता है, बहुत सारी मुर्गियां उसी में जाके बैठ जाती हैं, है ना। तो ये इसके रहने का स्थान है, इसके इसके रहने का क्या है, ये स्थान है भैया, जहां पर ये रहती है, रहने का स्थान जहां पर, जैसे इंसान कहां रहता है, अपने घर में ही तो रहता है मनुष्य घर में। अब हाथी का पत्तियां लिखा हुआ है, अरे पत्तियां तो वो खाता है, गलत गलत। मधुमक्खी, मधुमक्खी का घर जो है उसको क्या बोला जाता है, छत्ता बोला जाता है, मधुमक्खी का घर, गलत है ना। पहला वाला गलत, दूसरा वाला आपका सही। हाँ, मुर्गी फार्म, मुर्गी फार्म कह सकते हो उसको, दड़बा ही बोले हैं जहां पर वो रहती हैं, उनका जो घर है, है ना, उनको क्या बोलते हैं हम, उनको बोलते हैं भैया रहने का स्थान। बिल्कुल शानदार जवाब भाई, अति सुंदर। देखो ये क्वेश्चन बहुत चल रहे हैं अब एग्जाम में, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत चल रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं। आपको ऐसे शब्द देगा हिंदी के, हिंदी आप पढ़ रहे हो, हिंदी के बहुत अच्छे अच्छे शब्द लिखे मिलेंगे आपको। अधिग्रहित, अधिग्रहित क्या होता है, किसी चीज को बेटा ग्रहण कर लेना, अधिग्रहण कर लेना, ठीक है। और प्राप्त करना, प्राप्त करना किसी चीज को पा लेना। तो क्या हुए ये, क्या हुए, फटाफट से चेक करो, फटाफट से चेक करो सभी लोग भाई। अधिग्रहित क्या होता है, किसी चीज को, किसी चीज को ग्रहण कर लेना, और प्राप्त किसी चीज को पा लेना। कहूंगा दोनों के दोनों समान है। क्या है, सिनोनिम्स कह सकते हो, समानार्थी कह सकते हो। समानार्थी पर क्वेश्चन मिल सकता है, विपरीतार्थी पर क्वेश्चन मिल सकता है, समानार्थी और विपरीतार्थी दोनों पर मिलेगा। कड़वा मीठा, बिटर स्वीट, क्या ये दोनों समान है? कड़वा हो गया और मीठा, भाई दोनों के दोनों अपोजिट हैं, अपोजिट विपरीत है, गलत। आगमन कहीं पर पहुंचना और प्रस्थान कहीं से निकल लेना, तो गलत, ये दोनों अपोजिट दिए गए हैं। लघु, लघु होता है बहुत छोटा सा, और ये भी छोटा लिखा हुआ है, तो दोनों कैसे हो गए, सिनोनिम्स हो गए, समानार्थी हो गए। स्मॉल और शॉर्ट दोनों के दोनों क्या है, एक दूसरे के समानार्थी हैं। बिल्कुल सी ऑप्शन बहुत ही गजब होगा मेरे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस, आहा कितना बेहतरीन क्वेश्चन है, मैं देखना चाहता हूं कितनों कितने स्टूडेंट्स का आंसर सही आता है। पोल लगाओ भाई, पोल वाले भैया सो गए बेटा है <laughs> चलो नहीं, वो बेटा क्लास को थोड़ा सा शेयर करने में लगा हुआ था। चलो जी, हिबिस्कस, हिबिस्कुस दिया गया है फूल।
अब ये हिबिस्कस क्या होता है, इंग्लिश में लिखा हुआ है, हिंदी में लिख दूंगा तो बहुत से स्टूडेंट जान जाएंगे क्या चीज होती है। हिबिस्कस क्या होता है बेटा, अगर मैं हिंदी में इसको लिख दूं तो आपने इस फूल को देखा होगा, क्या होता है? गुड़हल, गुड़हल का फूल। क्या होता है ये? गुड़हल का फूल। बेटा <laughs> ये कह रहा है कि गुरुजी अधिग्रहित ऐसे लिखा जाता है। बेटा वो हिंदी में आप सीखना अधिग्रहित कैसे लिखा जाता है, ये reasoning चल रही है, reasoning, ठीक है। इसमें इसमें मत ढूंढो क्योंकि टाइपिस्ट है बेटा वो बिल्कुल शुद्ध हिंदी पता नहीं कैसे लिखेंगे, समझ रहे हो। चेक करो, हिबिस्कुस फूल, हिबिस्कुस क्या होता है? गुड़हल का फूल होता है, फ्लावर होता है। पत्ती, पत्ती क्या हरी होती है? बिल्कुल होती है, आप कहोगे हरी तो होवे पत्ती, बट आप पत्ती हरी भी होवे, पीली भी होवे, लाल भी होवे, कई तरह की हो जा पत्ती तो। बीन्स, बीन्स में प्रोटीन होता है, अगर ऐसे पढ़ोगे तो बीन्स में प्रोटीन भी होता है। चलो कद्दू, लेकिन उसका प्रारूप, उसकी प्रजाति लिखी गई है। प्रजाति क्या है? हिबिस्कुस क्या होता है? एक फूल होता है। और कद्दू जो है, कद्दू वो बेटा फल में रखा गया है। कुछ कुछ सब्जियां जिनको हम सब्जियों के तौर पर खाते हैं वो सब्जियां नहीं होती, वो होती क्या है वास्तव में? वो फल होती हैं, फल। तो भैया कद्दू को किस में रखा गया है? साइंस के अकॉर्डिंग, विज्ञान के विज्ञान के अनुसार कद्दू को किस में रखा गया है? फल में। कद्दू को किस में रखा गया है? फल के अंतर्गत रखा गया है। ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट होगा मेरे भाई, बहुत ही शानदार तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बहुत ही शानदार। रेस, रेस ट्रैक, रेस जो होती है दौड़, दौड़ प्रतियोगिता कहां पर होती है? ट्रैक पर होती है, ट्रैक पर। कुश्ती कहां पर होती है? व्यायाम कहां पर होता है? गाड़ी कहां पर चलती है? एथलेटिक्स कहां पर जाते हैं भैया? चेक करना जरा, चेक करना कौन सा सबसे बेस्ट होने वाला है, कौन सा सबसे बेस्ट। पीडीएफ मिल जाएगी बेटा आपको। पंपकिन is a fruit, बिल्कुल सही है मेरे भाई। कुश्ती कोर्ट पर, कुश्ती कोर्ट पर होवे, कुश्ती तो मैट पर होवे, मैट। कुश्ती किस पर होवे? मैट पर होवे मेरे भाई, मैट पर, है ना। मैट बना हुआ नहीं रहता, घेरा सा बना देते हैं, गोल घेरा, और इस प्रकार से उसको जहां वो कुश्ती लड़ते हैं उसको मैट बोलते हैं, मैट, ठीक है। अब कुश्ती तो अखाड़े में भी होवे, वैसे कभी सोचो कुश्ती जी भाई मैट पे क्यों होवे, कुश्ती अखाड़े में भी होती है, समझ रहे हो ना। तो कोर्ट तो गलत लिखा हुआ है, ठीक है। व्यायाम कहां पर होता है? व्यायाम होती है जिम, जिम जो आपकी होती है व्यायामशाला जिसको आप बोलते हो, ये भी गलत हो गया। गाड़ी तो भैया, गाड़ी तो सड़क पर चलती है, ये भी गलत। एथलेटिक्स, एथलेटिक्स में बहुत सारी चीजें आ जाती हैं भाई, दौड़ प्रतियोगिता भी और जिम्नास्ट वगैरह भी, एथलेटिक्स, ये सारे एथलेटिक्स होते हैं। तो ये भैया अपना प्रदर्शन कहाँ करते हैं? स्टेडियम पर करते हैं। अपना प्रदर्शन कहाँ पर करते हैं? ये स्टेडियम में, ठीक है। ये सबसे बेस्ट होगा। Option number, option number D आपका बिल्कुल राइट है भैया। क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 चेक करो मेरे भाई।
मात्रकों के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा एग्जाम में, ध्यान रखना इस बात का। ये कैसा फल है मैंने तो नहीं देखा, एक बार सर्च करके देखना, आपको पता चल जाएगा कैसा फल होता है। सब्जी होती है लेकिन उसको फल में रखा जाता है। अरे पेठे की मिठाई ना खाई तुमने, मुझे बताओ, पेठे की मिठाई खाई है ना, ये वही है, ये समझ लो, ये वही है, समझ लो। दंगल मूवी से पता चला मैट के बारे में, बिल्कुल है ना। लंबाई मीटर, यहां लंबाई का मात्रक लिखा गया है मीटर, तो भैया द्रव्यमान का मात्रक क्या भारी? अरे भारी तो खुद एक भार वजन को नोट कर रहा है, चलो ये तो नहीं होने वाला। आयतन की बात की जाए, आयतन हल्का होता है भैया, आयतन तो, आयतन तो भैया क्या हल्का होता है? आयतन का मात्रक क्या होता है बताओ फटाफट से, वो किसी में भी हो सकता है, है ना, घन मीटर है ना, घन, घन किलोमीटर कुछ भी बोल सकते हैं, है ना। तो वो तो, वो तो एक प्रकार से आयतन तो भैया यहां पर घन में होता है, नहीं होगा। विद्युत धारा, विद्युत धारा जो लॉजिक यहां पर है वही लॉजिक यहां पर होना चाहिए। विद्युत धारा का मात्रक क्या एम्पियर होता है? बिल्कुल कई बार पढ़ा है और एग्जाम में भी कई बार आया है, ऐसा नहीं है कि एक बार आ गया तो फिर दोबारा नहीं आ गया, दोबारा आ गया तो तिबारा नहीं आएगा। भाई कम से कम बीस योन बार आ लिया यही, यही क्वेश्चन अभी जल्दी के एग्जामों में बीस योन बार आ चुका है। बहुत शानदार, बहुत शानदार, एकदम गजब। चलो अभिषेक कह रहे हैं I love you baby. बेटा बेबी कोई और है या मुझको बेबी बोल रहे हो, मुझे ये तो बता दो। है भाई, ये कह रहा है I love you baby, कभी कोई दूसरी बेबी है, मैं ही हूं या ये तो बता दो। अरे गुरुजी लिख देता I love you गुरुजी, उसी में दिल मतलब संतुष्ट हो जाता। अब बेबी से तो मुझे ऐसा लग रहा है किसी और कोई बोल रहा होगा, मुझे तो नहीं बोल रहा है ना। चलो मुझे तो नहीं बोल रहा होगा, किसी और कोई बोल रहा होगा। चलो जी बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। हाँ यहां से आते हैं आपके नंबर एनालॉजी वाले क्वेश्चन। भाई वर्तमान समय में एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है हर एग्जाम में नंबर एनालॉजी से, नंबर एनालॉजी से मिल रहा है। नौ सौ इकसठ, नौ सौ बानवे, आठ सौ इकतालीस क्या? दौड़ो दौड़ो तुरंत स्पीड के साथ, दिमाग के घोड़े दौड़ाओ कि नौ सौ इकसठ से नौ सौ बानवे पर जाना है और आठ सौ इकतालीस से आगे जाना है। तो मैंने आपको बताया था क्वेश्चन करते टाइम आपके दिमाग में सबसे पहले, सबसे पहले जो अप्रोच आपके दिमाग में होनी चाहिए ना, वो ये होनी चाहिए कि आपका, आपका कहीं क्वेश्चन स्क्वायर बेस्ड तो नहीं है, क्यूब बेस्ड तो नहीं है। सबसे पहली बात हमेशा ध्यान रखना, अगर उस पर है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो फिर दूसरा लॉजिक लगेगा, क्योंकि ज्यादातर एसएससी जो है ना स्क्वायर बेस्ड और क्यूब बेस्ड क्वेश्चन बहुत रखती है एग्जाम में।
Square based, cube based, prime number, ये तीन प्रायोरिटी पर रखती है। मैं आपको बता दूं सबसे ज्यादा क्वेश्चन इन्हीं के देखने को मिलते हैं मेरे भाई। अगर मैं 961 की बात करूं तो ये 31 का वर्ग होता है, ध्यान से अगर देखो तो कितने का वर्ग होता है, 31 का वर्ग होता है, 31 का। अगर 841 की बात की जाए तो ये कितने का वर्ग होता है, ध्यान से देखो, ये आपका 29 का होता है। क्या 29 की पावर 2, 29 की पावर 2। अब मुझे यहां से यहां तक जाना है तो 961 में इसने 31 को ही तो जोड़ा, मतलब कि ये जितने का वर्ग है उसमें उतना ही जोड़ा गया है। ये जितने का वर्ग है ना उसमें उतना ही जोड़ दो मेरे भाई, यहां पर आपको 29 ही जोड़ना पड़ेगा। 29 जोड़ दो, 841 में 29 जोड़ोगे तो क्या होने वाला है, फटाफट से जोड़ दो, 9 और 1 10, 4 2 6 और 1 7। क्या आपका आंसर 870 है? क्या आप सभी लोगों का 870 आंसर? बहुत ही शानदार चेतन भैया, लव you भैया, लव you, बहुत शानदार जवाब, बहुत ही बेहतरीन जवाब के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मैं प्रदर्शित कर रहा हूं मेरे भाई, ये रहा। इस पर लॉजिक लगाएंगे सभी लोग, इस पर लॉजिक लगाएंगे सभी लोग बिल्कुल शानदार तरीके से। ढूंढो और आंसर बताओ, ढूंढो और आंसर बताओ तेजी के साथ। चलो फटाफट से लॉजिक लगाओ भाई, फटाफट से लॉजिक लगाओ। तिरासी पच्चीस उनतीस क्या, तिरासी पच्चीस उनतीस क्या, तेजी के साथ बता दो आंसर, तेजी के साथ बता दो। अब कह रहा I love you मेरी जान सर, पीछे सर लगा दिया अब के बार। ओ वाह गजब, गजब की बात है भाई। चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार आंसर आ गया होगा बेटा। जल्दी से थोड़ी सी जोर और लगा दो, थोड़ा सा जोर लगा दो। ये सैंतीस हजार कूद चुके हैं स्टूडेंट, इसको चालीस हजार प्लस करवा दो अगले तीन क्वेश्चनों में। अगले तीन क्वेश्चनों में दमदार तरीके से शेयर मार दो फटाफट से सभी लोग, फटाफट से। देखना चाहता हूं कितनी जल्दी आप चालीस हजार पार करवाते हो। तिरासी से पच्चीस पर जाना है, तिरासी से पच्चीस पर जाना है, कैसे जाओगे? ये तो पांच का वर्ग है, तो आठ माइनस का तीन अगर मैं इसका वर्ग कर दूं तो पच्चीस बन जाएगा। अंकों के डिफरेंस का वर्ग किया गया है, दो में से नौ घटाऊंगा कितना बनेगा, माइनस का सात। और जब मैं इस सात का वर्ग करूंगा भैया कितना हो जाएगा, उनचास होने वाला है या नहीं? 49 आपका आंसर होगा, 49। ये रहा भैया एकदम शानदार। किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो बताओ। बहुत शानदार तरीके से आपका आंसर आया है, बिल्कुल गजब।
बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। सारे क्वेश्चन एक से एक बेस्ट जो बेटा वर्तमान में चल रहे हैं ना एग्जाम में क्वेश्चन, वही लेकर आया हूं मैं वर्तमान में, क्योंकि गागर में सागर में वही चीज आपको मिलेगी जो आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलने वाली है, है ना। टीचर जो है पिछले दस दिन से लग रहा हूं इसमें, ठीक है, तैयार करने में, एक एक चीज को बारीकी से ढूंढने में, और अब सुबह तक तैयार हुई है बिल्कुल, समझ रहे हो। तो सोचो कितनी मेहनत होती है। बहुत शानदार तरीके से हर चैप्टर का बेटा निचोड़, हर चैप्टर का निचोड़ है आपके लिए, हर चैप्टर का। से देखो दस से पैंतालीस की तरफ जाओगे, दस से पैंतालीस की तरफ जाओगे तो कैसे जा पाओगे? दस चौक चालीस प्लस पांच हो सकता है, दस पंजे पचास माइनस पांच हो सकता है। दो लॉजिक, या तो मैं कहूं दस गुणा चार प्लस के पांच, कोई दिक्कत नहीं है, या मैं ये कहूं गुणा पांच माइनस के पांच, है ना। दस पंजे पचास, पचास में से पांच घटा दो, तो क्या मैं छह चौके चौबीस, इधर तो प्लस वन हो रहा है, तो ये चार वाला लॉजिक हो जाता है समाप्त, हटा देना। आप छह से पच्चीस की तरफ जाओगे तो छह चौके चौबीस, लेकिन यहां पांच था तो मुझे पांच ही लेना पड़ेगा। अब पांच की गुणा और माइनस के पांच, छह पंजे तीस, छह पंजे तीस, तीस में से पांच घटाए पच्चीस, और नौ से यहां जाओगे तो नौ गुणा के पांच पैंतालीस, और पैंतालीस में से पांच घटा दोगे, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस में से पांच घटाओगे तो चालीस। ये रहा option number B, option number B आपका सही जवाब। बहुत ही शानदार, बहुत ही गजब। बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, एक से एक शानदार क्वेश्चन मिलेगा, एक से एक शानदार, सॉल्व करो। चलो भाई बेटा थोड़ा सा, थोड़ी सी मेहनत और करो, थोड़ा सा जोर और लगा दो। अगर आपके बाबू सोना ने बोला होता ना ये काम होना है तो अब तक तो हो जाता, अब तक तो हो जाता, समझ रहे हो। चलो देख लो, अब अब तुम्हारे हाथ में है बेटा। मैंने बोला था कि चालीस हजार से पार आएंगे मेरे पास बच्चे, और आप लोग जो है, है ना, चलो जल्दी से जल्दी से फटाफट से आंसर बताएंगे। क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है? आठ से आठ से चार सौ छियानवे पर जाना है, कैसे जाओगे? और नौ से सात सौ ग्यारह पर जाना है। मैंने बताया था सबसे पहले अप्रोच होनी चाहिए क्वेश्चन में, लॉजिक कहीं स्क्वायर वाला या क्यूब वाला तो नहीं है। भाई दिमाग में एक चीज आएगी, स्क्वायर और क्यूब सबसे पहले। अगर स्क्वायर क्यूब पर मिल रहा है तो ठीक है, नहीं मिल रहा है तो ये दो लॉजिक तो साइड हो जाएंगे फिर बिल्कुल, फिर और कुछ और देखना होगा आपको। तो भैया फटाफट से देखो, मैं क्या कहूं, अगर ये आठ के वर्ग के पास है, नहीं, आठ के घन के पास है, आठ की पावर तीन, पांच सौ बारह, पांच सौ बारह में से सोलह घटाना पड़ रहा है, तब आ रहा है चार सौ छियानवे, आ तो रहा है, आ तो रहा है ना। तो भैया नौ से सात सौ ग्यारह पर जाऊंगा, नौ की पावर तीन सात सौ उनतीस होती है, लेकिन अट्ठारह घटाया हुआ है, जी ये कैसा लॉजिक है, ये कैसा लॉजिक है? यहां तो 16 घटाया, इधर 18 घटाया, कहीं ऐसा तो नहीं है बीच में 17? कभी मत कर देना ऐसा काम, कभी मत कर देना, क्योंकि ये सीरीज नहीं है, ये एनालॉजी है, सादृश्यता, सादृश्यता, समरूपता, समरूपता अर्थात यहां जो लॉजिक है वो यहां भी है और वो यहां भी होना चाहिए। तो यहां से यहां पर जाना है, तो ये सबसे पहले चेक करो 204 किसके किसके घन के पास है भाई, 6 के घन के पास आता है। तो 6 की पावर 3, 216, 216 में से 12 घट रहा है। क्यों भाई? ये 16 घटाया इस 8 का दुगना करके, 8 का दुगना 16 होता है, ये 18 घटाया है तो 9 का दुगना 18 होता है, 9 का दुगना 18 और 6 का दुगना भैया 6 का दुगना 12 घटाऊंगा, यानी कि जिस नंबर का मैं क्यूब कर रहा हूं ना उसका डबल, उसका डबल मुझे माइनस करना पड़ेगा, उसका डबल मुझे माइनस करना पड़ेगा। आंसर होगा option number B. Most important question, most important, अच्छे लॉजिक के साथ है, अच्छे लॉजिक के साथ। नेक्स्ट पर आ जाओ जरा, नेक्स्ट क्या कह रहा है देखो जरा, चेक करो फटाफट से, चेक करो फटाफट से। चलो जी अगला क्वेश्चन है, ढूंढेंगे लॉजिक क्या बन रहा है। मैंने बताया माइंड में अप्रोच होनी चाहिए, वर्ग और घन के पास तो नहीं है। छह सौ सतासी पर जाओगे, 612 पर, 713, 621 और 546। कोशिश करोगे कहीं वर्ग और घन के पास वाली तो संख्या नहीं है, दिमाग में तो यही चीज आएगी, है ना। तो देखो जरा फटाफट से क्या लॉजिक है। छह सौ सतासी से जाना है 612 की तरफ, तो भाई जाना जरा कैसे जा सकते हो, क्या घट रहा है, जुड़ रहा है, क्या हो रहा है। 7 में से 2 गया 5, 8 में से 1 गया 7। मैं कहूंगा यहां इसने 75 को क्या कर दिया, माइनस कर दिया। क्या? बिल्कुल छह सौ सतासी में से 75 घटा दिए। क्या 621 में से भी ऐसा ही हो रहा है? 11 में से 6 गया 5 और 11 में से 4 गए 7। भैया यहां भी 75 को ही माइनस कर रहा है, तो 713 से 713 से 75 भैया माइनस कर दो, आंसर दिख जाएगा। 13 में से 5 गया 8, 10 में से 7 गया 3 और यहां बचा 638। 638 आपका ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, ऑप्शन नंबर सी, जो एकदम शानदार है, एकदम बेहतरीन। Next question, next question check करो भैया, चेक करो फटाफट से, ये क्या लॉजिक है। 5 8 5 क्या 5 8, दोबारा से 5 8 आ गया दो बार है। चेक करो भाई ये कैसा लॉजिक है, ये कैसा लॉजिक है, ये किस प्रकार के लॉजिक के साथ है।
चलो पाँच आठ पाँच आठ, ये तो कुछ और ही है, ये टाइपिंग मिस्टेक हो गई मुझे ऐसा लग रहा है, है ना, टाइपिंग मिस्टेक हो चुकी है, कुछ तो गड़बड़ है। चलो मैं इसको नोट करके अभी बताता हूँ ये क्या क्वेश्चन है, नोट करके बताता हूँ क्या क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है आपका तीस अड़तालीस, मैं लिखता हूँ बेटा इधर नोट करना, तीस अनुपात अड़तालीस। अच्छा क्वेश्चन था और टाइपिस्ट ने इसका लॉजिक लिख दिया, आंसर लिख दिया मतलब, ठीक है। साठ क्या पैंतालीस बहत्तर, साठ साठ क्वेश्चन मार्क और पैंतालीस बहत्तर, पैंतालीस अनुपात बहत्तर, क्वेश्चन ये था, ये नहीं है, ये नहीं है, ठीक है। चलो अब तो दिख जाएगा लॉजिक, क्योंकि लॉजिक ही पता चल गया तो क्वेश्चन का आंसर तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो इसमें क्या था बेटा, रेशियो वाला जो लॉजिक होता है ना, ये भी इंपॉर्टेंट होता है। रेशियो वाला जो लॉजिक होता है ना, रेशियो वाला मतलब इन दोनों संख्याओं को आप अनुपात में विभक्त करोगे, अनुपात में, तो भैया अनुपात में विभक्त करोगे तो आप कैसे काटोगे इसको, ये और ये दोनों संख्याएं किस नंबर से कट रही हैं, पांच से, छह से, छह से कट रही हैं, छह पंजे तीस और छह अट्ठे अड़तालीस। मैं इसको सैतालीस नहीं, ये पैंतालीस होगा, सॉरी पैंतालीस, ये होगा आपका यहां पर 45, 45, 45। इनको काटोगे आप किससे काटोगे, 45 को नौ पंजे पैंतालीस और नौ अट्ठे बहत्तर, यहां पांच आठ का अनुपात बनेगा। ऐसा ही अनुपात यहां बना लेना है सात की सात, बारह पंजे साठ और पांच आठ का अनुपात बनाना है तो बारह अट्ठे कितना होना चाहिए था, छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे है, ये रहा option number A, option number A, ये आपका आंसर होगा, है ना। ऐसा क्वेश्चन था रेशियो वाला, और टाइपिस्ट ने पांच आठ पांच आठ रेशियो लिख दिया भैया। चलो कोई बात नहीं है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, इसमें लॉजिक लगा दो भाई, इसमें लॉजिक लगा दो फटाफट से, फटाफट से सभी लोग इसका लॉजिक बताएंगे क्या होने वाला है। चेक करते चलना साथ की साथ, साथ की साथ चेक करते चलना कि आपके क्वेश्चन कितने कितने सही हो रहे हैं हर चैप्टर से। कोडिंग डिकोडिंग में आपके सत्रह में से कितने क्वेश्चन सही हुए, है ना, एनालॉजी में कितने सही हुए हैं, ऐसे ही मतलब अपना रेशियो लास्ट में देख लेना। आप जितने भी टोटल डेढ़ सौ, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर क्वेश्चन जो भी हैं उसमें आपका स्कोर कितना रहता है, वो आपके लिए बेटा आपको अलग से ही एक अंदर से ही आवाज आएगी कि हाँ मेरा स्कोर तो बहुत अच्छा हुआ है और एग्जाम में मैं बीस में से बीस करके आने वाला हूं। और एक बात का ध्यान भी रखना बेटा, बीस में से बीस तभी कर पाओगे है ना। ईगो को छोड़कर कभी ये सोचो मेरी तो reasoning मजबूत है, मैं तो 20 में से 20 शुरुआत में कर लूंगा ना। मैं कह रहा हूं अगर तीन क्वेश्चन छोड़ भी दिए ना आपने, तीन क्वेश्चन स्किप भी कर दिए मेरे भाई, वो तीन क्वेश्चन आप लास्ट में, जो टाइम टेकिंग क्वेश्चन है वो लास्ट में करना, फंसे मत रहना कि टाइम टेकिंग है मैं तो कर लूंगा जी इसको, मुझ पे तो आता है ये। अगर टाइम टेकिंग है, आते तो सभी हैं, क्योंकि reasoning इतनी हार्ड नहीं पूछी जाती, ना ही आपको कोई ऐसी चीज मिलेगी कि आपसे ना होने पाने की है, हो जाएगी, लेकिन टाइम टेकिंग को देखना होता है ना, समय, समय बलवान है, समय को मात देना सीखो, है ना। तो समय का सही उपयोग अगर आप करते हो तभी तभी आप सिलेक्शन के पास जाओगे, ठीक है। चलो जी, सिक्स मिलियन कंप्लीट हो गए हैं गुरुजी, लड्डू खिलाओ अभी। होने वाले, जोर लगाओ, होने वाले, थोड़ा सा जोर और लगाओ। चलो फटाफट से ग्यारह से चौरानवे की तरफ जाओगे तो कैसे जा पा रहे हो? ग्यारह ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, अट्ठासी प्लस के छह चौरानवे, अट्ठारह अट्ठे अट्ठारह अट्ठे एक सौ चवालीस प्लस के छह एक सौ पचास। क्या इधर भी ऐसा ही लॉजिक? तेईस गुणा आठ प्लस के छह, आठ तिया चौबीस, आठ दूनी सोलह और दो अट्ठारह, एक सौ चौरासी प्लस के छह करूंगा एक सौ नब्बे, ऑप्शन नंबर बी आ गया एक सौ नब्बे। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन मेरे भाई। नेक्स्ट पर आ जाओ, देखो कितना शानदार क्वेश्चन है ये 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 वर्तमान में टाइप आएंगी आपके एग्जाम में, बता रहा हूं मैं, देख लेना ध्यान से, ध्यान से देख लेना, नोट कर लेना, किसी ना किसी के एग्जाम में मिलेगी इस प्रकार से ये वाली टाइप। छह एक सौ पच्चीस दो एक पांच, क्या चेक करो, चेक करो फटाफट से। अरे वाह गजब भाई, लट्ठी गाड़ दिया, ये समझ लो मजा ही आ गया, ये समझ लो। अब कह तो, अब कह तो पूरी पूरी मौज कर दी है ना, पूरी पूरी मौज कर दी, गजब, अति सुंदर। छह से एक सौ पच्चीस की तरफ जाओगे कैसे? अजी ये तो पांच की पावर तीन सा नजर आ रहा है, ये छह है तो मैं क्या करूंगा, छह में से एक घटाऊंगा और इसकी पावर तीन कर दूंगा। क्या इधर भी ऐसा ही हो रहा है? हाँ जी, दो में से एक घटाओगे एक की पावर तीन, तो भैया यहां भी तो यही काम कर दो, पांच में से एक घटाओगे चार और चार की पावर तीन करोगे तो भैया जानते ही हो चार की पावर तीन तो चौसठ होता है, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर है कहीं पर, ये रहा जी हमारा option number D, option number D, five minus one की होल क्यूब। बहुत ही गजब, बहुत ही गजब, बहुत ही शानदार, बेहतरीन जवाब बेटा, बेहतरीन। नेक्स्ट पर आ जाओ, लेटर एनालॉजी, कोडिंग डिकोडिंग का छोटा भैया लेटर एनालॉजी, कोडिंग डिकोडिंग का छोटा भैया है ये लेटर एनालॉजी। तो बेटा देखो जरा इसको, ये क्या कहना चाह रहा है, ये क्या कहना चाह रहा है इसमें अगर कोडिंग डिकोडिंग की जितनी भी टाइप है ना वो सारी यहां फॉलो हो जाती हैं, है ना। दो तीन क्वेश्चन इसके कराऊंगा फिर अगली टाइप पर चलूंगा।
चलो बहुत शानदार बेटा, बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन आपका आंसर आता हुआ साथ की साथ। कंट्रोल, कंट्रोल को इस प्रकार से लिखा गया है। अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि पहले, पहले तीन अक्षर, पहले तीन अक्षरों को अपोजिट में लिख दिया, सी ओ एन को एन ओ सी लिख दिया, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। और फिर टी आर, टी आर को सेम रहने दिया, ओ भाई टी आर को सेम रहने दिया, लास्ट वाले दो को पलट रहा है। पहले तीन को रिवर्स में, अगले दो सेम, लास्ट वाले दो रिवर्स में कर दो। आपको इसका कोड बताना है तो पहले तीन को रिवर्स कर दूंगा, U O J, U O J, अगले दोनों सेम रहने वाले हैं, R N, R N, last वाले दो रिवर्स ऑर्डर में, एल और ए, एल और ए। ये ऑप्शन मैच कर लो, आपका आंसर हो जाएगा। ये ऑप्शन मैच कर लो, आपका answer U O J R N L A, option number B, option number B right होगा। बहुत ही शानदार। नेक्स्ट पर आ जाओ, नेक्स्ट पर क्वेश्चन नंबर पैंतीस, थर्टी फाइव, चेक करो, चेक करो। चलो जी फटाफट से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, एरिया, एरिया को ऐसे लिखा गया है, बेबी को ऐसे लिखा गया है, तो गोल्ड को कैसे लिखा जाएगा, कैसे लिखा जाएगा? कुल कितने प्रश्न है बेटा, कुल की बात मत देखो, आपसे रिक्वेस्ट है आप पढ़ते रहो जितना भी आपको मिल रहा है। इसकी, इस क्लास की एक एक बात, एक एक चीज इंपॉर्टेंट होने वाली है, याद रखना। पेपर में मैं कह रहा हूं यही सारी चीजें आपको मिलेंगी, यही सारी चीजें, है ना। संख्या परिवर्तित होकर लॉजिक वही मिलेंगे, है ना। जो क्वेश्चंस की टाइप आपको बताई जा रही है उन टाइपों पर ही क्वेश्चन मिलेंगे, अलग से कुछ नहीं आने वाला। बस आपको, आपको पूरा फोकस यहां रखना है, है ना। ये मत देखो यार जब आपके सामने टीचर खड़ा होकर पढ़ा रहा है तो आप तो घर पर बैठे आराम से पढ़ रहे हो, है ना। मम्मी से बोल दो, पापा से, चाचा, भाई, बहन कोई तो होगा, उससे बोल दोगे क्या जी चाय दूध खाना पीना जो कुछ है बैठे के बैठे मिल जाएगा आपको, क्या दिक्कत है फिर, पढ़ो। एरिया, ए का प्लस वन किया बी, आर में कोई बदलाव नहीं। देखो यहां प्लस वन है, आर का आर लिखा, प्लस जीरो कह सकता हूं। ई, ई का एफ लिखा प्लस वन और ए में प्लस जीरो, तो कहने का अर्थ है पहले वाले में प्लस वन है, कर दो। जी में प्लस वन करूंगा तो एच आएगा, और ओ में कोई बदलाव नहीं, ओ रहेगा, एल के बाद एम आएगा और डी में कोई बदलाव नहीं। H O M D, H O M D, option number, option number B, option number B आपका बिल्कुल सही जवाब। बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। रोकिए भाई जरा, ये क्या कह रहा ऊपर।
इसको दिखाओ जरा ऊपर ऊपर। अरुण कोहली क्या कह रहे हैं, सर पत्ता पत्ता पर नजर डाली, डाली डाली पर नजर डाली, जब राहुल सर के मुस्कुराते चेहरे पर नजर डाली तो किस्मत ही बदल डाली। I love you sir, love you बेटा, लव you, बहुत ढेर सारा लव you. अरे वाह, तुम तो शायर हो गए पढ़ते पढ़ते, अरे वाह गजब। आंसर बताओ, आंसर बताओ भैया अगले क्वेश्चन का, अगले क्वेश्चन का आंसर। हाँ यहां देखो भैया, यहां क्या लॉजिक लगने वाला है, ध्यान से देखेंगे सभी लोग। एल, एल से एम पर जाना है तो साफ साफ नजर आ रहा है प्लस का वन हो रहा है भाई, प्लस का वन, और ई से जी बन रहा है, प्लस का दो हो रहा है, प्लस का दो। आई नौ पर नौ, मोस्ट इंपोर्टेंट लॉजिक है ये वाला तो, प्लस तीन। एस, एस के बाद डब्ल्यू आया उन्नीस और चार तेईस, फिर यू इक्कीस, इक्कीस और पांच छब्बीस, और अट्ठारह प्लस के छह चौबीस, और पांच प्लस के सात बारह। ये मोस्ट इंपोर्टेंट लॉजिक है, याद रखना, याद रखना। Plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six और प्लस सेवन। अब या तो ये इस प्रकार से मिलेगा एग्जाम में, ऐसा भी हो सकता है कि केवल इवन नंबर्स को जोड़ता जाए, बेटा ये भी आता है, या हो सकता है ऑड नंबर्स को जोड़ता हुआ चले, है ना, इस प्रकार से भी मिल सकता है। लॉजिक कैसा भी हो सकता है, ठीक है। चलो तो बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन आपने आंसर निकाला। ई पांच, पांच और एक छह पर एफ होता है। एफ वाले, एफ वाले दो ऑप्शन है तो इनको तो डिलीट कर देना भाई, इनको तो डिलीट कर देना। चलो जी, F F Z Z F F M M, बस मुझे तो इसको चेक करना है, इसको चेक करते ही आंसर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चौबीस और दो छब्बीस पर जेड हो जाएगा, तीन और तीन छह पर फिर से एफ हो जाएगा, नौ और चार तेरह पर एम हो जाएगा, बीस और पांच पच्चीस पर वाई हो जाएगा। अब वाई वाला इसमें था, लास्ट वाले में तो एक्स था, ये गलत गलत, कहानी खत्म, है ना, कहानी खत्म। बिल्कुल शानदार, बिल्कुल शानदार, बहुत ही गजब। साल बदलने से जिंदगी नहीं बदलती, साल बदलने से जिंदगी नहीं बदलती, जिंदगी बदलने के लिए मेरे दोस्त मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत, ठीक है। साल बदलने से कुछ नहीं होने वाला, आपको आपको पूरी मेहनत करनी होगी, पूरी मेहनत। और बेटा अब चैप्टर जो है ना वो एनालॉजी का चाचा, अंकल कौन है? एनालॉजी का चाचा, इसको बोले एनालॉजी का चाचा। ये है सिमिलर सेट, सिमिलर सेट जो है एनालॉजी का चाचा है, अंकल। पापा तो मैं इसको कहूंगा नहीं, है ना, चाचा कह सकता हूं, चाचा कह सकता हूं, एनालॉजी का चाचा है। और वर्तमान समय में बेटा दो दो क्वेश्चन भी दिख रहे हैं इस चैप्टर से एग्जाम्स में, दो दो क्वेश्चन, एक भी मिल रहा है, एक तो मिलेगा ही मिलेगा, आपके एग्जाम में भी संभावना रहेगी पूरी पूरी कि एक चैप्टर आपको, एक क्वेश्चन आपको मिले इस चैप्टर से। सिमिलर सेट।
कैसे क्वेश्चन आते हैं मैं आपको बता दूं। आपको संख्याओं के दो सेट दिए जाएंगे, संख्याओं के दो सेट आपको दिए जाएंगे, उनमें आपको पहचान करनी होगी कि कौन सा इसके जैसा होगा, कौन सा इसके जैसा होने वाला है। चलो जी देखो जरा फटाफट से भैया क्या बात बन सकती है, क्या बात बन सकती है। 240 55 65, 240 55 और 65, 320 85 और 75। भाई कैसे बना सकते हो? बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, बहुत ही शानदार शानदार से। भाई 240 बनाना है, 55 65 से क्या बना पाऊंगा? अगर मैं दोनों को जोड़कर भी देखूं तब भी ना बने। चेक कर लो बस, 5 और 5 10, 6 5 11 और 1 12। जब मैं अगर दोनों को जोड़ दूं, 55 प्लस का 65, मैं अगर दोनों को जोड़ दूं तो कितना हो गया, कितना हो गया? फटाफट से चेक करो। ऑप्शन क्यों ढक रहे हो बेटा, मैं तो इधर खड़ा हूं, देखो जरा बिल्कुल साइड में खड़ा हूं, चेक करो आप, चेक करो। 55 और 65 को आप जोड़ते हो तो ये मिलकर हो गया 120 और वहां लिखा हुआ है 240, तो आप कह सकते हो इसका दुगना कर दिया जाएगा, इसका दुगना कर दिया जाएगा। चलो भाई यहां पिचासी और पिछहत्तर पर अगर चलते हो आप, पिचासी और पिछहत्तर पर अगर आप चलते हो तो ध्यान से देखो, आठ सात पंद्रह और पांच पांच दस, यानी कि ये हो गया आपका 160 और 160 का दुगना हो गया 320। ऐसा ही तो, ऐसा ही तो ढूंढो, चेक करो। 105 और 5 को जोड़ूंगा, 110 का दुगना होता है 220, गलत हो जाएगा, इससे बात नहीं बनी। 35 और 45 को जोड़ूंगा, 5 5 10, 4 3 7 और 1 8, 80 का दुगना 160 होता है, होता है। 35 और 25 को जोड़ूंगा, ये कितना हो गया भैया, 60 हो गया, 60 का दुगना 120 गलत हो जाएगा। 90 और 15 105 का दुगना 210, ये भी गलत। कहने का अर्थ है लॉजिक क्या बना, लॉजिक नोट करना, क्या बना यहां, second, second plus third, second plus third का दुगना किया गया है। ये लॉजिक है, नॉर्मल सा लॉजिक है, एग्जाम में मिलता है बेटा, एग्जाम में मिलता है। चलो नेक्स्ट देखो जरा, ये तो आसान है, ये तो आसान है, चुटकियों में बता दोगे, चुटकियों में। <coughs> हाँ जी, फटाफट से बताओ, फटाफट से बताएंगे सभी लोग, सभी लोग बताएंगे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन का आंसर नौ इक्यासी सात सौ उनतीस तुरंत दिख गया होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था बेटा परफेक्ट स्क्वायर एक से लेकर तीस तक के याद कर लो, है ना। सबसे शुरुआत वाली क्लास में यही बात बताई थी। और एक से लेकर बीस तक के क्यूब याद कर लेना, क्योंकि लॉजिक को पकड़ने में आसानी होगी। तो वो यही तो चीज है, तभी तो मैं आपसे बोलता था कि इनको याद करो। तो नौ से इक्यासी सात सौ उनतीस भैया नौ लिखा हुआ है, फिर नौ की पावर दो लिखा हुआ है, फिर नौ की पावर तीन लिखा हुआ है, ऐसे ही तो है। चलो दूसरे वाले पर चलूंगा, चौदह लिखा हुआ है, चौदह की पावर दो लिखा हुआ है, चौदह की पावर तीन। परफेक्ट स्क्वायर परफेक्ट क्यूब दोनों ही लिख दिए। इसके जैसा ही लॉजिक ढूंढ कर बता दो कौन सा होने वाला है। सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी, सत्रह की पावर तीन, भाई ये तो पहला वाला ही बन गया। सत्रह, सत्रह की पावर दो और सत्रह की पावर तीन। अब मेरी एक बात जरा कान खोलकर सुन लेना अच्छे तरीके से, एग्जामिनर फंसाएगा तो कहां पर फंसा सकता है, यहां पर। वो आपसे बोलेगा उस समुच्चय का चयन करें जिसमें संख्याएं आपस में उसी प्रकार संबंधित हैं या संबंधित नहीं है। तो बस एक बार लाइन को पढ़ लेना, इस वाली को, है, है वाला पूछा है या नहीं वाला, क्योंकि कभी-कभी एग्जामिनर यहां नहीं वाला पूछ लेता है और पहला वाला तो बन जाता है, स्टूडेंट उसी को टिक करा जाते हैं, वो गलत हो जाता है। लेकिन यहां पर है वाला पूछा है, यानी कि इसके जैसा पूछा है, तो इसके जैसा तो आपका पहला ही आ गया। यही आपका बिल्कुल सही जवाब है मेरे भाई, यही आपका बिल्कुल सही जवाब। एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन देखो, एक से एक शानदार, चालीस, एक सौ बीस, चार सौ अट्ठारह, बीस, अठहत्तर। ढूंढो ढूंढो लॉजिक क्या बनेगा, ढूंढो जरा, चेक करो, बहुत ही शानदार। अगर मान लो इस पर लॉजिक नहीं बन पा रहा, अब तो आसान कर दिया, दो दो सेट वाले आ रहे हैं, पहले एक एक सेट वाले आते थे, बस एक ही सेट मिलता था। मान लो इसमें लॉजिक ना मिल रहा तो गड़बड़, भाई इसमें लगा के देख लो भाई, अट्ठारह बीस से मैं यहां जा सकता हूं, अट्ठारह बीस अड़तीस दूनी छिहत्तर और दो अठहत्तर हो सकता है, क्या इधर भी ऐसा हो सकता है? फिर ये चेक करने के लिए होता है, चेक करने के लिए। एक सौ बीस और चालीस एक सौ साठ, एक सौ साठ का अगर दुगना करूं तो नहीं जा पाऊंगा चार सौ के पास, तो फिर तो खेल खेलना होगा। क्या अट्ठारह बीस अठहत्तर है, तो अगर बीस का तीन गुना हो जाए साठ, है ना, तो अगर साठ में अट्ठारह जोड़ूं, भाई बन गई बात, बन गई। कैसे बन गई? बीच वाले में, बीच वाले में आपको यानी कि कह सकते हो बीच वाले में दो की गुणा करो, दो की नहीं तीन की, क्योंकि बीस तिया साठ बन रहा है, और फर्स्ट वाले को जोड़ दो तो भैया तीसरा वाला बन जाएगा रे, तीसरा वाला एकदम बनेगा। देखो जरा, बीस तिया साठ, बीस तिया साठ, और साठ में इस अट्ठारह को जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, अठहत्तर हो जाएगा, अठहत्तर।
बीस तिया साठ, साठ और अट्ठारह अठहत्तर, ऐसा ही ढूंढ लो तो 720 का तीन गुना करूंगा गलत बहुत ज्यादा हो जाएगा, 720 का तीन गुना करूंगा गलत बहुत ज्यादा हो जाएगा, तेईस का तीन गुना करूंगा तेईस तिया उनहत्तर, उनतीस में उनहत्तर जोड़ूंगा नौ नौ अट्ठारह, छह दो आठ और एक नौ अट्ठानवे, option number C, option number C है ना। हाँ भैया रुकना, इसी में बढ़ाता जैसे तीन एक आपस में संक्रियाएं हों ऐसे करके भी बेटा वो यही चीज है भाई मेरे, वो यही चीज है। अच्छा एक स्टूडेंट कह रहा है गुरुजी ऐसा बताओ, ओ भाई मेरे वो एग्जामिनर की लैंग्वेज है, उसको तो देखना ही मत ना, वो पता क्या लिख कर देता है, मैं समझ गया आपकी बात को, मैं समझ गया आपकी बात को, आप कहना चाह रहे हो कि एक तीन की संक्रियाएं वो तेरह करके लिख के देगा, उसकी लैंग्वेज को पूरा पढ़ना। वो कहना क्या चाह रहा है मैं बताऊंगा, वो ये कहना चाह रहा है कि आपको तेरह पर जो संक्रियाएं करनी है ना, जो आपको मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाने हैं वो तेरह पर ही लगाने हैं, इस तेरह को एक तीन में मत तोड़ना, एक तीन में मत तोड़ना, बस वो ये कहना चाह रहा है। मतलब इस चालीस को चालीस ही मानना है, इसको चार जीरो में अलग अलग मत तोड़ना, एक सौ बीस को एक सौ बीस ही मानकर चलना, कैलकुलेशन इन्हीं पर करनी है, इनकी डिजिट पर नहीं करनी। वो कहना ये चाह रहा है इनकी डिजिट पर कैलकुलेशन नहीं करनी है, इन नंबर्स पर ही कैलकुलेशन करनी है। वो ये कहता है, उसका कोई अर्थ नहीं है, कोई अर्थ नहीं है उसका लिखने का, वो स्टूडेंट्स को डराने के लिए लिखता है ताकि इतनी बड़ी कैलकुलेशन को देखे स्टूडेंट और घबरा जाए। है कुछ नहीं है बेटा, बिल्कुल हलवा चीज है वो, हलवा, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट, चार तेरह पांच, चार तेरह पांच, फटाफट से लॉजिक लगाओ, फटाफट से लॉजिक लगाएंगे सभी लोग। आया भैया आंसर? अड़तीस को फिर से देखो, अड़तीस में क्या हुआ भैया? हाँ, नौ का वर्ग नौ की पावर तीन, चौदह का वर्ग चौदह की पावर तीन, ठीक है, सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी, सत्रह की पावर तीन, उनचास सौ तेरह नहीं होता क्या? कुछ और होता है, है? फिर क्या गड़बड़ हुई? पच्चीस का वर्ग छह सौ पच्चीस, ये पच्चीस का घन नहीं है, ये तो गलत हो गया। पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस नहीं है, गलत हो गया। ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस नहीं है, गलत हो गया, ये तो गलत ही है, बाकी तो है बेटा। क्या हुआ? बी होगा, बी <coughs> बी तब होता बेटा जब ये तैतीस सौ पिछहत्तर होता, जब ये तैतीस सौ पिछहत्तर होता मेरे भाई। अरे क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो? देखो जरा, तिरानवे सौ पिछहत्तर है, नाइन थ्री सेवन फाइव, ये नहीं होता मेरे भाई। और वो 25 का वर्ग बेटा तैतीस सौ पिछहत्तर तो 15 का होता है, 25 का तो 15,625 पर जाकर बैठेगा और ज्यादा बैठेगा फालतू में, है ना। 625 में और 25 की गुणा कर दोगे तो तब जाकर बैठेगा, नहीं है, गलत है, गलत गलत है, बिल्कुल गलत। पावर तीन है, लास्ट वाला पावर तीन में, ध्यान से देखो, ध्यान से। ये रहा आपके सामने, ये रहा आपके सामने। चार तेरह और पांच पर क्या लॉजिक लगेगा, चार पांच और तेरह पर क्या लॉजिक लगने वाला है भाई? ढूंढो जरा, ढूंढो, बड़ा ही आसान, बड़ा ही आसान। फर्स्ट वाले में चार दूनी आठ प्लस के पांच बराबर तेरह, बन गई बात। फर्स्ट वाले का दुगना तीन दूनी छह प्लस के छह बारह, लॉजिक क्या मिला? टू ए प्लस का C is equal to B, ये लॉजिक है, ये लॉजिक है भैया, two A plus C is equal to B, है ना। बिल्कुल चेक करो। तो सात सोलह और तीन पर लॉजिक लगाना है, तो मुझे करना क्या है, मुझे करना है फर्स्ट वाले का दुगना, सात दूनी चौदह, चौदह में तीन जोड़ूंगा तो सत्रह आना चाहिए, यहां सोलह लिखा हुआ है, गलत हो जाएगा। चार का दुगना, चार का दुगना आठ, आठ में तीन जोड़ूंगा तो ग्यारह हो जाएगा, गलत हो गया। पांच का दुगना, पांच का दुगना करूंगा, पांच दूनी दस, दस में सात जोड़ूंगा तो सत्रह बन गया, सत्रह बन गया। ऑप्शन नंबर सी राइट हो गया, ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट है भाई, गजब। अरे बिल्कुल ठीक सैजल, सैजल बेटा बिल्कुल शानदार। फर्स्ट वाले का दुगना कर दो और थर्ड वाले को जोड़ दो, जोड़ दो जी, जोड़ दो। रोकना भाई, ये कौन गुस्सा हो रहा है? सर जी आप मेरा नाम क्यों नहीं, फिर नहीं, मैं नहीं लूंगा, बिल्कुल नहीं लूंगा नाम तो बेटा, बिल्कुल नहीं, आज समय नहीं है इस चीज के लिए, आज समय नहीं है, फिर कभी, फिर कभी लूंगा बेटा नाम, ठीक है। चार पच्चीस और छह, आठ पच्चीस और तीन, देखो भाई जरा, देखो जरा, चेक करो, चेक करो स्पीड में, स्पीड में। ये सारे लॉजिक बेटा अलग अलग, हर क्वेश्चन पर अलग अलग लॉजिक आता है एग्जाम में, हर क्वेश्चन पर अलग अलग तरीके से, ठीक है ना। ध्यानपूर्वक देखो और बहुत मजा आने वाला है, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है आपको। हर एक चैप्टर अपने आप में इंपॉर्टेंट है, जो जो चैप्टर कराता जाऊंगा आपको बताता चलूंगा कि इस चैप्टर का वेटेज कितना है, एग्जाम में कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। कोडिंग डिकोडिंग का बताया तो दो से तीन तक की संभावना होगी, उसके बाद आपको एनालॉजी बताया तो एक से दो क्वेश्चन मिलने की पूरी पूरी संभावना, इसका एक क्वेश्चन मिलने की पूरी संभावना है ना। तो ये चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं वही चीज आपको बताऊंगा, गागर में सागर में वही चीज आपको मिलेंगी जिनसे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं एग्जाम में, समझ रहे हो।
चार चार गुणा छह, चार गुणा छह चौबीस प्लस का एक पच्चीस, फर्स्ट लास्ट की मल्टीप्लाई कर दो, आठ गुणा तीन प्लस का एक भैया चौबीस और एक पच्चीस, तो सात तिया इक्कीस, सात तिया इक्कीस प्लस का एक करूंगा तो बाईस बन जाएगा। तीन छिंग अट्ठारह और एक उन्नीस होना चाहिए था, गलत। बारह अट्ठे छियानवे और एक सत्तानवे होना चाहिए था, गलत। और ग्यारह इक्यासी की गुणा करोगे तो बहुत ही ज्यादा बन जाएगा, ये तो बिल्कुल ही गलत, ये तो बिल्कुल ही गलत। नेक्स्ट, नेक्स्ट पर आ जाओ, क्वेश्चन नंबर बयालीस। भाई ये शानदार क्वेश्चन है और ये अभी के एग्जाम का पूछा गया है। अब कहोगे जी इतना हार्ड तो हमारे में नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। एसएससी एक या दो क्वेश्चन तो ऐसा रखती है जिस पर स्टूडेंट बिल्कुल, है ना, ये जो दिमाग है ना वो स्पीड पकड़े, है ना, उसमें हिलोर पैदा हो, कहने का अर्थ है ये खुल जाए। एक दो क्वेश्चन तो ऐसी रखी देती है बेटा। बीस क्वेश्चन आएंगे तो ये मत समझना कि बीस के बीस हलवा ही आएंगे। मानता हूं जीडी में लेवल जो है वो वो आसान रहेगा reasoning का, मैं मान रहा हूं। और बेटा अब की बार ही उन्होंने सिलेबस पैटर्न चेंज किया है तो ज्यादा हार्ड तो देंगे भी नहीं, लेकिन ये मत समझना कि बीस के बीस ही ऐसे मिलेंगे। बेटा दो से तीन क्वेश्चन तो मैंने वही बताया कि ये दो से तीन क्वेश्चन आपको स्किप ही करने हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे तो मिलेंगे क्वेश्चन, या तो वो टाइम टेकिंग हो सकता है या वो इतना लॉजिकल हो सकता है कि उस पर लॉजिक आपको ना, मतलब फंसा कर दे, लॉजिक को एग्जामिनर फंसा कर दे। जैसा कि ये है, ये है, है तो आसान लेकिन है थोड़ा सा, है थोड़ा सा बेहतरीन क्वेश्चन। पॉइंट पॉइंट टू जीरो और फाइव ट्वेंटी फाइव, देखो क्या है, कुछ नहीं है, यहां पांच बटे पच्चीस कर दो, पांच बटे पच्चीस। लॉजिक क्या है? लॉजिक है सी बटे बी बराबर ए। लॉजिक तो आसान ही है, लॉजिक तो बच्चों वाला है। अरे तीसरे वाले में, सॉरी दूसरे वाले में पहले से भाग किया गया है, दूसरे वाले में, दूसरे वाले में तीसरे वाले से भाग कर रहा है। पांच में पच्चीस से भाग करोगे तो पांच एकम पांच और पांच पंजे पच्चीस, भाग करूंगा पांच एकम ना जाने की जीरो और पांच दूनी दस, ये बन गया, ये बन गया जी। तो ऐसा ही यहां पर बन रहा होगा, बारह बारियम एक सौ चवालीस होते हैं, एक बटे बारह का अर्थ क्या होता है, जीरो दशमलव जीरो आठ तीन, है ना, जीरो दशमलव जीरो आठ तीन, बिल्कुल सही। तो ऐसा ही छह छिंग छत्तीस होते हैं, छह का भाग करूंगा, छह का भाग एक बटे छह करूंगा तो क्या एक चार तीन बनेगा, ना जाने की जीरो और छह एकम छह, चार बचा छह छिंग छत्तीस और फिर छह छिंग छत्तीस ये आता चला जाएगा, एक छह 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 छह, ये तो नहीं बनेगा, फर्स्ट वाला तो नहीं बनने वाला। मैं चलूंगा इधर की तरफ, सोलह बटे दो सौ छप्पन यानी कि एक बटे सोलह आएगा क्योंकि ये इससे कट जाएगा। अब ना जाने की जीरो आएगी, फिर ना जाने की जीरो आएगी, सोलह छिक्के छियानवे आएगा, सोलह छिक्के छियानवे, है ना भाई, जीरो दशमलव लगाया जीरो बढ़ा ली, फिर ना जाने की जीरो आएगी, फिर सोलह छिक्के छियानवे आएगा चार, और चार के बाद सोलह ती अड़तालीस, ये बनने वाला है क्या? चेक करो, बी होगा, बी होगा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, बिल्कुल शानदार। और बाकी किसी में नहीं बन रहा। चार चौके सोलह करोगे, जीरो पॉइंट दो जीरो दो पाँच, ये चाल चालीस लिखा हुआ है, ये गलत हो जाएगा, गलत है। केवल और केवल, केवल और केवल बी वाला, बी वाला। A plus B plus three हो सकता था क्वेश्चन नंबर चालीस में। आपके अनुसार अगर है तो हो सकता है बेटा मेरे भाई, हो सकता है, हो सकता है, लेकिन पहचान भाई ये हैंग हो गया। चलो चालीस की बात कर रहे हो ना आप, चालीस की बात कर रहे हो आप, तो चालीस में भैया ये है ना, मैंने सही तो बताया, फर्स्ट वाले का दुगना करो, फर्स्ट वाले का दुगना करो और लास्ट वाले को जोड़ दो। लॉजिक तो मिल रहा है, लॉजिक तो मिल रहा है, तो क्या दिक्कत आई। अगला क्वेश्चन आपके सामने होगा भैया ये, ये सिंगल वाले जो पूछे जाते हैं, ये सिंगल वाले जो जो पूछे जाते हैं, पहले पूछती थी एसएससी, अब डबल वाले पूछ रही है, तो इसका भी एक क्वेश्चन ले लो। कभी सोचो गुरुजी आपने तो सारे ही डबल वाले करवाए थे, ये तो सिंगल वाला बताया नहीं। एक ही बात है बेटा, एक ही बात है, बस यहाँ लॉजिक ढूंढना है आपको। बारह तीस दो सौ चार पर कैसा लॉजिक बन सकता है, चेक करो, चेक करो फटाफट से। बारह तीस दो सौ चार, बताओ भाई, आया किसी का आंसर? आया किसी का आंसर? फटाफट से बताओ, फटाफट से बताएंगे सभी लोग। बेटा जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, आज कर दो, आज आपके पास मौका है छह मिलियन है ना शामिल होने का, ठीक है। तो जिन्होंने नहीं किया है वो फटाफट से भैया सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को, है ना। और और भैया जिन्होंने क्लास को लाइक ना किया तो वो आपकी मर्जी है, करो करो, ना करो मत करो, ठीक है, कर लो, चलो कर लो। बारह से तीस पर जाऊंगा, बारह दूनी चौबीस प्लस के छह, तीस छिक्के एक सौ अस्सी ज्यादा हो जाएगा, है ना, ज्यादा हो जाएगा। तो क्या क्या लॉजिक बनने वाला है? बारह के वर्ग पर जाऊं तो एक सौ चवालीस होता है, बारह का अगर मैं वर्ग कर दूं और एक सौ चवालीस में अगर मैं तीस का दुगना जोड़ दूं, तीस का दुगना होता है साठ, साठ तो दो सौ चार तो बनने वाला है। अर्थात फर्स्ट वाले का स्क्वायर और और सेकंड वाले का दुगना, दुगना, तब जाकर तीसरा वाला बन रहा है। फर्स्ट वाले का स्क्वायर कर दो और सेकंड वाले का दुगना जोड़ दो, आपस में दुगना जोड़ दो, कर दो, तो नौ का वर्ग इक्यासी होता है, बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस, इक्यासी में अगर मैं चौबीस जोड़ दूं तो क्या बात बनेगी? चार एक पांच, आठ और दो दस, नहीं, ग्यारह का वर्ग 121 होता है, पंद्रह पंद्रह दूनी तीस अगर मैं जोड़ दूं नहीं बात बनने वाली। चार का वर्ग सोलह होता है, बारह दूनी चौबीस अगर करूंगा तो ये भी ज्यादा हो जाएगा। पंद्रह का वर्ग 225 होता है और बीस का दुगना कितना होता है, चालीस। 225 और 40 को जोड़ूंगा तो दो सौ पैंसठ हो जाएगा। लॉजिक साइड में तुरंत की तुरंत लिख रहा हूं, फर्स्ट वाले का स्क्वायर और सेकंड वाले का दुगना। तो फर्स्ट वाले का स्क्वायर अगर मैं करता हूं पंद्रह की पावर दो आप करते हो और बीस का दुगना अगर आप उसमें जोड़ते हो तो ये तो 225 हो गया और ये बीस दूनी चालीस हो गया, दोनों को जोड़ोगे तो दो सौ पैंसठ आ रहा है जो आपका लिखा हुआ है, लिखा हुआ है। चलो जी, बहुत शानदार। गुरुजी स्क्रीन पर क्यों रेड हो रहा है, ऐसा है क्या? नहीं, ठीक तो है। नेक्स्ट, सोलह तीस छत्तीस, सोलह तीस छत्तीस चेक करेंगे सभी लोग, यहां पर क्या बात बनने वाली है, यहां पर क्या बात बनने वाली है। चेक करो, चेक करो। गुरुजी मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, ठीक है तो बेटा मजा लेते रहो और पढ़ते रहो, मजा लेते रहो, पढ़ते रहो। सोलह तीस और छत्तीस, क्या लॉजिक है? ये अच्छा लॉजिक है, ये भी अच्छा लॉजिक है, पूछा गया लॉजिक। फर्स्ट वाले का अंडर रूट और सेकंड वाले का अंडर रूट, ये चार का होता है, ये छह का होता है। चार और छह कितने होते हैं, दस, दस में तीन की गुणा कर दी तो भैया तीस बन गया, तीस बन गया, तीस बन गया। ऐसा ही काम आप कर दो। ये किसी का वर्ग नहीं होता, ये किसी का वर्ग नहीं होता, ये किसी का वर्ग नहीं होता, गलत। यहां वर्गमूल निकाल सकता हूं तीन और यहां पर वर्गमूल निकाल सकता हूं पांच, दोनों को जोड़ूंगा तीन प्लस के पांच आठ, और आठ में तीन की गुणा करूंगा तो चौबीस, चौबीस बन जाएगा option number D. Option number D हमारा बिल्कुल राइट होने वाला है, एकदम शानदार। कोई दिक्कत किसी को, कोई परेशानी हो तो बता सकते हैं। क्लियर है बिल्कुल। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला अगला बेटा टॉपिक बहुत ही शानदार है आपके सामने। चैप्टर का नाम है सीरीज, श्रृंखला। मोस्ट इंपोर्टेंट, एक से दो क्वेश्चन मिलने की पूरी पूरी संभावना, एक से दो क्वेश्चन मिलने की पूरी पूरी संभावना। अब बात आती है वक्त से लड़कर खुद की तस्वीर बदल दो, वक्त से लड़कर खुद की तस्वीर बदल दो, परिश्रम इतना करो कि तकदीर बदल दो। समझ रहे हो? वक्त से लड़कर खुद की तस्वीर बदल दो मेरे भाई, और परिश्रम मेहनत इतनी करनी है कि अपनी तकदीर बदल देनी है। यही आपका, यही आपका मोटो होना चाहिए कि इस बार, इस बार जीडी में सिलेक्शन लेना है, लेना है और लेना ही है। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन सीरीज का आपके सामने है, सभी लोग देखेंगे इसका सही जवाब क्या होगा।
तीन सौ बयासी, तीन सौ बाईस, दो सौ बहत्तर, दो सौ बत्तीस और दो सौ दो आपको दिया गया है। आप लोग फटाफट से चेक करेंगे कि क्या आंसर होने वाला है, क्या आंसर होने वाला है। चेक करो, चेक करो बेटा, देखो जरा तीन सौ बयासी बेटा, तीन सौ बयासी से तीन सौ बाईस की तरफ जाओगे, क्या डिफरेंस हो रहा है, बढ़ रहा है, घट रहा है, जुड़ रहा है, क्या हो रहा है, यही तो चेक करना है। तीन सौ बयासी से तीन सौ बाईस की तरफ गया तो आपने देखा यहां तो साठ माइनस हो गए, साठ, फिर यहां से यहां तक चलोगे बारह में से सात गया पांच, अर्थात यहां पचास माइनस हो गए। फिर यहां सात में से तीन गया चार, यहां चालीस माइनस हो गए। फिर यहां पर आऊंगा तो यहां तीस माइनस हो रहे हैं। तो अब आप क्या करोगे, साठ पचास चालीस। एक बात ध्यान रखना, एसएससी ज्यादातर यहां टेबल पर आधारित क्वेश्चन बहुत पूछती है बेटा। टेबल जैसे कि बारह का टेबल आपको दे दिया जाए, चौबीस चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस तीन बहत्तर, चौबीस चौके छियानवे, इस प्रकार से आपको मिल जाए, है ना। ग्यारह के टेबल पर क्वेश्चन, डिफरेंस जो है वो टेबल पर आधारित मिलते हैं ज्यादातर, ज्यादातर एग्जाम में। तो दो सौ बीस यहां आप देखोगे तो यहां कितना बीस, तो ये दस का ही तो पहाड़ा चल रहा है। दस छिक्के साठ, दस पंजे पचास, दस चौके चालीस, दस तिया तीस, दस दूनी बीस, तो ये दस का टेबल चल रहा है। यानी कि सेम डिफरेंस पर, सेम डिफरेंस पर दो सौ दो में से बीस को माइनस कर दोगे कितना होगा, दो सौ दो में से बीस को घटा दो, यहां दो बचा और एक सौ बयासी, option number A, option number A कितने लोगों का, ऑप्शन नंबर ए एक दो एकदम शानदार है बेटा। गुरुदेव छह मिलियन की दावत कब दोगे? चालीस हजार करवा दो जब दूंगा, चलो दावत जाओ, याद करोगे बेटा, चालीस हजार करवा दो अभी, है ना। मैं तो मानकर आया था कि चालीस हजार प्लस लेकर आऊंगा बच्चों को, और मैं बोल के भी आया, और चालीस हजार प्लस ना किए ना तुमने तो फिर दावत किस बात की, दावत किस बात की। जल्दी से जोर लगा दो, जोर लगा दो बेटा। तेरह सौ इकतीस, इक्कीस सौ सत्तानवे, क्वेश्चन मार्क अड़सठ सौ, अड़सठ सौ उनसठ। चेक करो भाई, चेक करो फटाफट से, चेक करो, चेक करो फटाफट से। देखो ये परफेक्ट क्यूब वाला क्वेश्चन भी पूछा जाता है। जैसे कि मैं बात करूं ये ग्यारह की पावर तीन है, यहां चेक करोगे ये तेरह की पावर तीन है, ग्यारह दो तेरह दिमाग में आएगा पंद्रह की पावर तीन, पर ये कितने का है, ये तो, ये तो सत्रह का नहीं है, ये तो, ये तो उन्नीस की पावर तीन है भाई। ग्यारह दो तेरह दो पंद्रह दो सत्रह होना चाहिए था, इसका अर्थ है पंद्रह वाला वैसे भी ऑप्शन में दिया है, ज्यादातर स्टूडेंट इसको टिक करके भागेंगे एकदम। और देखो, देख दो, देख लो फटाफट से, दे दिया आंसर तैतीस सौ पिछहत्तर बहुत से स्टूडेंटों ने। मैं कह रहा हूं आप जल्दबाजी मत दिखाओ बेटा, इतनी भी मत दिखाओ कि क्वेश्चन को गलत कर दो। अरे आगे की सीरीज भी चेक करनी होती है, आगे की, आगे की सीरीज भी। ये 19 का है तो 11, 13 और 17 प्राइम नंबर, प्राइम नंबर भी कोई चीज होवे है, ये भी तो होता है कुछ जिसको बोलते हैं हिंदी में अभाज्य संख्याएं। क्या? अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या भैया 11, 13, 17, 17 की पावर 3 करना पड़ेगा। 17 की पावर 3 तो 3375 हो गया गलत, 3375 गलत हो गया। 4096 भैया ये भी गलत, 16 का होता है। 5832 ये भी गलत हो गया। 4913 option number D, option number D बिल्कुल सही जवाब। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को हो तो बता दो यहां तक, है ना। मजा आ गया होगा इस क्वेश्चन में, अच्छा क्वेश्चन है, शानदार। नेक्स्ट ढूंढो लॉजिक, आप ढूंढो। पंद्रह सेकंड, पंद्रह सेकंड आपके लिए, उसके बाद मैं चेक करो फटाफट से, चेक करो। ये टाइप कब समाप्त होगा? अरे कौन सी टाइप की बात कर रहा है भैया, अभी तो शुरुआत है, अभी तो शुरुआत है, अभी कहां से, अभी कहां से। चलो चेक करो जल्दी से आंसर क्या है। चलो जल्दी से, जल्दी से आंसर चाहिए मुझे, जल्दी से आंसर चाहिए, बहुत तेजी के साथ, बहुत तेजी के साथ आंसर आना चाहिए भैया। चेक करो, चेक करो फटाफट से क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा। दो से चार पर जाना, चार से दस पर जाना, फिर अट्ठाईस पर जाना, फिर यहां, फिर यहां। तो दो दूनी चार होते हैं, लेकिन चार दूनी आठ यहां गलत लिखा हुआ है, तो मैं कर सकता हूं दो तिया छह माइनस के दो, चार तिया बारह माइनस के दो, यहां भी दस तिया तीस माइनस के दो, तो अट्ठाईस तिया चौरासी माइनस के दो कितना हो जाएगा, बयासी हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? भाई तीन की गुणा करके माइनस दो कर रहा है, तीन की गुणा करके, और फिर यहां आपका बयासी आंसर आया, तो तीन दूनी छह, तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है। तो दो सौ छियालीस में से दो घटाओगे दो सौ चवालीस, बिल्कुल ठीक ठाक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पर आ जाओ, नेक्स्ट पर। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखने में बहुत ही आसान है, करने में उससे भी ज्यादा आसान है, तो फिर चेक करना जरा, चेक करना, देखो फटाफट से। अरे वाह गजब, अति सुंदर, अति सुंदर।
111, 111 से जाओगे 222 की तरफ, 22, 222 की तरफ दुगना हो रहा है, 222 का दुगना दो चार सौ चवालीस हो गया, तो यहां भी यही कर दो ना, 444 का दुगना ही तो करना है। 888, 888 का दुगना करोगे तो 1776 का दुगना करोगे पैंतीस सौ बावन, option number A. Next, next पर आ जाओ, क्वेश्चन नंबर उनचास। चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार। चेक करो 11, 35, 107, 323 पर क्या लॉजिक बनने वाला है। तो यहां बेटा शुरुआत में नंबर पूछा है तो आप बाद में लॉजिक लगाओ, पहले तो 11 से 35 पर जाओगे, 11 तिया 33 प्लस के 2 35, और 35 तिया 105 प्लस के 2 107, और 107 तिया दो, तीन सौ इक्कीस, तीन सौ इक्कीस में प्लस के 2 करूंगा तो 323, गुणा तीन गुणा तीन प्लस के 2, तो यहां भी यही तो करना था। तो तीन तिया नौ प्लस के दो ग्यारह, तीन गुणा तीन, तीन तिया नौ, अगर मैं यहां पर तीन रखूं तब हमारा आंसर आएगा तीन तिया नौ और दो ग्यारह। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने है, फटाफट से चेक करेंगे सभी लोग। चलो भाई बहुत शानदार, बहुत शानदार। अगला क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन मार्क ही नहीं लगा कर दिया, क्वेश्चन मार्क लास्ट में है तो फिर यहां होगा। चेक करना भाई, चेक करना फटाफट से। 160 से 183, फिर 213, फिर 252, फिर 303 और आगे क्या, आगे क्या, फटाफट से चेक करो भाई, चेक करो जल्दी से क्या आंसर होगा। 160 से 183 की तरफ जाओ, कितना प्लस हो रहा है, साफ साफ नजर आ रहा है, 23 प्लस हो रहा है, है ना, 23 प्लस हो रहा है ना। आगे की तरफ भागोगे 183 से 213 पर जीरो, यहां 30 प्लस हो गया। आगे चलूंगा, 12 में से 3 गया 9, 4 में से 1 गया 3, 39 प्लस हो गया। तो यहां भी चेक करो जरा, 3 में से 2 गया 1, 10 में से 5 गया 5। ये कैसा लॉजिक है, 23 से 30 पर गए 7, डबल डिफरेंस के साथ लॉजिक मिलेगा। 30 और 9 उनतालीस, उनतालीस और 9 और 2 11 12, सात दो नौ, नौ और तीन बारह, सात दो नौ, नौ और तीन बारह, बारह और चार कितना होगा? सोलह, बारह और चार सोलह। चलो जी सोलह यहां पर क्या करना पड़ेगा भैया, सोलह को यहां पर इसमें जोड़ दो, इक्यावन में सोलह जोड़ोगे कितना हो जाएगा? सड़सठ, सड़सठ हो जाएगा सड़सठ। अब सड़सठ किसमें जोड़ना है फिर आपको, सड़सठ किसमें जोड़ना है? तीन सौ तीन में। तीन सौ तीन में आप सिक्सटी सेवन को यहां ऐड करोगे, थ्री सेवेंटी, तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर लग गई भैया धारा तीन सौ सत्तर। ठीक है, option number, option number C है, क्लियर। बहुत शानदार बेटा, बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन जवाब। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ फटाफट से। सत्ताईस उनतीस, दो क्वेश्चन मार्क है लेकिन आंसर तो एक में दिया है, तो यहां एक ही होगा भाई। इसको मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, यहां एक ही होगा, है ना, एक ही होगा, दो नहीं होंगे, केवल एक होगा, केवल और केवल एक क्वेश्चन मार्क। ठीक, चलो जी करके देखो जरा, करके देखो क्या आप इसका आंसर निकाल पाओगे। चेक करो भाई, चेक करो फटाफट से। अनीश ऑफिशियल, अरे वाह, सौ रुपए भेजे हैं इसने चीज खाने को, है चाय पीने को। चलो ठीक है, सत्ताईस उनतीस आगे क्या, एक सौ बयासी से सात सौ तीस। भाई पहले यहां से तो आपने देखा दो का ही अंतर है, लेकिन यहां तो एक सौ बयासी से सात सौ तीस पर जाना, ये तो बहुत ज्यादा हो गया, ये तो बहुत ही ज्यादा हो गया। तो फिर क्या करोगे, निश्चित रूप से गुणा वाला लॉजिक लग रहा होगा, उसी की पहचान कर लो। एक सौ बयासी में कितने की गुणा करूं कि मैं सात सौ तीस के पास पहुंच जाऊं, कितने की गुणा करनी पड़ेगी, ये कोशिश करो। एक सौ बयासी अट्ठारह पंजे नब्बे ज्यादा हो जाएगा, अट्ठारह चौक बहत्तर लगभग लगभग पहुंच जाऊंगा। चार दूनी आठ और चार दूनी आठ, चार अट्ठे बत्तीस और चार एकम चार और तीन सात। भैया गुणा चार, गुणा चार प्लस के दो बन रहा है। क्या इधर भी ऐसा ही है? क्या इधर भी ऐसा ही है? अगर मैं इधर पांच की गुणा करूं, पांच जीरो जीरो, पांच तिया पंद्रह, पांच सत्ते पैंतीस और एक छत्तीस, छत्तीस सौ पचास बनेगा। छत्तीस सौ पचास में दो जुड़ रहा है, इधर चार की गुणा दो जोड़ा, इधर पांच की गुणा दो जोड़ा। तो शुरुआत में क्या है फिर, शुरुआत में क्या है, एक की गुणा है, सत्ताईस एकम सत्ताईस प्लस के दो। तो यहां आप क्या करोगे, दो की गुणा प्लस के दो, फिर फिर तीन की गुणा, तीन की गुणा प्लस के दो। ये वाली सीरीज जारी है, यही वाली तो सीरीज जारी है, यही वाली तो सीरीज जारी है। तो उनतीस दूनी अट्ठावन, अट्ठावन और दो कितना हो जाएगा, साठ। साठ हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट है, एकदम शानदार।
तीन की गुणा, चार की गुणा, पांच की गुणा, यहां शुरुआत में एक की है, फिर दो की है, फिर तीन चार पांच गुणा करता जा रहा है और फिर प्लस दो अपनी तरफ से। नेक्स्ट नेक्स्ट देखो जरा, इक्यावन सौ तीन, सत्रह सौ एक, पांच सौ सड़सठ क्वेश्चन मार्क, तिरसठ और इक्कीस, ढूंढो जरा। ये देखो जरा, इक्यावन सौ तीन, इक्यावन सौ तीन से सत्रह सौ एक पर जाना है। कैसे जाओगे मेरे भाई, कैसे जाओगे? लगभग लगभग तीन से ही भाग हो रहा है पूरा पूरा, है ना। इक्यावन सौ तीन में सत्रह सौ एक पर जाने के लिए आपको तीन से भाग करना पड़ेगा, तभी जा सकते हैं। और सत्रह सौ एक से जाओगे पांच सौ सड़सठ की तरफ, तो यहां कितने का भाग हो रहा है? यहां भी आपका तीन पंजे पंद्रह और तीन छिंग अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, यहां भी तीन का ही भाग है, तो यहां पर भी निश्चित रूप से तीन का भाग होगा। तीन का भाग कर दो, तीन का भाग करोगे तीन एकम तीन और तीन छब्बीस बचा, छब्बीस पर कैसे जाओगे? तीन अट्ठे चौबीस और तीन नाम सत्ताईस, एक सौ नवासी, एक सौ नवासी, पांच सौ सड़सठ में तीन से भाग करोगे तो बिल्कुल बिल्कुल आपका आंसर आएगा एक सौ नवासी, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, हाँ यहां से आता है अल्फाबेट सीरीज। अल्फाबेट सीरीज से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन, दो तो नहीं, मुश्किल से एक ही मिलेगा अगर मिला तो, दूसरा तो देखने को मिलेगा नहीं। अगर एक मिला तो फिर उधर एक सीरीज का कम हो जाएगा, नंबर सीरीज का। नंबर सीरीज के दो की संभावना रहेगी, अगर दो नहीं आए एक आया तो फिर एक इसका देखने को मिल सकता है, एक इसका देखने को आपको मिल सकता है भाई। चेक करो तो आंसर क्या है। चलो ये अच्छे से कर लोगे आप, इसमें कुछ नहीं है, प्लस माइनस प्लस माइनस यही लॉजिक है। एन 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 तो एन तो आएगा ही आएगा शुरुआत में, इसका काम खत्म करो। एम के बाद तेरह प्लस के चार सत्रह, सत्रह प्लस के चार इक्कीस, इक्कीस और चार पच्चीस, और पच्चीस और चार करोगे उनतीस, उनतीस पर क्या हो जाएगा भैया? उनतीस पर हो जाएगा आपका सी। सी वाले ऑप्शन को पकड़ लो, एन सी वाला ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, मैं जाऊंगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। पूरा क्यों करूं, पूरा क्यों करूं भैया, जब आंसर ही मिल गया, बाकी मैं तो सी आई नहीं रहा, तो ऐसे टाइम भी बचा लेना थोड़ा सा, ठीक है। ये रहा आपका ऑप्शन नंबर बी, बहुत शानदार। बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन जवाब देंगे आप सभी लोग, दस सेकंड, दस सेकंड के अंदर अंदर माइंड में ही सॉल्व करो और आंसर बताओ।
A B C D B D F D C F I D question mark E J O D. आया आंसर? ओ भाई, ओ भाई शानदार, अरे मजा ही आ गया, मजा ही आ गया बिल्कुल। ए बी सी और डी आएगा निश्चित रूप से, डी वाले तो सारे ही हैं। बी दो पर, डी चार पर, दो और दो चार और दो छह, छह और दो आठ पर एच आएगा। अरे भैया एच वाले भी सभी हैं तो ये गलत हो जाएगा। सी तीन पर, तीन और तीन छह और तीन नौ, नौ और तीन बारह पर एल आएगा। डी एच ई गलत, डी एच डी गलत, option number B right. D H L D, D H L D, option number, option number B एकदम राइट है। नेक्स्ट, हाँ क्लासिफिकेशन, चैप्टर का नाम है बेटा क्लासिफिकेशन, अर्थात वर्गीकरण। वर्गीकरण, odd one out, odd one out आपको ढूंढ कर निकालना है। चार ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं, ऑड वन आउट, चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे और चार ऑप्शन में से तीन किसी प्रकार से समान होंगे, एक अलग होगा। और ये भी आपका तीन तरीके से आता है, तीन तरीके से। ज्यादातर एग्जाम में इसकी टाइप आती है लेटर वाली, मैक्सिमम ज्यादातर। तो तीन तरीके से होता है, तीनों तरीके की टाइप मैं आपको बताने जा रहा हूं। फटाफट से हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में क्या चीज होती है। असंगत शब्द का चयन करो, असंगत शब्द का चयन करो, चूज द ऑड वर्ड, यानी कि जो अलग है सबसे। मुंह, आंख, फेफड़ा, नाक, ये है हमारे शरीर के अंग। शरीर के अंगों पर क्वेश्चन है, शरीर के अंगों पर क्वेश्चन है और इसमें आपको बताना है कौन सा अलग होने वाला है, कौन सा अलग होने वाला है भाई। फटाफट से देखो, मुंह, आंख, फेफड़ा और नाक, कौन सा सबसे अलग है? आ गया आंसर। अरे वाह, ये तो पांच सेकंड का क्वेश्चन होता है बस। ये समझ लो जीएस से भी हल्का है ये वाला टॉपिक। जितना जीएस के क्वेश्चन को पढ़ते हो ना या हिंदी का क्वेश्चन कर रहे हो, उससे बहुत ही ना के बराबर समय है ना, बहुत कम। मुंह, मुंह होता है हमारा बाह्य अंग, आंख बाह्य होती है, नाक, ये तीन हमारे जो होते हैं वो बाह्य अंग कहलाए जाते हैं। बाह्य अंग हम इनको कह सकते हैं, बाह्य अंग है ना। और जो लंग्स हैं, फेफड़े, ये आंतरिक अंग के अंतर्गत आता है। आंतरिक, आंतरिक अंग शरीर के अंदर, इनर, इनर पार्ट है भैया ये। चलो जी बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, पांडिचेरी, महाराष्ट्र, लक्षद्वीप, जम्मू कश्मीर। चेक करो भाई। रुपेंद्र प्रताप सिंह क्या कह रहे हैं, दिखाइए भाई जरा।
गुरुजी दस दिनों में हो सकता है तैयारी, दस दिन में तैयारी है बेटा, ऐसे तो फिर तो वही कर सकता है रोबोट वाला काम, ऐसे करके, ठीक है। रोबोट देखी है, उसमें ऐसे करो ऐसे करो, काम खत्म, काम खत्म। कौन आए तो बोल देना क्लास चल रही। चलो, पांडिचेरी, महाराष्ट्र, लक्षद्वीप, जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो पांडिचेरी की बात की जाए बेटा यूनियन टेरिटरीज है, महाराष्ट्र आपका बेटा स्टेट है, state, Lakshadweep union territories, Jammu Kashmir union territories बन चुका है, आप जानते ही हो, ठीक है। तो ये तीन आपके यूटी हैं, यूटी, ठीक है। ये आपका स्टेट है, स्टेट, ऑप्शन नंबर बी। क्या आप लोगों ने बी ऑप्शन दिया? बी ऑप्शन दिया, बहुत शानदार, बहुत ही शानदार, मजा ही आ गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट, कुछ डेली यूज में होने वाले शब्द, डेली यूज में होने वाले शब्द, नम्रता, शालीनता, सादगी, घमंड। मर जाऊं तेरी सादगी पर, हैं? सादगी क्या चीज होवे है? सादगी क्या चीज होवे है? शालीनता क्या चीज होती है? नम्रता क्या चीज होती है, है ना? बताओ, बताओ फटाफट से। घमंड, ईगो, ओ भाई घमंड आ गया, ईगो आ गया। कार्तिक भैया लव यू भैया, लव यू, बहुत ढेर सारा लव यू। नम्रता हो गया बेटा किसी के प्रति बहुत कोमल, नम्र व्यवहार रखना, है ना। शालीनता, बिल्कुल आदमी शालीन है, बहुत तमीजदार इंसान है। सादगी हो गया, ओ भाई बहुत ही अच्छी, अच्छे व्यवहार वाला इंसान है। तो ये तीनों क्या है, एक दूसरे के सिनोनिम्स है, समानार्थी। लेकिन घमंड क्या है, इनका जस्ट अपोजिट हो गया, जस्ट अपोजिट घमंड, option number D, option number D. Next, अगला क्वेश्चन आपके सामने, अगला क्वेश्चन आपके सामने हम लोग देखेंगे इसको, है ना। ज्यादा नहीं, चार ऑप्शन को पढ़ने में जितना समय लग रहा है ना उतना ही सॉल्व करने में, क्योंकि लॉजिक इसमें खास कुछ होता नहीं है बेटा, चेक कर लो बस। शतरंज, शतरंज, टेबल टेनिस, बिलियर्ड्स और गोल्फ। शतरंज कैसा होता है? शतरंज होता है इनडोर गेम्स, जिसको चार दीवारी में बैठकर खेल सकते हैं। टेबल टेनिस, टेबल टेनिस भी इंडोर के अंतर्गत आता है। बिलियर्ड्स की बात की जाए तो बेटा बिलियर्ड्स भी आपका इंडोर। और गोल्फ जो होता है, है ना, जिसमें एक स्टिक से बॉल को ऐसे हुक करके मारा जाता है ना, तो वो होता है गोल्फ। गोल्फ भैया आउटडोर में गया, आउटडोर में, इसका तो ग्राउंड भी बहुत बड़ा होता है। ये लो भैया option number D, option number D. Next.
चना, जौ, गेहूं और मूंग, यहां क्या आंसर होगा? चना, चना जानते हो बेटा, है ना, खाते हो चने की सब्जी वगैरह जो भी है, और वैसे भी भिगोकर चने खाते हो, अगर रेस वेस तक की तैयारी कर रहे हो, दौड़ पौड़ लगा रहे हो। जौ, बारले, गेहूं, गेहूं क्या चीज होती है? और भैया मूंग, मूंग क्या होवे? मूंग की दाल होवे, मूंग की दाल होवे। तीन किस्म आ गए, तीन आ गए आपके अनाज में, अनाज, अनाज। और गेहूं सॉरी मूंग जो है वो किस में चला गया? दाल, दाल होती है दाल। तो भैया option number option number D होगा आंसर, ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही शानदार मेरे भाई, बहुत ही शानदार। नेक्स्ट, नेक्स्ट को चेक करो, बीमारियों के ऊपर, बीमारियों के ऊपर भी आ सकता है क्वेश्चन, चेक करो। सूखा रोग, रतौंधी, इन्फ्लुएंजा, स्कर्वी। सूखा रोग होता है आपका विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग। रतौंधी होता है भैया ए की कमी से होने वाला रोग। इन्फ्लुएंजा वायरस और स्कर्वी होता है विटामिन सी। तो ये तीन तो विटामिन की कमी से होने वाले रोग हो गए, विटामिन की कमी से होने वाले रोग, है ना। इन्फ्लुएंजा क्या होगा? इन्फ्लुएंजा आपका अलग होगा, अलग। Option number C, option number C. चलो, चने की दाल होती है, लेकिन चने को बेटा अनाज में रखा गया है ना, चने को किस में रखा गया? अनाज में, ठीक है। अनाज में हम उन फसलों को ज्यादातर रखते हैं जिनका हम आटा बनाकर, उनकी रोटियां बनाकर खा सकते हैं। मूंग की दाल की रोटी पीस कर आटा बनाकर खाइए, खाने को तो खा सको बेटा, कोई दिक्कत भी ना, ठीक है। पर वो वो बेटा तीनों अनाज में है, और जो वो है वो आपकी दाल है, मूंग। नेक्स्ट, आदमी, आदमी भैया गैराज कैसे रिलेटेड है गैराज से? विषम पूछ रहा है तो ये तो इससे रिलेटेड ही नहीं है। सुअर, सुअर सुकरशाला में रहता है, बिल्कुल रहता है, इसके घर का नाम है, इसके घर का नाम। घोड़ा अस्तबल में रहता है, इसके घर का नाम है भैया, घर हो गया। गाय, गाय छप्पर में रहती है भैया, इसके घर का नाम है। सुअर सुकरशाला में, घोड़ा अस्तबल में, गाय छप्पर, और भैया आदमी तो घर में रहवे है, गैराज में थोड़ी ना रहे, गैराज में तो गाड़ियां रहती हैं, गाड़ियां, ठीक है। खैराज, खैराज नहीं है वो गैराज है, गैराज। आदमी तो घर में रहता है ना। नेक्स्ट चेक करेंगे सभी लोग, अगला क्वेश्चन आपके सामने।
चेक करो, नेट, नेट का संबंध दिया है बैडमिंटन के साथ। क्या बैडमिंटन और नेट में कोई रिलेशन है? अरे जो नेट लगा होता है जब बैडमिंटन खेलते हैं तो बीच में है ना, बीच में लगे होते हैं ना ये पोल सा गड़ गाड़ कर, और ये भैया नेट सा ऐसे लगा दिया जाता है, है ना, इसके आर पार खेलते हैं ऐसे करके। तो नेट जो है वो बैडमिंटन से रिलेटेड है, ये इससे रिलेटेड है। दस्ताने, दस्ताने पहन के मुक्केबाजी होती है, ढिशुम ढिशुम ऐसे करके, है ना, तो देखा होगा दस्ताने पहन के मुक्केबाजी, तो ये इससे रिलेटेड है, इस गेम से रिलेटेड, इस गेम से रिलेटेड। खिलाड़ी, शतरंज, गेंद, क्रिकेट, क्रिकेट में गेंद होती है, मुक्केबाजी में दस्ताने होते हैं, बैडमिंटन में नेट इंपोर्टेंट होता है, और शतरंज में खिलाड़ी, अरे खिलाड़ी तो हर किसी में ही होवे, बिगर खिलाड़ी के खेल क्या, बिगर खिलाड़ी के खेल क्या। अरे शतरंज में बेटा चेस बोर्ड होता है, प्यादे वगैरह जो होते हैं, जो आपके गुटके वगैरह जो होते हैं रखे जाते हैं, है ना, घोड़े, हाथी, है ना, राजा महाराजा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर अलग होगा, बिल्कुल अलग। नेक्स्ट को देखो जरा, नेक्स्ट क्या कहना चाह रहा है। यहां से ये वाली टाइप ज्यादा पूछी जाती है एग्जाम में, ये वाली, है ना, लेटर वाली, लेटर वाली टाइप ज्यादा देखने को मिलती है एग्जाम में, आपको बता दूं। B N P G I R L M Y T A U, बेटा इसकी पहचान करो, इसमें कौन सा आपका आंसर हो सकता है, कौन सा आपका आंसर हो सकता है। बी एन पी चेक करो कैसे बात बनेगी। अगर मैं बी की बात करूं, बी दो पर होता है, एन भैया चौदह पर होता है, और इधर पी लिखा हुआ है सोलह पर, तो तुरंत दिमाग में आएगा, क्या आएगा बताना जरा, क्या आएगा बताओ जरा। सर जी मैं डमरू चाय वाला आपको प्रणाम करता हूं, प्रणाम मेरे भाई प्रणाम। सर आपकी स्माइल बहुत कातिलाना है, ओए होए क्या कह दी भाई, हैं, अब कैसे करूं बेटा, अब कैसे करूं बताओ। जी जी सात पर है, आई नौ पर है और आर अट्ठारह पर है, एल बारह पर है, एम तेरह पर है, वाई पच्चीस पर है। चलो टी बीस पर, ए एक पर, सामने इक्कीस लिखा हुआ है, तो दोनों को जोड़ के ही तो लिख रहा है, चौदह और दो सोलह, बारह और तेरह पच्चीस, बीस और एक इक्कीस, तो नौ और सात तो सोलह होते हैं, सत अट्ठारह नहीं होते। नौ और सात कितना होता है भैया, यहां सोलह होना चाहिए था, अट्ठारह तो गलत है। इक्यासी परसेंट लोगों का आपका बिल्कुल सही जवाब option number B, option number B. Next check करो, बेटा ये लेटर वाली, लेटर वाली मैक्सिमम पूछी जाती है एग्जाम में, आने को तो कोई सी भी टाइप आ सकती है, लेकिन ज्यादातर संभावना इस वाली की है। तो और ये आसान भी होती है, बहुत ही आसान होती है। चेक करो, डी डब्ल्यू एच एस, दूध वाले भैया, दूध वाले भैया, है ना, हाई स्कूल, हाई स्कूल आपको याद कराए होंगे, दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड, है ना, सब कुछ छोड़ छाड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड, है ना। गाना तो मुझे तो याद ही नहीं है। चलो, high school, B Y by, B Y, एक दूसरे के अपोजिट, दूध वाला भैया। चिल्ड्रंस खाते हैं क्रैक्स, भाई गड़बड़ कर दीजिए गड़बड़, ठीक है। इवनिंग वंदना, जंगल क्वीन या जेब कतरा करके याद किया होगा, तो option number C, option number C हमारा आंसर होगा। बिल्कुल अलग, बिल्कुल अलग। गुरुजी उसमें हाँ बेटा वो जो रबी फसल आप वो लगा सकते थे, गेहूं हो गया, जौ हो गया, चना हो गया, तीनों की तीनों जो है ना वो वो गेहूं के टाइम पर बोई जाने वाली फसल, तीनों की तीनों। और बेटा दाल आपकी मूंग की दाल अलग फसल है, वो भी लॉजिक है, वो भी लॉजिक है, बिल्कुल शानदार। चलो जी बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बता दिया मैंने, ठीक है। ये नेक्स्ट, चलो भाई फटाफट से आंसर बताओ। भैया आपसे पहली नजर में प्यार हो गया, बेटा मुझको भी आपसे प्यार हो गया, आ जाओ जल्दी से, ठीक है। चलो C A P P E T T I W, ठीक है। हैप्पी बर्थडे सर, बेटा मेरा जन्मदिन थोड़ी ना है, मेरा जन्मदिन थोड़ी ना है। C A P P E T T I W R F D, vowel vowel vowel, बीच में वॉविल है और यहां कोई भी वॉविल नहीं है, कोई भी वॉविल नहीं है। तीन तीन शब्दों में, तीन वर्ड्स में आपका क्या था, बीच में वॉविल लिखा हुआ था, यहां तो एक भी वॉविल नहीं है। वॉविल कॉन्सोनेंट पर भी आ सकता है, वॉविल कॉन्सोनेंट पर भी आ सकता है, तो डी ऑप्शन आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर छियासठ, नंबर वाले अभी वर्तमान समय में, अभी वर्तमान में ये टाइप पूछी गई है बेटा, और मुझे उम्मीद है थोड़ी सी इस टाइप के आने की, थोड़ी सी उम्मीद है, ऐसा नहीं कि पूरी उम्मीद है कि आएगा ही आएगा। यहां तीन तीन नंबरों का सेट देकर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि यहां पर कौन सा अलग है, और आसानी है, जितने भी क्वेश्चन पूछे ना वो सारे ही आसान पूछे, एक सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपसे नहीं बनेगा। आपके एग्जाम में अगर आया तो बिल्कुल सही करके आओगे, बिल्कुल सही करके आओगे। चलो जी, पांच से पच्चीस, एक सौ पच्चीस है तो पांच की पावर तीन ही तो है ये, परफेक्ट क्यूब। चार की पावर तीन भैया साइड में लिख दो, पांच की पावर तीन एक सौ पच्चीस, चार की पावर तीन चौसठ, छह की पावर तीन दो सौ सोलह और सात की पावर तीन कितना होता है, कितना होता है? पढ़ते पढ़ते ही आंसर आ गया, नहीं आया? बताओ जरा। अगर पढ़ते पढ़ते ही आंसर आ रहा है क्वेश्चन का तो क्या क्या जरूरत पड़ी कुछ अलग से करने की? मिल गया। Perfect cube, perfect cube, perfect cube, यहां परफेक्ट क्यूब नहीं लिखा हुआ तो यही क्या होगा, हमारा आंसर होगा, यही हमारा आंसर है। चलो बहुत शानदार, बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन, संख्याओं के विषम समूह का चयन करो। सिंगल भी दे सकता है, डबल पर भी दे सकता है, ट्रिपल है ना, तीन संख्याओं का जोड़ा भी दे सकता है। S S Goswami Guruji I love you का रिप्लाई दे दो, नहीं तो आज से दुश्मनी हो जाएगी। ओ भाई लव यू भैया, लव यू, बहुत ढेर सारा लव यू, ठीक है। Select the odd set of numbers, यहां आपको बताना है यहां कौन सा नंबर अलग है, है ना, सेट तो है नहीं, ऑड नंबर बताना है बस। उनसठ, तिरानवे, तिरासी, इक्यानवे, मिल गया क्या लॉजिक मुझे बताओ। मोनू राठौड़ 83 दे रहे हो, निशा भारती 83, किस वजह से बेटा, किस वजह से, कोई खास वजह आपके सामने आपने जो ऐसा आंसर दिया है ना? ओ भैया उनसठ, उनसठ किसी से कटे है क्या, बताओ जरा, उनसठ किसी से कटता है क्या, मुझे ये बताओ। उनसठ नहीं कटता। तिरानवे किसी से कटता है क्या? तिरानवे तीन से कट जाता है, तीन से, है ना, 93 तीन से कट गया। 83 किसी से कटता है? नहीं कटता। 91 सात से कट जाता है, तेरह सत्ते इक्यानवे, है ना। तो दो तो कटने वाली हो गई, दो ना कटने वाली, दो भाज्य दो अभाज्य। अब कुछ और ढूंढेंगे, क्या सम विषम है? सम विषम तो नहीं है, सारी ही विषम दी गई है। अंकों के योग पर जाना, पांच और नौ मिलकर कितना होता है? चौदह होता है। नौ और तीन मिलकर बारह होता है, आठ और तीन मिलकर ग्यारह होता है, नौ और एक मिलकर दस होता है। अब आपका आंसर आ गया होगा। अब आपका आंसर क्यों, हमने देखा दो संख्याएं तो डिवाइडेबल थी, है ना, है ना, दो तो आपकी भाज्य संख्या है, दो अभाज्य है, लेकिन उधर से आंसर नहीं आया। सम विषम पर देखा तो वो भी नहीं लगा, वर्ग घन के पास है ही नहीं, तो फिर अंकों का योग बचता है। नौ और पांच चौदह, नौ और तीन बारह, आठ तीन ग्यारह, नौ और एक दस, चौदह बारह दस, ये तीनों, ये तीनों इवन आ गए और ये आपका ऑड है। तो आपका आंसर क्या होगा फिर? 83 होगा, 83। नेक्स्ट।
हाँ जी, अट्ठासी, अड़सठ और अड़तालीस, पीछे छिहत्तर, छप्पन। देखो जरा, यहां देखो क्या आने वाला है, चेक करेंगे सभी लोग। रोके भाई, ऊपर ऊपर। हाँ अनुभव तिवारी, हमारी नन्ही सी परी को हैप्पी बर्थडे बोल देना गुरुजी। ठीक है बेटा, बिल्कुल। आज अंकित सर की बेटी है, उसका जन्मदिन है, है ना, तो नायरा उसका नाम है बेटा, उसका हैप्पी बर्थडे है आज, तो दावत तो है शाम को, ठीक है। चलो हाँ ठीक है बेटा, गुड़िया को जन्मदिन की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। बिल्कुल। सस्ता डाकू, मैं आपसे गुस्सा हूं। ओ भाई, अट्ठासी से अड़सठ पर जाओगे तो बीस माइनस करने पड़े, अड़सठ से अड़तालीस पर गया बीस माइनस करने पड़े, छिहत्तर से छप्पन माइनस के बीस करने पड़े, छप्पन से छत्तीस बीस माइनस करने पड़े, बानवे से बहत्तर बीस घटाए, फिर बीस घटाए, सब में ही बीस घटा रहा है, अट्ठानवे से बीस घटाए तो अठहत्तर, अठहत्तर में से यहां नहीं घट रहे, यहां बाईस घट रहे हैं, बाईस। ओ भाई, option number D, option number D हमारा आंसर होगा। बाकी हर किसी में बाईस बाईस बीस बीस घटा रहा था और इस वाले में बाईस घटाया, बाईस, ये आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर चेक करो, पच्चीस छह सौ पच्चीस छह सौ बीस, दस सौ पिचानवे, पंद्रह दो सौ बीस दो सौ पंद्रह, बीस चार सौ तीन सौ पिचानवे, क्या होने वाला है आंसर? क्या होने वाला है आंसर? मरनकित सिंघानिया, चलो पच्चीस का वर्ग छह सौ पच्चीस, दस का वर्ग सौ, पंद्रह का वर्ग नहीं लिखा हुआ, बीस का वर्ग चार सौ, तो गड़बड़ कौन से वाले में कर दी? सी वाले में, सी वाले में गड़बड़ कर दी, तो यही क्या होगा हमारा आंसर होगा ना, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या कह रहा है, नेक्स्ट को चेक करो फटाफट से। हाँ चेक करो, अच्छा ये फिर से आ गया इसी प्रकार का, ये बेटा चेक करो फटाफट से। वाई बी, वाई का अपोजिट लिखा हुआ है बी अपोजिट, पी का क्या है के, अपोजिट है। चेक करो पहले, आप चेक करो कौन सा आंसर है, पहले आप लोग चेक करो फटाफट से।
युवराज सिंह लव you भैया। गुरुजी पीडीएफ साफ देना, बिल्कुल साफ मिलेगी, टेंशन मत लो, बिल्कुल साफ मिलेगी। कतई साफ दे दूं, बिल्कुल वाइट ही करके, बिल्कुल ही साफ दे दूं एकदम, बताओ। एक कह रहा गुरुजी पीडीएफ साफ देना, तो मैं ऐसा करूंगा पीडीएफ बिल्कुल साफ ही दे दूंगा, साफ एकदम। बताओ भाई इसका आंसर क्या होने वाला है। अगर मैं बात करूं वाई और बी को आप चेक करोगे तो एक दूसरे के अपोजिट है, पी और के को चेक करोगे एक दूसरे के अपोजिट दिए गए हैं, I R एक दूसरे का अपोजिट, डब्ल्यू डी एक दूसरे का अपोजिट, एक्स are में चौबीस अट्ठारह माइनस का छह, एस उन्नीस और तेरह माइनस का छह, एम तेरह प्लस का सात बीस, एल बारह माइनस का छह। तो आंसर होगा क्या, सी ऑप्शन, क्योंकि बाकी तीन में माइनस का छह कर रहा था और यहां पर प्लस का सात कर रहा है, तो आंसर तो यही होगा, यही होगा। चलो जी गुरुजी reasoning को कितना टाइम देना चाहिए reasoning के लिए? बेटा मैं बता रहा हूं, सबसे पहले आप reasoning करोगे, फिर आप हिंदी हिंदी करोगे, फिर आप जीएस करोगे, है ना, और लास्ट में आपका मैथ। मेरी बात सुनना जरा, है ना, कितना टाइम देना है मैं बताऊंगा। reasoning आपकी अच्छी स्पीड है, मॉक टेस्ट आपने लगाए हैं, मिनी मॉक टेस्ट लगाए हैं, तो बेटा 18 मिनट काफी है, 18 मिनट 20 क्वेश्चनों के लिए, 20 क्वेश्चनों के लिए 18 मिनट काफी है। मेरी बात सुन लेना जरा ध्यान से, क्यों कह रहा हूं 18 मिनट। 18 में 20 ना करने, 18 में 17 ही करने हैं। कितने करने? 17। 17 कर लोगे, 17 क्वेश्चन आराम से कर लोगे, आराम से, बिल्कुल ही आराम से। मैं आपको बता दूं, हिंदी हिंदी ज्यादा से ज्यादा खींच के चलोगे ना, ज्यादा से ज्यादा भी तो 8 ही मिनट लगेंगी। और जीएस में भी बेटा आपको 8 से ज्यादा लगनी भी नहीं चाहिए, इतने मिनट में आप कर लोगे। 20 ही क्वेश्चन तो हैं, 20 क्वेश्चन ही तो हैं। और बाकी समय आपका मैथ के लिए अगर मैं कहूं 20 मिनट में आपने 16 क्वेश्चन भी कर लिए तो बहुत अच्छे कर लिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी नहीं है। 18 8 8 और 20, 18 8 26 और 8 34 और 20 54, 54 मिनट में पेपर खत्म होगा। लास्ट के 6 मिनट जो बचेंगे ना वो रीचेकिंग के लिए, मतलब जो आपने मार्क फॉर रिव्यू करके रखे हैं क्वेश्चन, जैसे कि यहाँ reasoning में 17 करे, 3 आपने स्किप कर दिए, उन 3 को करोगे ना, मैं कह रहा हूं 3 मिनट से पहले पहले कर लोगे उन 3 बचे हुए 3 को। मैथ में 4 बच रहे हैं, अगले इन मिनट में इनको खत्म कर दोगे, बहुत शानदार तरीके, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल परेशानी नहीं होगी, आराम से, ठीक है। बाकी आप अपनी स्पीड के अनुसार करो तो ज्यादा बेहतर है, जैसा आपने अपनी स्पीड को मेंटेन करके रखा हुआ है, ठीक है।
चलो जी, यहाँ क्यू सत्रह पर एल बारह पर माइनस के पांच हो गए, एल बारह आठ चार पर आठ पर माइनस के चार हो गए और फिर आठ से छह माइनस के दो हो गए। आई नौ पर डी चार पर माइनस के पांच, चार में से माइनस तीन किया, फिर सत्ताईस में से दो माइनस किया, उन्नीस में से चौदह माइनस के पांच, चौदह से माइनस के चार दस, और दस में से दो घटाया तो आठ। वी बाईस, बाईस में से पांच गया सत्रह, सत्रह में से चार गए तेरह, और तेरह में से दो गया तो ग्यारह। अब तो तीन तो एक जैसे मिल गए, ये सबसे अलग है, ये सबसे अलग है, तीन एक जैसे, ये सबसे अलग है, सबसे अलग। नेक्स्ट, ये दो चैप्टर एक साथ है बेटा, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। कभी कभी तो होता है कि इस वाले से भी क्वेश्चन देखने को मिले और कभी होता है इस वाले से भी देखने को मिले। दोनों बहुत रेयर केस में आते हैं कि दोनों ही एक ही एग्जाम में, मतलब एक ही एग्जाम में दोनों देखने को मिल जाए। वो कभी कभी होता है जब ज्यादा क्वेश्चनों की संख्या ज्यादा होती है ना, तब आते हैं दोनों। डिक्शनरी ऑर्डर क्या होता है? डिक्शनरी ऑर्डर आपका होता है बेटा आ, दिए गए शब्दों को इंग्लिश डिक्शनरी ऑर्डर में अरेंज करना। एक क्वेश्चन आता है, एसएससी पूछ रही है ज्यादातर, ठीक है। लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड आसानी होता है, मैं बता दूंगा क्या चीज है अभी, है ना। शब्दों को तार्किक रूप से अरेंज करना होता है एक एक सीक्वेंस में, बड़े से छोटे की तरफ, छोटे से बड़े की तरफ, हर तरीके का क्वेश्चन, ठीक है। चलो ये चैप्टर अपने आप में इंपॉर्टेंट है, ये वाला। चलो जी चलते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने कराए हैं, बहुत सारे प्रैक्टिस सेट में भी बहुत कराए हैं, यहां थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगा आपको, जो आपने सीखा है वो सब आपका एक प्रकार से रिवीजन, ठीक है। सर स्पीड बढ़ाओ, ठीक है भैया स्पीड बढ़ा रहे हैं। तो देखियो जरा कैसा छठा गेयर लगाता हूं मैं अब, है गाड़ी का छठा गेयर देखो जरा फटाफट से। कॉमन लेटर को आप हटा दोगे, P O P, P O P common है, मैंने बताया था जो कॉमन लेटर है आप उसको हटा दोगे, आप उसको हटा दोगे। चौथा लेटर कंपेयर करो, चौथा, क्योंकि तीन से तो आंसर नहीं आया, इसमें यू आया है, इसमें ई आया है, इसमें यू आया है, इसमें यू आया है, इसमें पी आया है। तो पहले तो ई वाला आएगा चार नंबर, फिर पी सोलह पर होता है तो पांच नंबर। अब ये तीनों यू वाले आएंगे, इनमें कॉमन क्या है, इनमें कॉमन क्या है देखो, यू भी कॉमन है, एल भी कॉमन है, ए भी कॉमन है, U L A, U L और ए, नहीं बता सकता कौन सा पहले आएगा। आर अट्ठारह पर होता है, टी बीस पर होता है, सी तीन पर होता है, तो तीन वाला पहले आएगा और अट्ठारह वाला उसके बाद आएगा, और बीस वाला सबसे लास्ट में, पैंतालीस तीन सौ बारह। लेकिन पूछा क्या उसने, पूछा क्या, पांचवें स्थान पर आएगा, अर्थात लास्ट नंबर पर। लास्ट नंबर पर तो दूसरा वाला अर्थात पॉपुलेशन। पॉपुलेशन क्या है हमारा आंसर है। पॉपुलेशन क्या होगा हमारा आंसर। उसने पूछा था कौन सा सबसे लास्ट में आने वाला है। पॉपुलेशन हमारा आंसर होगा जो सबसे लास्ट में है, सबसे लास्ट में। चलो जी बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर फटाफट से चेक करो, इसका सही जवाब क्या होगा। सर जी क्लॉक से भी क्वेश्चन आएगा क्या? पॉसिबिलिटी है, संभावना कह सकते हो कि मिल सकता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि मिलेगा ही। चेक करो, देखो जरा <clears throat> फिर से वही चीज करनी है आपको, फिर से वही चीज करनी है। आपसे पूछा है अंग्रेजी शब्दकोश में लगाओ, तो कॉमन को आप हटाओगे। एफ यू सभी में कॉमन था, F U, F U, F और यू, ठीक है। मैं अगला लेटर चेक करूंगा, S N N S S S और एन, दो ही तो थे, एक तो एस था और एक एन था। तो एस और एन में से कौन पहले आएगा? एन वाले जितने भी हैं वो सब पहले आएंगे, एस वाले बाद में। तो मैं एन को ही कंपेयर करूंगा बस, एन हटा दूंगा, एन हटा दूंगा और एन हटा दूंगा। इसका अगला आई है आई, इसका अगला ई है, इसका अगला डी है, तो डी वाला पहले आएगा छह, डी के बाद ई वाला आएगा दो नंबर, और फिर आएगा आई वाला अर्थात चार नंबर। तो भैया 624 कहीं लिखा हुआ है, 624 कहीं लिखा हुआ है क्या? 625, 625, 625। भैया 624 तो एकमात्र ऑप्शन में है, तो क्यों ना इसी को टिक कर दूं और आगे की तरफ भगूं। बताओ जरा, किसी को कोई भी समस्या हो, किसी को कोई भी समस्या हो फटाफट से बता दो। आप आगे की तरफ भागोगे तुरंत, तुरंत आगे की तरफ। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल राइट। नेक्स्ट चेक करो अगला क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर फटाफट से। मैं मानता हूं ये चैप्टर आसान है, आसान है, लेकिन पूछती है एसएससी, इतना निश्चित है, इतना निश्चित है कि पूछेगी आपसे एग्जाम में। S I S I C K L E S I C K L Y, भाई एस आई सी के तक कॉमन है, पहले चार कॉमन नजर आ रहे हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, के तक कॉमन, एस आई सी के। ये तो फिनिश, ये तो फिनिश हो गया, ये तो फिनिश हो गया, तो यही सबसे पहले आएगा, इसमें तो कोई अक्षर ही नहीं आ रहा, तो तीन नंबर सबसे शुरुआत में। फिर उसके बाद एल ई एल एन, तो ई वाला आएगा, ई वाला चार नंबर, चार नंबर। अब एल बारह पर होता है, एल बारह पर होता है, एन चौदह पर, ये तो लास्ट में गया। एल हटा दूंगा, एल हटा दूंगा, ई वाला पहले आएगा, वाई वाला बाद में। एक, एक के बाद दो और लास्ट में पांच। चौंतीस एक सौ पच्चीस पूछा गया था कौन सा तीसरे नंबर पर आएगा, एक दो तीन, तीसरे नंबर पर आया आपका S I C K L E, option number first, option number first, option number first. बहुत सही जवाब, बहुत सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर चेक करो, इसका आंसर आप बताओगे। अगला चैप्टर बहुत शानदार, बहुत इंपॉर्टेंट, आने वाले दो चैप्टर इतने शानदार हैं जिनसे क्वेश्चन बनता ही बनता है, वो आपको मिलने वाले हैं। चलो भाई देखो जरा फटाफट से, यहां कौन सा सबसे पहले आएगा? E U P, E U P, E U P, E U G, E U P. तो ई और यू कॉमन था, बस केवल ई और यू कॉमन था, ई और यू, जी वाला सबसे पहले आ जाएगा, अर्थात चार नंबर वाला सबसे शुरुआत में। तो ये गलत और ये गलत, बस मैं तो दूसरा चेक कर लूंगा। अब अब दूसरा E U, E U P, P वाले सारे ही थे तो सबकी पी हटा दूंगा, एक दो तीन और चार। अगला चेक करूंगा एच एच ई और एच, तो ई वाला पहले आएगा अर्थात दो नंबर। कहानी खत्म, पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि समय बचाना है, समय बहुत इंपॉर्टेंट है। ये गलत हो जाएगा क्योंकि दूसरे पर तो दो नंबर आएगा, दो नंबर, ठीक है। चलो बहुत सही, बहुत सही। नेक्स्ट, नेक्स्ट पर आ जाओ, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, इसको और बताओ, फिर बढ़ता हूं मैं अगली टाइप की तरफ, अगली टाइप की तरफ। इसको और बता दो जरा। फिजिकल, फिजिक्स, साइकोलॉजी और फिजिशियन और फोन, कौन सा सबसे पहले आएगा?
पी एच, पी एच तक सभी में कॉमन। ध्यान से देखोगे तो पी एच, पी एच पढ़ते पढ़ते ही आंसर आ जाता है, पढ़ते पढ़ते ही, आपको काटने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे ही ध्यान से देखो, तीसरा लेटर वाई वाई वाई, यहां ओ, ओ पहले आता है तो पांच नंबर लिख दोगे बस। पांच नंबर दो ऑप्शंस में है, इससे गलत ये गलत। चलो फिर वाई वाले कॉमन थे, Y S I C, Y S I तक कॉमन है, वाई एस आई तक कॉमन, वाई एस आई तक कॉमन, वाई एस आई तक कॉमन। सी पहले आएगा, सी पहले आएगा, सी पहले आएगा। ये गया ओ लास्ट में, सबसे लास्ट में भैया, सबसे लास्ट में। चलो तो सी कॉमन है और इसका सी कॉमन है। ए पहले आएगा, आई बाद में और एस उसके भी बाद में। एक चार दो, एक चार और दो, इक्यावन चार सौ तेईस, इक्यावन चार सौ तेईस, option number A, option number A. चौहत्तर परसेंट लोगों का सही जवाब, बहुत ही शानदार। यहां आता है आपका लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड। अब वर्ड किसी भी प्रकार से हो सकते हैं, मनुष्य के शरीर के अंग हो सकते हैं, या देश के नाम हो सकते हैं, या आपका बेटा देश में अंदर जो चीजें हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश, भारत और उत्तर प्रदेश की फेमस चीज कोई भी, या कोई भी शहर का नाम देकर उसमें जो फेमस है, जैसे आगरा दे दिया जाए, आगरे में ताजमहल फेमस है, है ना। तो मतलब इस प्रकार की चीजें यहां पर मिलती हैं। कलाई, अंगूठा, कोहनी, हथेली और नाखून। सबसे पहले सबसे पहले आप देखोगे नाखून। नाखून उंगलियों पर होते हैं, पांच नंबर। उंगली है क्या? उंगली नहीं है, अंगूठा दिया है। तो नाखून कहां मिलेगा? नाखून मिलेगा अंगूठे पर। अंगूठा किससे कनेक्ट है? हाथ से, हाथ से, अर्थात हथेली, हथेली से कनेक्ट हो गया। और फिर इसके बाद नीचे की तरफ चलोगे तो कलाई होगी भैया, कलाई, ठीक है, कलाई एक नंबर। और फिर कोहनी आ जाएगी, ये वाली, ये वाली कोहनी है ना, कोहनी कहां पर है? तीन नंबर। बावन चार सौ तेरह, बावन चार सौ तेरह, ऑप्शन नंबर ए एकदम राइट। नेक्स्ट, मैंने बोला ना इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भारत, कर्नाटक, एशिया, दक्षिण भारत, बेलगाम, इस प्रकार का सीक्वेंस बनेगा। या तो बेटा छोटे से बड़े वाले की तरफ या बाहर से अंदर की तरफ, इस प्रकार से, इस प्रकार से लॉजिक मिलेगा। ये कौन रो रहा है भी दिखाना जरा इसको, ये किसके आंसू बहे? हेलो।
देखो भाई, सबसे पहले अगर मैं बात करूं, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो भैया क्या चीज आने वाली है देखो जरा। भारत, दक्षिण भारत, कर्नाटक, बेलगाम, एशिया। तो सबसे पहले अगर मैं बड़े वाले से छोटे, एक नंबर दिया है तो भारत, और तीन नंबर, तीन नंबर पर क्या दिया है एशिया, तो भारत तो पहले आएगा ही नहीं, ठीक है, गलत, ठीक है। एशिया से चलो, एशिया के अंतर्गत क्या आएगा? एशिया के अंतर्गत आएगा भारत। भारत के अंदर क्या आएगा? दक्षिण Bharat, south India. South India के अंदर क्या? कर्नाटक। कर्नाटक के अंदर क्या? बेलगांव, बेलगांव। तीन सौ चौदह पच्चीस, तीन सौ चौदह पच्चीस, option number D, option number D हो गया ना, हो गया, बिल्कुल शानदार जवाब। Next, car, train, cycle, truck, auto rickshaw. यहां दिया गया है आपको कुछ वाहन, कुछ व्हीकल दिए गए हैं। अब उनका बेटा साइज के अनुसार हो सकता है, है ना, साइज के अकॉर्डिंग हो सकता है वो। तो जैसे अगर मैं बात करूं यहां सबसे छोटा वाहन कौन सा है, सबसे छोटे से या तो बड़े की तरफ या बड़े वाले से छोटे वाले की तरफ, ढूंढो सबसे छोटा वाहन कौन सा है मेरे भाई। सबसे छोटा वाहन है यहां पर आपका साइकिल, बेचारी सबसे सबसे छोटी सी है, कहीं भी उठा के चल दो तुरंत। साइकिल के बाद है ना कोई, ना कोई भैया पेट्रोल का खर्चा, ना डीजल का खर्चा, ना सीएनजी, ना कोई टैक्स देना, ना कोई टूल कटवाना, और ना ही कोई भैया चालान काट सके। <laughs> तो मजे से निकलो, सबसे बढ़िया साइकिल। साइकिल के बाद क्या है? ऑटो रिक्शा, ऑटो रिक्शा, ठीक है। फिर फिर कार आ गई, कार, कार के बाद ट्रेन, ट्रेन आएगा या ट्रक आएगा? ट्रक आएगा चार नंबर, और फिर उसके बाद ट्रेन है। तीन सौ इक्यावन बयालीस, तीन सौ इक्यावन और बयालीस, option number C, option number C हमारा राइट होगा। नेक्स्ट, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, एक बार एसएससी के द्वारा पूछा गया क्वेश्चन, बहुत शानदार बेटा। मैं चीजें ही वो लेकर आया हूं जो एसएससी पूछती है एग्जाम्स में। देखो, kilobyte, byte, megabyte, terabyte, gigabyte, bit, unit है, इकाइयां हैं। सबसे छोटी जो इकाई है यहां पर, है ना, तो सबसे छोटी इकाई क्या है इसमें भैया चेक करो, सबसे छोटी इकाई क्या है, है ना, बिट। बिट, बिट से मिलकर बनता है बाइट, बाइट, बाइट से बड़ा, बाइट के बाद आता है किलोबाइट, किलोबाइट के बाद आता है मेगाबाइट, मेगाबाइट एमजी, है ना, एमबी जिसको बोलते हो आप, तीन नंबर, और एमबी से ऊपर आता है जीबी, जीबी गीगाबाइट पांच नंबर, और जीबी से भी बड़ा होता है टेराबाइट, टेराबाइट अर्थात चार नंबर।
बासठ तेरह और चौवन, बासठ तेरह और चौवन आपका आंसर होगा। बासठ तेरह चौवन option number A, option number A एकदम राइट है, एकदम शानदार, बिल्कुल गजब। स्टूडेंट पार्टनर है साइकिल, हाँ बिल्कुल है, है ना बेटा। आ, मैं अपनी बता दूं, आ, जो टेंथ की थी वो तो गांव में ही की थी, है ना, और जो इंटर की थी ना वो हमने सिकंदराबाद से की थी। गांव से पड़ जाता है लगभग दस दस बारह किलोमीटर। तो अब जो हमारा शहर लगता है वो हमारा स्टेशन लगता है, तो वहाँ तक साइकिल पर जाना होता था, ठीक है। तो मैं और मेरा भाई दोनों साथ पढ़ते थे, तो दोनों वो क्या काम होता था, एक तरफ से तो मैं लेकर जाता था साइकिल, दूसरी तरफ से वो लेकर आता था। तो बेटा स्टूडेंट का तो पार्टनर है, बिल्कुल है, है ना। चलो जी, बहुत शानदार। नेक्स्ट, परिवीक्षा, परिवीक्षा प्रोबेशन, साक्षात्कार इंटरव्यू, चयन सिलेक्शन, नियुक्ति अपॉइंटमेंट, विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट। कौन सा सबसे पहले होगा? कौन सा सबसे पहले होगा? कौन सा सबसे पहले आएगा? सबसे पहले आने वाला है एडवर्टाइजमेंट, विज्ञापन सबसे पहले आता है किसी भी वैकेंसी का विज्ञापन। फिर फिर भैया इंटरव्यू होगा, पेपर होगा, फिजिकल वगैरह होगा, है ना, तो इंटरव्यू का नंबर। फिर फिर चयन होता है, सिलेक्शन होता है, सिलेक्शन आप सेलेक्ट किए जाओगे, फिर आपको अपॉइंटमेंट लेटर दे दिया जाएगा। और परिवीक्षा क्या होती है, प्रोबेशन होता है आपका बेटा, आ, जैसे कि आपको चेक किया जाता है, है ना, ट्रेनिंग पर आपको भेजा जाएगा, आपको वर्क का लोड दिया जाएगा। प्रोबेशन, वो जो ट्रेनिंग होती है ना, वो ट्रेनिंग ये चेक करने के लिए होती है क्या ये इस नौकरी के लायक है या नहीं है, कहीं बीच में तो छोड़ के ना भाग जाएगा काम के प्रेशर को देखकर। तो प्रोबेशन जो होता है ना, परिवीक्षा जो होती है, वो आपको चेक करने वाली होती है। तो एक नंबर, एक नंबर, पांच दो तीन चार एक, पांच दो तीन चार एक, सबसे लास्ट में बचा आपका एक, परिवीक्षा प्रोबेशन है कहीं, पांच चार पांच दो, पांच दो तीन चार एक, option number first, option number first, option number first, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, एकदम शानदार। चलते हैं आगे की तरफ। ओहो, ये रहा वो इंपोर्टेंट चैप्टर, मोस्ट इंपोर्टेंट कहूंगा इसको। क्यों बताऊंगा क्यों है ये इंपोर्टेंट, बेटा ध्यान से सुनना क्यों है ये चैप्टर इंपोर्टेंट।
अभी कोई भी एग्जाम उठा लो आप एसएससी का, कोई भी चैप्टर का नाम है मैथमेटिकल ऑपरेशन। मैथमेटिकल ऑपरेशन कोई भी एग्जाम उठा लो, लगेगा तो बुरा सा ये चैप्टर, पहले ही बता रहा हूं क्योंकि कैलकुलेशन है इसमें। ये चैप्टर इंपोर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहां से अभी वर्तमान में जितने भी एग्जाम हो रहे हैं एसएससी के द्वारा, दो क्वेश्चन, सीजीएल में तीन भी थे, किसी किसी शिफ्ट में तीन क्वेश्चन, अरे पच्चीस में से तीन क्वेश्चन मिल रहे हैं, बीस में से दो क्वेश्चन मिल रहे हैं, तो मजा ही आ गया। है तो कुछ भी नहीं, कैलकुलेशन है, गुणा भाग जोड़ घटाना, उसकी पहचान होनी चाहिए, बस पहचान होनी चाहिए। ये लो, लाख दलदल हो पांव जमाए रखना, समझ रहे हो, ये इस चैप्टर के लिए ही लिखा है स्पेशल में मैंने। लाख दलदल हो पांव जमाए रखना, हाथ खाली ही सही ऊपर उठाए रखना, कौन कहता है छलनी में पानी नहीं रुकता, अरे बर्फ बनने तक हौसला बनाए रखना। समझ रहे हो, बर्फ बनने तक हौसला बनाए रखना मेरे भाई, है ना। यानी कि एग्जाम में आपको इतना हौसला बनाए रखना है, जब आप एग्जाम को देखकर आओगे ना बाहर से, तो आपके अंदर से ही आवाज आएगी कि हाँ मेरा सिलेक्शन हो गया। बस एग्जाम तक जो है ना वो धैर्य, हौसला अपने अंदर ऐसे कायम रखना कि हाँ पॉजिटिव वे में, हाँ मेरा सिलेक्शन होगा, मेरी तैयारी बहुत अच्छी हुई है, मैंने सब कुछ किया है। भगा दौड़ी में, प्रेशर में कुछ मत करना, एग्जाम सेंटर पर टाइम से पहुंच जाना एक सबसे इंपॉर्टेंट बात। सारे आईडी प्रूफ जो जो एडमिट कार्ड में बोले जाएंगे, है ना, जो जो गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो करना, ठीक है, वो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। चलो जी, क्वेश्चन, हर टाइप का क्वेश्चन लेकर आया हूं। इसमें कौन कौन सी टाइप होती है, किस किस टाइप से क्वेश्चन बन सकता है, वो सारी टाइप यहां पर है। पी का अर्थ प्लस है, यहां सबसे पहली टाइप होती है ये वाली, जहां आपको अल्फाबेट के साथ साइन दिए जाते हैं अल्फाबेट की वैल्यू में। पी का अर्थ प्लस है, पी का अर्थ क्या है भैया? प्लस। तो चेक करो फटाफट से, पी की वैल्यू को प्लस बोला गया है, तो जहां भी पी आ रहा हो ना वहां प्लस रख देना, प्लस रख देना। क्यू का अर्थ गुणा है, जहां क्यू आ रहा हो वहां गुणा रख देना तुरंत ही। आर का अर्थ भाग है, जहां आर आ रहा हो वहां भाग रख देना। और एस का अर्थ माइनस है, माइनस। लो भैया, सर मैथ में कमजोर है, कमजोर नहीं है, ये तो गुणा भाग है बेटा, ये तो बचपन से पढ़ते आए हैं, इसमें मैं कोई अलग से फॉर्मूला नहीं बताने वाला आपको। क्या सोचोगे ये तो कोई और ही अलग चीज है, नहीं, गुणा भाग जोड़ घटाना बोर्ड मास का नियम लगा देना, काम खत्म।
तो सबसे पहले बेटा भाग सॉल्व होता है तो मैं करूंगा चवालीस गुणा नौ बटे में बारह माइनस के छह गुणा चार, छह गुणा चार प्लस के सोलह, कर दो सॉल्व। तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, चार से काटोगे ग्यारह बार, ग्यारह तिया तैतीस, तैतीस माइनस के छह चौके चौबीस प्लस के सोलह। अब प्लस वाले एक साथ जुड़ जाएंगे, तैतीस और सोलह को आप जोड़ दोगे, तैतीस और सोलह को जोड़ दो, छह और तीन नौ, छह और तीन नौ, तीन और एक चार उनचास, उनचास में से इस चौबीस को घटाओगे तो पच्चीस आपका आंसर आने वाला है, ट्वेंटी फाइव। छत्तीस नहीं होगा बेटा, छत्तीस नहीं होगा, छत्तीस नहीं होगा। ये रहा आपका twenty five, option number A. Next check करो, ये भी इसी प्रकार का है, बस एक चीज ध्यान से देख लेना। एक शब्द लिखा हुआ है, क्या फंसा देता है एग्जामिनर, तो मैं आपको उन सभी उन सभी फंसाने वाली चीजों से बाहर निकाल दूंगा, बस आप ये चीज पढ़ लेना। बोर्ड मास नियम लागू नहीं है। क्या लिखा हुआ है? बोर्ड मास का नियम लगाना नहीं है। कहने का अर्थ यह है, ए का अर्थ प्लस, ये कह रहा है माइनस are के लिए, माइनस तो है आर के लिए, प्लस है ए के लिए, और भाग है बी के लिए, और गुणा है सी के लिए। चलो जी, तो करना क्या है, बोर्ड मास का नियम तो लगेगा नहीं, शुरुआत से सॉल्व करते चले जाओ। 25 और 37 मिलकर कितने हो जाएंगे, 25 और 37 को जोड़ूंगा, सात पांच बारह, तीन दो पांच और एक छह, बासठ गुणा दो भाग चार माइनस एक। अब दोनों की गुणा, बासठ दूनी एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस भाग चार माइनस का एक, चार से काट दूंगा, चार तिया बारह, चार एकम चार, इकतीस माइनस का एक अर्थात तीस। क्या बोला था उसने, बोर्ड मास का नियम नहीं लगाना। बेटा जब बोर्ड मास का नियम ही नहीं लगाना तो मैं तो शुरुआत से सॉल्व करूंगा, है ना, शुरुआत से सॉल्व करूंगा। पच्चीस सैंतीस जोड़ दिए, बासठ हो गया, बासठ में अगला वाला दो की गुणा करूंगा, एक सौ चौबीस हो गया, एक सौ चौबीस में चार से भाग करूंगा, कितना इकतीस आ गया, और इकतीस से एक घटा दूंगा, घटा दूंगा, तो आंसर आ जाएगा आपका तीस, थर्टी, ऑप्शन नंबर सी। आ जाओ आगे की तरफ, कोष्टक वाला, कोष्टक वाला क्वेश्चन ब्रैकेट वाला फंसाने की वजह से दे सकता है, ब्रैकेट बनाकर बहुत सारे, जैसे यहां दिया है, मैं कह रहा हूं ना, गागर में सागर का अर्थ ही यह है, छोटी से गागर में सागर को भरना, छोटी सी क्लास में बहुत कुछ प्रोवाइड करा देना, हर टाइप आपको मिल जाएगी, हर टाइप। चलो जी देखो जरा।
ये क्या कह रहा है क्वेश्चन देखो जरा। प्लस का अर्थ भाग है, प्लस का अर्थ जहां भी प्लस आ रहा है उसकी जगह पर भाग रख देना। मैं केवल चिन्ह चेंज कर रहा हूं, आंसर आप निकालो। गुणा का अर्थ माइनस है, माइनस कर दूंगा। माइनस का अर्थ क्या है फिर, कहां गया? माइनस का अर्थ प्लस है, ये रहा प्लस। भाग का अर्थ क्या है? भाग का अर्थ गुणा है, गुणा रख दूंगा। और माइनस का अर्थ क्या है? प्लस है। भाग का अर्थ क्या है? गुणा है। लो भैया, चिन्ह मैंने परिवर्तित कर दिए, आप लोग मुझे आंसर बता दो तो फिर आंसर क्या हो सकता है भैया? आंसर क्या होगा? कैलकुलेशन करो, कैलकुलेशन करो फटाफट से, कैलकुलेशन करेंगे सभी लोग। पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है, छोटा कोष्टक, अड़तीस में से तेईस घटा दूंगा, अड़तीस में से तेईस घटाए तो भैया बचे पंद्रह, फिर माइनस चार तिया बारह हो जाएंगे, बारह ऐसे ही है भाई। आठ में से तीन गया कितना, सॉरी माइनस नहीं प्लस है बेटा, यहाँ प्लस है, सॉरी प्लस है, चार तिया बारह, बारह, फिर ये मझला कोष्टक लगा रहेगा जिसको आप करली ब्रैकेट बोलते हो, फिर यहाँ भाग आ गया और छह में तीन जुड़ जाएगा नौ हो जाएगा, ये वाला कोष्टक लग जाएगा बड़ा वाला, बड़ा वाला, और लास्ट में गुणा दो लिखा हुआ है। तो पहले अंदर सॉल्व होगा, पंद्रह बारह सत्ताईस, सत्ताईस में नौ से भाग करोगे, नौ तिया सत्ताईस, तीन, और बाहर की तरफ तो दो बचा, तीन दूनी कितने होते हैं जानते ही हो आप, छह होते हैं, छह, तीन दूनी कितना होता है, छह होता है। कहानी खत्म। छह बहुत शानदार आंसर है आपका, क्या दिक्कत रही, क्या दिक्कत रही, बिल्कुल सही जवाब। अगली टाइप क्या कहती है, अगली टाइप ये रही जहां पर चार ऑप्शंस में आपको मैथमेटिकल साइन दिए जाएंगे, चिन्ह आपको ऑप्शंस में दिए जाएंगे, आपको पहचान करना है कि किस ऑप्शन को रखने से, किस ऑप्शन को रखने से आपकी इक्वेशन जो है वो सेटिस्फाई हो जाएगी। चेक करो भाई, चेक करो फटाफट से, चेक करो जरा क्या आंसर होने वाला है, क्या आंसर होने वाला है। फर्स्ट ऑप्शन को उठा के रखोगे, यहां से उठाओगे फर्स्ट ऑप्शन को, यहां गुणा रखनी है, फिर प्लस रखना है, फिर भाग रखना है, फिर माइनस। क्या मैं 83 बना सकता हूं, क्या मैं 83 बना सकता हूं? चेक करो भाई जरा। तेरह से काट दोगे, तेरह एकम तेरह और तेरह दूनी छब्बीस।
इक्कीस चौके चौरासी, एट्टी फोर में बारह, यहाँ प्लस के बारह, फिर माइनस का ग्यारह। भैया चार और दो छः, आठ और एक नौ, छियानवे में से ग्यारह घटाऊंगा तो पिचासी बनेगा, तिरासी थोड़ी ना बना, तिरासी नहीं बना, है ना। ए मत दो आंसर, आप लोग ए दे रहे हो तो ये तो गड़बड़ हो गई बहुत बड़ी। फर्स्ट वाले से आंसर नहीं आया, मैं चलूंगा सेकंड वाले पर। माइनस भाग, यहां माइनस, यहां भाग, और फिर गुणा, और फिर गुणा, और फिर प्लस है। भैया चार बटे एक सौ छप्पन आएगा और गुणा तेरह आएगा। चलो तेरह से तो इसको काट दूंगा, तेरह कम तेरह और तेरह दूनी छब्बीस, एक बटे तीन आएगा, एक बटे तीन पॉइंट में, पॉइंट में। तो भैया ये भी गलत, ये भी गलत, दोनों ऑप्शन गलत हो गए। तीसरे वाले पर चलोगे, गुणा माइनस भाग और भैया प्लस, तेरह से काटोगे, तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी तेरह दूनी छब्बीस, इक्कीस चौक चौरासी, माइनस के बारह प्लस के ग्यारह, चौरासी और ग्यारह जुड़ जाएगा पिचानवे, पिचानवे में से बारह घटाऊंगा तो तिरासी, एट्टी थ्री बन गया। किस ऑप्शन से? सी वाले से, सी वाले से। एक ये टाइप पूछी जाती है, तीन चार टाइप हो गई ना अभी तक, तीन चार। बेटा सारी टाइप कराऊंगा, बिल्कुल बिल्कुल टेंशन फ्री रहो, कुछ नहीं छोड़ने वाला, हर चीज का, हर चीज का आपको सॉल्यूशन मिलता चला जाएगा। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट पर आ जाओ। अगली टाइप, अगली टाइप जहां चिन्ह को परिवर्तित करने वाला, दिए गए समीकरण को गणितीय रूप में सही बनाने के लिए किन गणितीय चिन्हों को परस्पर बदला जाना चाहिए। कौन से दो मैथमेटिकल साइन को चेंज करना है जिससे कि इक्वेशन का आंसर 32 आ जाए। चेक करो भाई जरा, चेक करो, मैंने जूम कर दिया थोड़ा सा, ठीक है। चलो भाई फटाफट से बताओ भैया क्या बात बनने वाली है, क्या बात बनने वाली है। माइनस और प्लस, माइनस और प्लस को बदलना है, बदल दो तो यहां मैं प्लस रखूंगा, यहां माइनस रखूंगा। क्या सॉल्यूशन हो सकता है भाई? बारह गुना चार बटे सत्ताईस करोगे तो ये नहीं कटने वाला, पॉइंट में आएगा, पॉइंट में, क्योंकि बारह चौक अड़तालीस, सत्ताईस से भाग नहीं जाएगा अड़तालीस में, तो फर्स्ट ऑप्शन हो गया गलत, गलत। तो माइनस और भाग को बदल दो, यहां भाग रखूंगा, यहां माइनस रखूंगा। सत्रह छिक्के एक सौ दो, और छह प्लस के बारह चौके अड़तालीस माइनस के सत्ताईस प्लस के पाँच, अड़तालीस और छह चौवन, चौवन और पाँच होते हैं उनसठ, उनसठ में से सत्ताईस घटाऊंगा तो कितना बचा, कितना बचा, बत्तीस बचा भैया, बत्तीस, थर्टी टू, थर्टी टू ये आ गया ऑप्शन नंबर बी की सहायता से। बेटा चैप्टर, चैप्टर में कुछ नहीं है, केवल गुणा भाग जोड़ घटाना है, लेकिन टाइप कई है, वो सारी टाइप मैं आपको दिखा दूंगा, है ना। हर टाइप का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा और हर टाइप से क्वेश्चन आता है। सर ये चेंज करने वाला चिन्ह वाली टाइप हमारे समझ में नहीं, बेटा एक क्वेश्चन आएगा, थोड़ा सा प्रयास करो समझने का, सीखने का, करना कुछ नहीं होता, केवल गुणा भाग जोड़ घटाना है, कुछ नहीं करना, इसके अलावा कुछ करना है क्या मुझे बता दो। अरे जैसे बोल रहा है ऐसे उठा के रख देना है, बस कैलकुलेशन ही तो है, उसी पर आपको फोकस करना है। नेक्स्ट, किन दो संख्याओं, अब की बार संख्या की बात कर रहा है, अंक नहीं, यानी कि डिजिट चेंज नहीं करनी, क्या चेंज करना है, संख्या बदलनी है पूरी की पूरी, डिजिट को चेंज मत करना। किन दो संख्याओं को आपस में बदलने पर निम्नलिखित व्यंजक का मान इक्यासी हो जाएगा, अर्थात बराबर में इक्यासी हो जाएगा। वो ये कहना चाह रहा है, वो ये कहना चाह रहा है। देखो जरा, सत्ताईस और छह को बदल दो, यहां छह रख दो, यहां सत्ताईस रख दो, क्या सात सौ उन्नीस में सत्ताईस से भाग जा पाएगा? सत्ताईस से भाग चेक करो जरा, मुझे तो नहीं लग रहा कि कट रहा है भाई, नौ सात सोलह और एक सत्रह नहीं कटेगा ये, ये तो नहीं कटने वाला। फर्स्ट ऑप्शन यहीं पर हटा देना, फर्स्ट ऑप्शन यहीं पर हटा देना। चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ, दूसरे वाले की तरफ। सात सौ अट्ठानवे और सात सौ उन्नीस को बदल दो, यहां सात सौ उन्नीस रखूंगा और यहां पर सात सौ अट्ठानवे रखूंगा। सात सौ अट्ठानवे, सात सौ उन्नीस, सात सौ अट्ठानवे बदल दिया। क्या मैं छह से काट पाऊंगा? काट दो, छह एकम छह, छह तिया अट्ठारह, छह तिया अट्ठारह, कट गया जी। सात सौ उन्नीस में सात सौ सत्ताईस को आप जोड़ दोगे कितना हो जाएगा? जोड़ दो, नौ और सात सोलह, दो और दो चार, सात सौ छियालीस, सात सौ छियालीस माइनस के और एक सौ तैतीस, एक सौ तैतीस में पांच की गुणा भी तो करनी है अभी, कर दो, पांच तिया पंद्रह, पांच तिया पंद्रह हासिल गया एक, पांच तिया पंद्रह और एक सोलह हासिल गया एक, पांच एकम पांच और एक छह, छह सौ पैंसठ घटाऊंगा, छह में से पांच गया एक, चौदह में से छह गया आठ, भाई इक्यासी बन गया, बन गया इक्यासी। ये थोड़े से कैलकुलेटिव होते हैं, कैलकुलेशन ज्यादा पूछी जाती है और थोड़ा सा मैं कह सकता हूं ये टाइम टेकिंग हो सकता है। एक इसमें टाइम टेकिंग जो होता है सबसे ज्यादा वो कौन सा होता है वो भी आपको दिखाऊंगा।
ऑप्शन नंबर बी यहां पर आंसर आएगा। अगर कैलकुलेशन मजबूत दे दी एग्जामिनर ने तो टाइम टेकिंग बन जाएगा, अगर आसान कैलकुलेशन है तो जल्दी भी हो जाता है। नेक्स्ट देखो, वर्तमान समय में एसएससी इन वाले टाइप्स को पूछ रही है, दो इक्वेशन देकर, दो इक्वेशन देकर आंसर आपसे निकलवाएगी दो इक्वेशंस का। तो आपको करना कुछ नहीं है भैया, कोई सी भी एक इक्वेशन को सॉल्व करके देख लो, क्योंकि सारे ऑप्शनों में फेर बदल दिया हुआ है, तो एक ही सॉल्व कर लो, दूसरी सॉल्व करनी नहीं है फिर, समझ रहे हो ना। गुणा तथा प्लस को बदल दो, जहां गुणा है वहां आप प्लस रखोगे, ठीक, और जहां प्लस है वहां गुणा रखोगे। तीन और नौ को बदल देना, जहां नौ है वहां तीन आ जाएगा और जहां तीन है वहां नौ आ जाएगा। बस तो एक ही इक्वेशन सॉल्व करनी है, दूसरे का तो आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं। कर दो तो दो से काटूंगा पूरा पूरा कट जाएगा चार बार, सात और तीन दस हो गया, चार नाम छत्तीस हो गया, छत्तीस, और दस में से छत्तीस घटाओगे भैया कितना बचेगा बताना जरा। दस में से छत्तीस घटाओगे तो माइनस के छब्बीस, माइनस के छब्बीस, तो माइनस का छब्बीस तो एक ही मात्र ऑप्शन पे है सी वाले पर। तो मैं क्यों दूसरी को सॉल्व करूं, क्यों टाइम वेस्ट करूं अपना, क्योंकि एक ही तो ऑप्शन पे है, एक ऑप्शन पर है, यही आपका राइट आंसर होगा, यही आपका एकदम राइट आंसर होगा भैया। चलो ये है वो टाइम टेकिंग क्वेश्चन जिसमें थोड़ा सा समय लगता है, जिसमें थोड़ा सा भैया समय ज्यादा लगता है, ज्यादा। चेक करो, चेक करो फटाफट से, भाग तथा प्लस, क्योंकि यहां चारों ही ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे बेटा, चारों ऑप्शन, चार इक्वेशन है तो चार सवाल हो गए, चार क्वेश्चन हो गए, तो अब चार क्वेश्चन में जितना समय लगेगा उतना तो यहां लगेगा। तो इस क्वेश्चन को कहते हैं थोड़ा सा टाइम टेकिंग क्वेश्चन। भाग तथा प्लस स्किप करना चाहो कर सकते हो अगर ऐसा आए तो, लास्ट के लिए, लास्ट के लिए, क्योंकि पता है कर तो आप सभी लोग इसको, है ना, कहीं ऐसा ना हो ये ज्यादा टाइम खा जाए इसके चक्कर में फिर मैथ के क्वेश्चन रह जाएं या हिंदी के रह जाएं या जीएस के रह जाएं, ठीक है। चलो भाग और प्लस क्या बात बनने वाली है, फर्स्ट ऑप्शन पे रखूं, यहां तो प्लस रख दूंगा और यहां भाग रख दूंगा। वो ये कहना चाह रहा है दो से काटूंगा अट्ठारह कटेगा पूरा पूरा नौ बार, और नौ छिक्के चौवन, चौवन में तीन जोड़ूंगा तो सत्तावन, सत्तावन में से सात घटाऊंगा तो पचास। ओ भैया ये तो फर्स्ट वाले से ही आ गया, तो इसका अर्थ क्या हुआ, ये तो दस सेकंड में ही हो गया फिर, ये तो दस सेकंड में ही हो गया। क्यों? क्योंकि पहला ही ऑप्शन आंसर आ गया। अगर चौथा होता तो दस दस बीस, दस या तीस, दस चौके चालीस खा जाता, चालीस चालीस खा जाता second. Option number A, option number A right होगा। चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ। आगे क्या है? Venn diagram. ओ भैया वेन डायग्राम मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है, मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है वेन आरेख। पूछती है एसएससी इस चैप्टर से क्वेश्चन। दो टाइप से आता है, दो टाइप से, दोनों ही टाइप के क्वेश्चन कराऊंगा, दोनों ही टाइप को फिनिश कराऊंगा बिल्कुल बिल्कुल बेहतरीन तरीके से। I love this chapter. ओ वाह गजब, अरे अति सुंदर है ना वेन डायग्राम। चलो जी, क्या कह रहा है वेन डायग्राम? यहां आपको कुछ ऑप्शंस दिए जाएंगे, कुछ शब्द दिए जाएंगे, उन शब्दों के अनुसार आपको एक डायग्राम बनाना होगा। और डायग्राम की एक मैंने आपको चीज बताई थी, रिलेशन बिटवीन टू वर्ड्स, दो शब्दों के बीच में संबंध स्थापित करना, दो शब्दों के बीच में। कैसे? मक्का हल्दी, मक्का अलग है, हल्दी अलग है, नन वाला रिलेशन। टर्मरिक, हल्दी मसाले, सारी हल्दी मसाले होती हैं, सारी हल्दी मसाले में क्या मसाले, मक्का मसाले होती है, नन वाला रिलेशन, नन वाला रिलेशन। अर्थात जितनी भी जितनी भी हल्दी है, जितनी भी टर्मेरिक है, वो सारी की सारी स्पाइसेस के अंदर आएगी। और भैया कॉर्न, कॉर्न जाएगा बिल्कुल अलग, बिल्कुल अलग। तो आपका आंसर क्या आया बताना जरा, बताओ जरा, चेक करो। Option number first, option number भैया फर्स्ट बिल्कुल राइट है, बहुत सही जवाब। नेक्स्ट, अविवाहित, अविवाहित जिसकी शादी ना हुई हो, पुरुष और वकील, पुरुष और वकील। कैसे? अविवाहित पुरुष और वकील के बीच में बनाओ भैया जरा डायग्राम, मुझे बताना जरा फटाफट से क्या होने वाला है आपका आंसर, क्या होने वाला है आपका आंसर, स्पीड में बता दो, स्पीड में बता दो आपका सही जवाब क्या है रे भैया, तेजी के साथ। ऊपर दिखाना, ठीक है।
चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार। अविवाहित भैया, अविवाहित पुरुष भी हो सके, स्त्री भी हो सके, तो ये तो हो गया अनमैरिड का, है ना, मैन भी हो सके और भैया वोमेन भी हो सके, ठीक। वकील, वकील पुरुष भी हो सके, महिला भी हो सके, वकील अविवाहित भी हो सकता है। तीनों के बीच में सम वाला रिलेशन है, सम वाला। तीनों के बीच में कैसा रिलेशन? सम वाला। तो option number first, option number first हमारा बिल्कुल राइट होगा। चलो जी अगला क्वेश्चन आपके सामने देखो जरा, कौन सा विकल्प सही है, कौन सा विकल्प सही है। अब की बार एक डायग्राम देकर उस पर ऑप्शन पूछवा लेता है कि कौन सा ऑप्शन के लिए ये डायग्राम सबसे बेस्ट होगा, ये डायग्राम सबसे बेस्ट होगा किस ऑप्शन के लिए, किस ऑप्शन के लिए। ऊपर देखिए भाई, ऊपर दिखाओ। विकास सिंह वेट करो बेटा, वेट करो थोड़ा सा, आपके क्वेश्चन का आंसर भी आपको जल्दी ही मिलेगा, ठीक है, ठीक है। दाल काला चना जड़, दाल काला चना और जड़ के बीच में डायग्राम बनाओगे। काला चना, जड़ और दाल, काले चने को हम दाल में रख सकते हैं, जड़ अलग आएगा, बिल्कुल गलत, क्योंकि यहां तीनों एक दूसरे के अंदर आने चाहिए। डॉक्टर, नर्स और इंजीनियर, डॉक्टर अलग होता है, नर्स अलग होता है, इंजीनियर अलग होता है, तीनों अलग अलग, गलत। मुद्रा रुपया, रुपये को आप मुद्रा में रख दोगे, चीन एक देश है, अलग हो जाएगा, गलत गलत। लड़का, पुरुष और मनुष्य, जितने भी लड़के हैं, जितने भी लड़के हैं बॉयज है ना, उनका जेंडर क्या है? मेल, यानी कि वो पुरुष हैं। जितने भी लड़के हैं वो सारे के सारे मेल के अंदर आएंगे, है ना, पुरुष के अंदर, मेल के अंदर। और मनुष्य, मनुष्य ह्यूमन के अंदर ये सारे हैं, ह्यूमन के अंदर ये सारे हो जाएंगे, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा सही? लास्ट वाला, लास्ट वाला ऑप्शन एकदम राइट होगा। नेक्स्ट, इंजीनियर, खिलाड़ी और कवि के बीच में डायग्राम बनाओ। इंजीनियर, इंजीनियर, खिलाड़ी और कवि के बीच में डायग्राम बनाओ। क्या डायग्राम होगा यहां पर? चेक करेंगे सभी लोग, चेक करेंगे सभी लोग फटाफट से। इंजीनियर, खिलाड़ी और कवि, क्या क्या इंजीनियर खिलाड़ी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, है ना। क्या खिलाड़ी कवि हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। क्या कवि इंजीनियर हो सकता है? इंजीनियर भी हो सकता है। तो आपके लिए हिसाब से कौन सा सही है भैया? इंजीनियर। इंजीनियर भैया क्या खिलाड़ी प्लेयर भी हो सकता है और और प्लेयर भैया पोइट भी हो सकता है और साथ की साथ इंजीनियर भी हो सकता है। तो ये दो नंबर वाला ऑप्शन आपका राइट है। एक, दो, तीन, चार, थोड़ा ऐसे लिखे हुए थे ऑप्शन, ये एक, ये दो और ये भैया तीन, इनकी पहचान कर लेना। हालांकि एग्जाम में आपको बिल्कुल सही लिखा मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट, पहचानो, पहचानो फटाफट से। माताएं, माताएं विक्रय प्रबंधक और पुरुष के बीच में डायग्राम बनाना है। माता विक्रय प्रबंधक क्या होता है? सेल्स मैनेजर जिसको हम बोलते हैं, है ना, सेल्स मैनेजर। और मैन पुरुष, माता तो पुरुष नहीं हो सकती, माता और पुरुष के बीच में तो कोई संबंध ही नहीं होने वाला है ना। तो यहां से यहां तक जाओगे तो नन वाला रिलेशन होगा, नन। इसका अर्थ है एक डायग्राम अलग आएगा, अन्य दो से, ठीक। अब माता सेल्स मैनेजर हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। पुरुष सेल्स मैनेजर हो सकता है, बिल्कुल। तो जो सेल्स मैनेजर है वो तो बीच में रख देना, और एक तरफ माता वाला डायग्राम, मदर वाला, और एक तरफ पुरुष वाला डायग्राम, पुरुष वाला, ठीक है। ऐसे काटता हुआ बनेगा ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन भैया, तीन दिया आप लोगों ने, तीन दिया आप लोगों ने, बिल्कुल सही जवाब। तो जिनका तीन है उनका बिल्कुल ठीक जवाब है, बिल्कुल शानदार। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने 95, 95 फटाफट से देखेंगे सभी लोग। कॉर्नफ्लेक्स, कॉर्नफ्लेक्स मक्का जो होती है, है ना, है ना, कॉर्नफ्लेक्स जो मक्का के बनते हैं, मक्का के दाना होता है ना, मक्का होती है। जीरा और बैंगन, जीरा और बैंगन, भैया कौन सा डायग्राम इसके लिए बेस्ट होने वाला है? डायग्राम का नंबर मैं लिख देता हूं, एक नंबर, ये दूसरा नंबर, ये तीसरा नंबर और ये चौथा नंबर। आप लोग बताओ कौन सा सही है, आप लोग बताओ कौन सा सही है। कॉर्नफ्लेक्स, कॉर्नफ्लेक्स जीरा होता है क्या? नहीं। क्या जीरा बैंगन होता है? नहीं। क्या बैंगन कॉर्नफ्लेक्स हो सकता है? नहीं। ये कॉर्नफ्लेक्स हो गया, ये जीरा हो गया, जीरा क्यूमिन, और बैंगन भैया एक प्लांट बिल्कुल अलग आएगा, बिल्कुल अलग। ऑप्शन नंबर दो, तीनों अलग अलग होने वाले हैं, तीनों बिल्कुल अलग अलग हैं, एकदम सही जवाब। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। Surgeon doctor plumber, surgeon doctor और प्लम्बर के बीच में डायग्राम बनाओ भाई फटाफट से। गर्म पानी।
सर्जन, डॉक्टर और प्लम्बर के बीच में डायग्राम बनाना है भैया, बना दो तो जरा। बात आती है सर्जन और डॉक्टर की। क्या सर्जन डॉक्टर हो सकता है, डॉक्टर प्लम्बर हो सकता है? भाई जितने भी सर्जन है ना, जितने भी सर्जन हैं वो सारे के सारे डॉक्टर ही हो गए हैं। वो सारे के सारे क्या होते हैं, वो डॉक्टर ही तो होते हैं। उनको बढ़ई नहीं बोल सकते, उनको मिस्त्री नहीं बोल सकते, उनको उनको आप लोहार सुनहार है ना कुछ ऐसे नहीं बोल सकते। वो क्या है, सर्जन। सर्जन भैया क्या होता है, डॉक्टर होता है। प्लम्बर क्या होता है, प्लम्बर भैया अलग है, पानी की फिटिंग विटिंग वगैरह करने वाला। तो कौन सा सबसे बेस्ट है? अच्छा इस पे नंबर ही नहीं लिखे, ओ भाई चलो, ये ए, ये बी, ये सी और ये डी। बताना जरा कौन सा सही है, कौन सा सही है? क्या ये है? नहीं, आपका तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट है, option number B, option number B. भाई अति सुंदर, अति सुंदर। ऊपर दिखाना, ऊपर दिखाना, एक कह रहा बैंगन की सब्जी में जीरा गिरा है। <laughs> ज्योति सक्सेना, बेटा सब्जी मैंने भी बनती देखी है, बनाई भी है, लेकिन बेटा वो उसमें डलता है, आप बैंगन को जीरा नहीं कह सकते, है ना। क्या आपने सुना है कि कुछ बैंगन जीरे हैं? है जी, कुछ जीरा बैंगन है, समानता है क्या, कोई सिमिलरिटी है? नहीं है ना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन अगली टाइप के साथ, अगला क्वेश्चन अगली टाइप के साथ, वेन डायग्राम की दूसरी टाइप। सीन टू लगा देना भाई, इन क्वेश्चनों पर थोड़ा साफ दिख जाएंगे बच्चों को, ठीक है, साथ की साथ। चलो भाई देखो जरा फटाफट से, सीन टू लगवा रहा हूं, आप साथ के साथ देखते चलो। अब साफ दिख रहा होगा, चेक करो पूछा क्या गया है। करो। कितने कितने काले लाल हैं, कितने काले जो हैं वो लाल हैं भैया। तो एक तो काले वाले डायग्राम में होना चाहिए पहली बात, एक तो काले वाले डायग्राम में, और साथ की साथ किसमें, लाल वाले में, रेड, रेड वाले में। ये रहा रेड वाला। इन इन दोनों में जो आ रहा होगा ना वो आपका आंसर होगा, क्योंकि उसने मना नहीं किया किसी के भी लिए। अगर वो कहता कितने काले केवल लाल हैं, केवल लाल, तो आप बारह दे देते। दो चीजें बन जाती हैं बेटा, दो चीजें बन जाती हैं। मेरी बात सुनना, मैं दोनों ही क्वेश्चन लिख रहा हूं यहां पर, है ना, ध्यान से देखना। कितने काले लाल हैं, और एक बनता है क्वेश्चन कितने कितने काले, कितने काले केवल लाल हैं, केवल ओनली लाल है। ये दो तरीके से आता है बेटा, दोनों में कंफ्यूजन दूर कर रहा हूं क्योंकि एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है। अगर पूछ रहा है केवल, तो केवल वाले में तो केवल उसी में आने चाहिए, लाल में और काले में, और किसी में नहीं होना चाहिए। तो अब बाकी आप पीले के हटा दोगे, बचेगा बारह। तब इसका आंसर क्या होगा बेटा, बारह होगा, है ना। कितने काले केवल लाल हैं, है ना। लेकिन इसने पूछा था कितने काले लाल हैं, तो यहां इसमें काले में और लाल में जो दोनों आ रहे हैं वो आपके आंसर होंगे सोलह प्लस के बारह, अर्थात सोलह प्लस के बारह, यहां पर आंसर होगा अट्ठाईस, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट आपका option number C, option number C. कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को हो तो बता दो, क्लियर है ना। चलो जी, बहुत शानदार, बहुत ही गजब। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर मुझे बताओ, सीन टू लगा दो भाई, चेक करेंगे कितने वर्ग केवल लाल हैं, जिसकी बात कर रहा था वही चीज आ गई आपके सामने। How many squares are only red, only red होने चाहिए, है ना। कितने वर्ग केवल लाल हैं, ऐसे वर्ग बताओ। तो पहले तो वर्ग को ढूंढोगे, ऐसे वर्ग बताओ, ये रहा वर्ग वाला डायग्राम, जो जो केवल लाल है, केवल लाल, तो इसका अर्थ है वो पंचभुज में नहीं होना चाहिए, वो इसके लिए मना कर रहा है दूसरे वे में, पंचभुज में नहीं होना चाहिए, इसमें हमारा आंसर नहीं होगा, है ना। तो अब अब लाल वाले में और वर्ग वाले में बचा क्या, ये बच रहा भैया दो नंबर, जो दोनों में आ रहा है, option number D, option number D. बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन जवाब। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन अगली टाइप के साथ सीन टू लगा दो, थोड़ा साफ दिखेगा क्योंकि छोटा चित्र बना हुआ है। जल्दी से लगाओ, जल्दी से। देखो भाई, अच्छे ढंग से पढ़ो और क्वेश्चन में पूछा क्या गया है एक चीज को अच्छे से नोट कर लेना, वो बोल क्या रहा है। दिए गए वेन आरेख के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कथन, लो डार्क कर दिया है, अब गलती मत कर देना वरना पिट जाओगे मेरे हाथों से, वरना पिट जाओगे अगर गलती कर दी मेरे भाई आपने, ठीक है। पहचान करनी है आपको, क्वेश्चन पढ़ना है पहले अच्छे ढंग से। ऊपर दिखाना बस।
सुधीर यादव कह रहे हैं छियानवे में डी होगा, सारे डॉक्टर सर्जन नहीं होते। बेटा मैंने बोला ही नहीं सारे डॉक्टर सर्जन होते, मैंने बोला सारे सर्जन डॉक्टर होते हैं। आप उल्टा बोल रहे हो, आप ध्यान से देखो। मैंने बोला सारे सर्जन डॉक्टर होते हैं, मैंने ये नहीं बोला कि सारे डॉक्टर सर्जन होते हैं। आप उल्टा बोल रहे हो। चलो भाई चालू करो। उसने बोला वेन आरेख के आधार पर कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, अर्थात जो गलत है, जो गलत है वो वो आपको बताना है, वो आपको बताना है जो गलत है। वह सफेद जो केवल संतरी है दस है, वह सफेद, वह सफेद, ये रहा सफेद, वह सफेद जो केवल संतरी है, केवल संतरी यानी कि लाल नहीं होना चाहिए फिर तो वो दस है क्या? बिल्कुल दस है, बिल्कुल दस है। आप कहोगे ये वाला तो राइट हो गया जी। चलो जी अब चलूंगा मैं अगले वाले की तरफ। वह संतरी जो सफेद तथा लाल दोनों हैं की संख्या तेरह है। सफेद तथा लाल दोनों होने चाहिए, लाल भी होना चाहिए सफेद भी होना चाहिए, दोनों हैं, दोनों की संख्या तेरह, तेरह है क्या भाई? ये तो लाल और सफेद वाले तो ग्यारह और नौ बीस, और इसने क्या, वह संतरी जो सफेद तथा लाल, संतरी भी होने चाहिए, संतरी भी होने चाहिए, तो ग्यारह है, ग्यारह, ग्यारह है, ग्यारह, और ये कह रहा है तेरह, गलत बोल रहा है ये, ये गलत बोल रहा है, झूठ बोल रहा है इस बात को, झूठ बोल रहा है इस बात को। आगे चलोगे, संतरी की कुल संख्या इक्यावन, संतरी में, संतरी में इक्यावन आ रहे हैं क्या? चौदह और दस चौबीस और सोलह चालीस और ग्यारह इक्यावन, बिल्कुल राइट है, बिल्कुल राइट है। तो उसने गलत वाला पूछा था मेरे भाई, कौन सा पूछा था? गलत वाला। कौन सा है गलत वाला? Option number B, option number B हमारा राइट होगा आंसर। चलो दोस्तों बेटा अभी थोड़ी देर के लिए जो है ना वो पोल अभी नहीं लगाऊंगा मैं, क्योंकि पोल के लिए जो स्टूडेंट है ना, हाँ, और वो मैं आपको बता दूं वो किस खुशी में नहीं लग रहा पोल अभी थोड़ी देर के लिए मैं बता दूं। आ, बात है ऐसी, अंकित सर की जो गुड़िया है उनकी बेटी जो है नायरा, उसका जन्मदिन है, तो उसके जन्मदिन के उपलक्ष्य में बेटा यहीं मंदिर पर पास में भंडारा रखा गया है, है ना, भंडारा रखा गया है, और उस भंडारे में ये इस, आ, सभी जो हमारे स्टाफ वाले हैं वो गए हुए हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि पोल के लिए ज़्यादा मैसेज मत करना कि पोल लगाओ पोल लगाओ, तो बेटा पोल के लिए, पोल के लिए मत करना, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, जन्मदिन की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं हैं बच्ची के लिए, बिल्कुल शानदार तरीके से। भंडारे में चल रहे हो तो बताओ, आ जाओ जल्दी से, ठीक है। तो हम अपनी क्लास रेगुलर रखते हैं आगे की तरफ। तो पोल अभी थोड़ी देर के लिए नहीं लगेगा, जैसे ही वो आ जाएगा मैं पोल भी लगवा दूंगा, ठीक है। चलो तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बेटा। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा भैया, अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। कितने भारतीय उद्योगपति ऑटो का निर्माण करते हैं किंतु स्टील उत्पादक नहीं है? ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को, बताओ। चलो जी, एक कह रहा भंडारे के दीवाने। अच्छा ये इसमें एक चीज छूट गई है, ये इंडस्ट्रियलिस्ट हो गया, ऑटो मेकर्स हो गया, स्टील प्रोडक्ट, और ये इंडियन, ये इंडियन है भाई, ठीक है, ये इंडियन वाला डायग्राम है लास्ट में। कितने भारतीय उद्योगपति, कितने इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और ऑटो का निर्माण करते हैं किंतु स्टील उत्पादक नहीं है। पहली बात, जिसके लिए मना किया जाए आप क्या करते हो, उसको हटा देते हो। जिसके लिए मना किया जाए, स्टील उत्पादक नहीं होना चाहिए, स्टील प्रोडक्ट वाले को क्या करोगे आप, डिलीट कर दोगे। जो स्टील प्रोडक्ट वाला है वो आपका आंसर आपको नहीं दे सकता, नहीं दे सकता। अब बाकी तीन में होना चाहिए, बाकी तीन में होना चाहिए, इस वाले में भी है ना, उद्योगपति, भारतीय और ऑटो मेकर्स, है ना, ऑटो का निर्माण करने वाले। तीन डायग्राम में क्या आ रहा है आपका, यहां पर छह आया हुआ है, सिक्स, यही आपका आंसर होगा option number B, option number B एकदम राइट। चलो भैया, शतक लग चुका है, सैकड़ा, और अगला चैप्टर भी आपके सामने स्टार्ट है, important repeated series, repeated series, इसको बेटा एसएससी पूछती है कई बार, कई एग्जामों में। सर जी आप भी भंडारा खा लो। हाँ बेटा मैं क्लास के बाद जाऊंगा, है ना, मैं क्लास के बाद जाऊंगा निश्चित रूप से, ठीक है। दरअसल खीर आ चुकी है, अगर देखोगे तो आप, ये मेरे लिए खीर आ चुकी है, आपको खानी हो तो बेटा ये लो, मेरी तरफ से आपके लिए, ठीक है। मैं अभी बाद में खाऊंगा क्योंकि गला खराब हो जाएगा, फिर क्लास में दिक्कत हो सकती है, बाद में खाऊंगा आराम से पेट भर के। जिसके तुमको पता है मीठे से मुझे कितना प्यार है, और फिर भैया ऐसे तंबूरा जो है ऐसे हो जाएगा। चलो आगे की तरफ चलते हैं। रिपीटेड सीरीज का कहना क्या होता है?
रिपीटेड सीरीज में हमको एक चीज पर ध्यान देना है, बस नंबर ऑफ लेटर काउंट करने हैं, सबसे पहला काम number of letter. Number of letter में क्या होता है, सारे लेटर्स को काउंट करो, फिर उसके पेयर बनाओ, उनको अलग अलग तोड़ दो। तीन दो पांच दो सात तीन दस और दो बारह, टोटल बारह अक्षर हैं, तो या तो चार चार के जोड़े बनेंगे या तीन तीन के। बारह पर कितने के, या तो चार के जोड़े या तीन के जोड़े। तीन गुणा चार करोगे या चार गुणा तीन करोगे, ठीक है। तो पहचान करो भैया, पहचान करो। एक दो तीन चार पर तोड़कर देखा, एक दो तीन चार पर तोड़कर देखा, पहला एच, पहला खाली, पहला खाली, दूसरा खाली, दूसरे पर पी, दूसरे पर पी, तो मैं दूसरे पर पी रख दूंगा। एच पी एस के अकॉर्डिंग चलूंगा, H P S, H P S और लास्ट में सी है तो यहां भी सी रख देना। H P S C, H P S C, H P S C, तो P C H C H S, जो खालिस्तान पर आए हैं उनको रख दो, P C H C H S, P C H C H S, P C H C H S, option number A, option number A एकदम राइट है, एकदम शानदार, ठीक है। चलो जी बढ़ते हैं आगे की तरफ, बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, चेक करो भाई, चेक करो क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का। सही जवाब बताएंगे सभी लोग, सभी लोग सही जवाब बताएंगे क्या होने वाला है। नंबर ऑफ लेटर चार, तीन सात, तीन दस, तीन तेरह, तीन सोलह और चार बीस, टोटल बीस बने, या तो चार के जोड़े या पांच के जोड़े। पहचान करो, एक दो तीन चार पांच, क्योंकि क्यू यहां पर है तो क्यू यहां पर है, मैं पांच पर ही तोड़ूंगा इसको। एक दो तीन चार पांच यहां, एक दो तीन चार पांच यहां पर। भैया फटाफट से चेक करो, चेक करो, क्यों क्यों और यहां पर क्या आएगा भैया, यहां पर भी फिर क्यों ही आएगा, ऐसे ही तो करना होता है। दूसरा खाली है, दूसरे पर आर, दूसरे पर आर, तो यहां दूसरे पर आर रख दूंगा और इधर दूसरे पर आर रख दूंगा। Q R T J, Q R T J, last में सी, सी रख दूंगा। Q R T J C, Q R T J C, Q R T J C बन गई। क्यू आर टी, वॉइस नहीं आ रही, वॉइस ठीक तो है बेटा, वॉइस आ रही है ना सबको? पहले बताओ यार, तुम डरा देते हो एक साथ है। वॉइस आ रही है ना?
चलो ठीक है, मैं डर गया, एक ने बोला कि वॉइस नहीं आ रही। R C T, R C T एकमात्र ऑप्शन में है, इसको टिक करोगे और आप चलोगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है ना, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 103, क्वेश्चन नंबर 103 देखो जरा। सर आपने मजा खड़ा कर दिया, ठीक है, अभी तो और मजा खड़ा होएगा बेटा जब नॉन वर्बल चलेगी, है नॉन वर्बल समझ रहे हो, आकृति वाले क्वेश्चन, वो बहुत अच्छे। एसएससी तीन क्वेश्चन की संभावना 20 में से आपकी रहेगी एग्जाम में आने की, तीन क्वेश्चन मिनिमम, है ना। तो चेक करो भाई फटाफट से, डब्ल्यू डैश ए टी, सारे लेटर्स चेक करो, टोटल कितने हैं, चार तीन सात तीन दस तीन तेरह और दो पंद्रह। पंद्रह पर कितने के पेयर बना दूं, पांच पांच के बना दूं, एक दो तीन चार पांच, मैं यहां पर तोड़ दूंगा, ब्रेक कर दूंगा, एक दो तीन चार पांच। लो भैया, W W W W W W, नाम हमारा होता अबलू बबलू डब्लू है, तो हम भी खा रहे होते लड्डू, कहाँ, भंडारे में। चलो, यानी कि बचपन की यादें दिला रहा हूं, बचपन की, बचपन में अबलू बबलू डबलू, ठीक है, ऐसे ही तो नाम रख रहे, चिंटू सोंटू मोन्टू। चलो जी देखो भाई जरा फटाफट से देखेंगे सभी लोग, फटाफट से देखेंगे सभी लोग। डब्लू डब्लू डब्लू, आगे चलोगे, दूसरा यहां खाली है, इधर एक्स है तो इधर आप एक्स रखोगे, W X A T Q है, W X A T Q, W X A T Q, W X A T Q. खाली स्थान पर जो जो चीजें आई हैं, एक्स आया है, क्यू आया है, ए आया है, टी आया है, डब्लू और एक्स, आप इनको रख दोगे तो आपको आपका आंसर मिल जाएगा। X Q A T, X Q A T W X, option number first, option number first जो आपका बिल्कुल शानदार है, बिल्कुल शानदार, बिल्कुल जबरदस्त, ठीक है। गुलाब जामुन, अरे क्यों मुंह में पानी ला रहे हो, हैं? हो तो बता दो, आऊं फिर मैं। चलो नेक्स्ट, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूं जिससे कि बिल्कुल ही साफ दिखाई दे आपको, ठीक है। ये लो, ये लो भैया, फटाफट से चेक करो सभी लोग। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना क्योंकि ऐसा क्वेश्चन एसएससी पूछती है मेरे भाई, पूछती है, ध्यान से करना, ध्यान से, <coughs> स्पीड से सर।
चलो T U V T check करेंगे सभी लोग कैसे आप इसको सॉल्व करते हो। चार पांच चार नौ और एक दस, दो बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस। ओ भाई अब की बार तो उन्नीस अक्षर हैं, तो उन्नीस पर कैसे पेयर बनेगा, उन्नीस पर कैसे पेयर बनेगा? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार है ना, बहुत ही शानदार। टी यू वी, लो बन गई बात। ये अलग ही लॉजिक है, अलग ही। कैसे? आपके पास तीन ही अक्षर हैं टी यू वी, पहले उनको सिंगल सिंगल लिखा गया, single single T U V, फिर उनको डबल डबल करके लिखा जाएगा, double T double U double V, फिर तीन तीन बार ट्रिपल टी ट्रिपल यू और ट्रिपल वी, ऐसे ही तो लिखेगा। पहले तो सिंगल सिंगल, फिर डबल डबल, फिर ट्रिपल ट्रिपल, तीन तीन बार, तीन तीन बार। तो यहां टी आया, फिर टी आया, फिर यू आया, फिर वी आया। Double T U V, double T U V, option number D, option number D. बताओ क्वेश्चन है जबरदस्त या नहीं? ऐसे ही पूछती है एसएससी कभी कभी। एक और टाइप है इसमें जो पूछेगी इंपोर्टेंट, वो भी अभी दिखाऊंगा। एक और टाइप जो इंपोर्टेंट है ना, वो भी वो भी अभी आएगा। चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार। ये देखो जरा, ये देखो, ये रही वो टाइप जिसकी बात कर रहा हूं, ये रही वो टाइप जिसकी मैं बात कर रहा हूं। चेक करो। चलो फटाफट से बताओ किसी को कोई भी परेशानी हो तो। उमाकांत सर आज पहली बार कमेंट पढ़ा है, चलो ये तो अच्छी बात है, ये तो अच्छी बात है। T G dash W U G R, O भाई चेक करो सबसे पहले कितने अक्षर हैं, दो तीन चार सात और एक आठ और तीन ग्यारह और एक बारह, बारह और चार सोलह, चार चार के जोड़े बना दूंगा तुरंत, एक दो तीन चार और एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ऐसे। पहला टी, पहला टी, पहला यू, पहला वी, पहला डब्लू, प्लस वन कर रहा है, प्लस वन। टी के बाद यू, यू के बाद वी, वी के बाद डब्लू, इसमें से भी गायब कर सकता था कोई सा एक वाला। दूसरा जी जी जी, तो यहां भी जी रख देना, जी आ जाएगा।
तीसरा खाली, तीसरे पर आर, आर और इधर भी आर है तो मैं यहां आर रख दूंगा। T G R W, U G R W, V G R W, W R W G R W, last में तो डब्ल्यू है, तो चेक करो खाली स्थान पर क्या आया, आर आर डबल डब्ल्यू और जी, आर डबल डब्ल्यू और जी। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 104 समझ में नहीं आया। 104 में क्या था मेरे भाई? आपके पास तीन अक्षर थे, तीन अक्षर। फर्स्ट टाइम में तीनों को सिंगल सिंगल लिखा गया है, सेकंड टाइम में तीनों को डबल डबल बार लिखा गया है और थर्ड टाइम में तीनों को ट्रिपल ट्रिपल टाइम्स, तीन बार टी यू वी। फिर संख्या बढ़ गई, दो बार टी, दो बार यू, दो बार वी, तीन बार टी, तीन बार यू, तीन बार वी, फिर चार बार टी, चार बार यू, चार बार वी, ऐसे चल रही थी सीरीज। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे यहां से स्टार्ट होती है non verbal. Non verbal reasoning यानी कि जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी एग्जाम में, तीन से चार क्वेश्चन तक की संभावना होगी। और कौन कौन से चैप्टर वो मैं बताता चलूंगा आपको, कौन कौन से चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखो जरा फटाफट से भैया, नॉन वर्बल reasoning. चलो जी, पहले एक मोटिवेशनल आपके लिए ध्यान से पढ़ो भैया, ये क्या चीज है। अक्सर ख्वाहिशों के ख्वाब हर दिल में पलते हैं, अक्सर ख्वाहिशों के ख्वाब हर दिल में पलते हैं और इतिहास वही लिखते हैं जो तूफानों में भी आगे बढ़ते हैं, है ना। इतिहास वही लिखते हैं जो तूफानों में भी आगे बढ़ते हैं, समझ रहे हो ना। तो बेटा आपको कठिनाइयों से डरना नहीं है, घबराना नहीं है किसी भी बात को लेकर, अपनी मेहनत पर पूरा ध्यान देना है, अपने एग्जाम में बिल्कुल रिलैक्स माइंड से जाना है, आराम से तसल्ली पूर्वक पेपर करना। और टाइम का आपको बता दिया है किस प्रकार से आप टाइम को मैनेज करोगे, उसी के अकॉर्डिंग चलना और एग्जाम में आपका सिलेक्शन है। जिसने सारी बातों को फॉलो किया और जिसकी तैयारी आर डब्ल्यू ए पर हुई है ना, वो नहीं डरने वाला किसी से भी। ठीक है, चलो हाँ, इसी बात पर इसी बात पर लाइकों की संख्या भी बढ़ा दो। तो जब है इतनी अच्छी बात आपके लिए मैंने लिखी है तो ये लाइकों की संख्या जल्दी से चालीस हजार के पार करवाई हो फटाफट से, चालीस हजार के पार एक सेकंड में, एक सेकंड में दम लगा दो, पूरा जोर लगा दो एक साथ, एक साथ। जिन्होंने लाइक नहीं किया क्लास को फटाफट से लाइक कर दो। ये लो भैया, नॉन वर्बल आपकी स्टार्ट होती है नॉन वर्बल, तो फटाफट से चेक करेंगे। और पहला ही चैप्टर है सीरीज। नॉन वर्बल का पहला चैप्टर क्या है बेटा? सीरीज है, फिगर सीरीज, आकृति श्रृंखला। आपसे बोला जाएगा कि अगली आकृति कौन सी होने वाली है, अगली आकृति कौन सी होने वाली है।
जल्दी से जल्दी से सभी लोग जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक कर देंगे सभी लोग, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा, है ना। देखो जरा, देखो जरा क्वेश्चन क्या कह रहा है भैया, क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। ये चैप्टर बहुत ही शानदार और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। आ गया होगा आंसर। देखो अब क्या है, अब क्या है लॉजिक। सबसे पहले इस वाले को स्क्वायर को देखूंगा, यहां से उठकर यहां आ गया, ऊपर से नीचे आया, फिर लेफ्ट साइड में चला गया, तो अब मेरे भाई अब जाएगा वो यहां पर, कहां पर, यहां पर। बाकी तीन पे तो सर्कल आएंगे, बाकी तीन पे एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, तो यहां भी एक सर्कल, दूसरा सर्कल, तीसरा। पहली चीज तो ये मैच करना, कहां पर यहां आया हुआ है, यहां भी यहां नहीं आया हुआ तो ये गलत, यहां नहीं आया हुआ ये गलत। दो ऑप्शन मैंने हटा दिए तुरंत। ऐसे ही चेक करना होता है बेटा, गलतियां ढूंढनी होती है ऑप्शंस में। जब ऑप्शंस में आप गलतियां ढूंढोगे तो सही आंसर पर आप पहुंच जाओगे। अब बात आती है, ये तीन त्रिभुज ऊपर की तरफ है और ये एक बीच वाला नीचे की तरफ आ गया। अब तीन ऊपर की तरफ है तो एक नीचे की तरफ आ जाएगा, ऐसे ऐसे आएगा। यहां ये गलती है, option number B, option number B हमारा बिल्कुल राइट होगा। किसी को कोई समस्या नहीं है ना, क्लियर है? तो ये आपका आंसर होगा भैया, option number, option number B. Next, next पर आ जाओ। अगला क्वेश्चन आपके सामने। फिगर को देखो, नॉन वर्बल का अर्थ ही क्या होता है? वर्बल, वर्बल होता है भाषिक, नॉन वर्बल होता है अभाषिक, यानी कि जिसमें भाषा का प्रयोग ना हो। तो इसमें भाषा नहीं है, केवल फिगर आपको दी जाएंगी। चेक करो, पहचान करो क्या होगा आंसर, चेक करो, चेक करो। ऊपर दिखाना भाई, ये कौन है, ऊपर दिखाओ बस। सर लड़कियों का केवल कमेंट पढ़ते हैं, लड़कों का नहीं। कब से पूछ रहा हूं यूपी पुलिस में reasoning का कितना क्वेश्चन आता है? है भैया ये यूपी पुलिस की क्लास चल रही है, यूपी पुलिस की क्लास में पूछिए, पचपन क्वेश्चन आ गए वहां तो, है ना, वहां पचपन क्वेश्चन आते हैं reasoning के। चलो ठीक है, देखो भाई क्या लॉजिक है, क्या लॉजिक है क्वेश्चन में। सबसे पहले आप देखोगे एक सिंगल लाइन, सिंगल, फिर दो लाइन, फिर फिर तीन लाइन, एक दो तीन, फिर चार चार, अब आएगा निश्चित रूप से पेंटागन अर्थात पंचभुज। निश्चित रूप से, निश्चित रूप से हर किसी ऑप्शन में आ रहा है।
एरो ऊपर की तरफ, राइट की तरफ, नीचे की तरफ, लेफ्ट की तरफ, एरो आएगा फिर ऊपर की तरफ। 90 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, पहले ऊपर, फिर राइट, फिर नीचे, फिर लेफ्ट में, फिर ऊपर। ऊपर कितने ऑप्शंस में है? यहां एरो नहीं है, गलत। यहां एरो ऊपर नहीं है, गलत। दो ऑप्शन हटा दिए मैंने, बचे आपके सामने दो ऑप्शन। यहां सर्कल, पहले ये देख लो, एक तीन पांच तीन तीन छह और एक सात, सात के बाद अब नौ का नंबर आ जाएगा। चलो नौ तो दोनों में ही है। वृत्त है, त्रिभुज है, फिर वृत्त है, फिर त्रिभुज है, तो अब तो भैया वृत्त आएगा, सर्कल आएगा, सर्कल। ध्यान से देखो तो एक बार सर्कल, फिर ट्राइएंगल, फिर सर्कल, फिर ट्राइएंगल, तो अब आएगा सर्कल। क्या आएगा? सर्कल वाला ऑप्शन हमारा आंसर होगा। इधर साइड में सर्कल नहीं है, ये गलत। Option number D, option number D हमारा बिल्कुल राइट होगा। हो गया ना, फोर ऑप्शन एकदम राइट। बहुत शानदार मेरे भाई, बहुत शानदार। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। देखो जरा इस पर दिमाग लगाओ, थोड़ा सा लगाओ दिमाग, खर्च करो, चालू करो, दिखाओ भाई, दिखाओ फटाफट से। बहुत शानदार आंसर आना स्टार्ट हो गया। यहां देखो, बाहर चार सर्कल, बाहर तीन सर्कल, बाहर दो, अब तो बाहर एक ही आएगा, बस एक ही तो आएगा। और वो एक आएगा कहां पर, एक आएगा कहां पर? पहले ऊपर वाला गायब, फिर नीचे वाला गायब, फिर इधर वाला गायब, अब आएगा इधर सर्कल, इधर सर्कल आएगा। इतनी बात निश्चित है। यहां नहीं है, यहां नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। अब जीरो ऊपर थी, अंदर वाला सर्कल ऊपर है, फिर नीचे आया, फिर इधर साइड में गया, अब इधर साइड में आएगा छोटा वाला, छोटा वाला इधर साइड में, यहां आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा तो ये गलत, इसमें आ रहा है, ये ठीक है, ये ठीक है। ब्लैक वाले पार्ट को देख लो मैच करके, ब्लैक वाले पार्ट को हम मैच करते हैं तो वो किस प्रकार से, किस प्रकार से आएगा भैया, किस प्रकार से आने वाला है। यहां अंदर की तरफ सर्कल की तरफ, ये सर्कल की तरफ अंदर है, ये ब्लैक वाला सर्कल के साथ है, तो ब्लैक वाला सर्कल के साथ होगा भाई। एक बात का ध्यान रखना, ये ब्लैक वाला सर्कल के साथ होगा। हर किसी में, हर किसी में छोटे वाले सर्कल के साथ ब्लैक हिस्सा था, छोटे वाले सर्कल के साथ ब्लैक पार्ट, छोटे वाले सर्कल के साथ ब्लैक पार्ट और छोटे वाले सर्कल के साथ ब्लैक पार्ट होगा। इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ये गलत। Option number B, option number B right होगा।
है ना। यू के बवाल है गुरुजी, यू सवाल है, बवाल नहीं है। और एग्जाम में वर्तमान समय में पूछ रही है, और एसएससी का ही क्वेश्चन है, मैंने नहीं बनाया अपनी तरफ से, पूछ रही है बेटा, ऐसे ही पूछ रही है एसएससी। और अभी तो और दिखाऊंगा एक और जो भयंकर सवाल आएगा, वो वो बेटा टाइम टेकिंग है, उसको कहोगे आप टाइम टेकिंग क्वेश्चन। चलो जी नेक्स्ट, नेक्स्ट को चेक करो फटाफट से, सीन टू लगा देना भाई साथ की साथ, चेक करो, आंसर बताओ, बताओ भाई बताओ क्या होगा इसका आंसर। पहले दो लाइन, पहले पहले दो लाइन है, दो लाइन, फिर इसको रोटेट किया ऊपर गई दो लाइन, फिर रोटेट किया दो लाइन इधर गई, फिर रोटेट किया फिर इधर आई, फिर रोटेट करूंगा तो दो लाइन नीचे आएंगी, नीचे ऐसे। कितने ऑप्शंस में है? इसमें नहीं है गलत, इसमें नहीं है गलत, इसमें नहीं है गलत, कहानी खत्म, कहानी खत्म, क्वेश्चन का आंसर चुटकियों में, है ना। और ये लाइन बढ़ गई, फिर एक और बढ़ गई, फिर एक और बढ़ गई, इधर एक और बढ़ जाएगी। कहने का अर्थ है ये ऐसे जाकर ऐसे जाकर ये दोनों आपस में मिल जाएंगी, मिल जाएंगी, पूरी हो जाएगी कंप्लीट, है ना भाई। यही तो बच रहा है मिलाने के लिए, बस ये मिल जाएगा, इधर आकर इधर आकर मिल जाएगा। Option number C, option number C. Next, ये अगला क्वेश्चन, ये अगला क्वेश्चन है, देखो भाई, देखो जरा फटाफट से क्या होगा आंसर, बताओ फटाफट से बताओ क्या आंसर होगा मेरे भाई, क्या आंसर होने वाला है। चेक करो, ये तो आप ही करोगे सारी नॉन वर्बल को, मैं तो बस आपको हिंट दूंगा थोड़ा थोड़ा, मैं तो आपको हिंट दूंगा बस थोड़ा थोड़ा। चेक आपको ही करना है सब कुछ, चेक आपको ही करना है भैया सब कुछ। देखो ए बी सी डी तो ई आएगा, ई फॉर एलिफेंट, ठीक है। कितने ऑप्शंस में? इधर जे गलत, इधर ओ गलत, और इधर जे, और पहले ही ऑप्शन भैया एक ही सेकंड में आ गया है तो आंसर। फिर बी दो पर दो और दो चार और दो छह और दो आठ और दो दस पर जे हो जाएगा, जे। अल्फाबेट वाला क्वेश्चन बना दिया, अल्फाबेट। चार चार आठ चार तिया बारह चार चौक सोलह चार पंजे बीस पर टी हो जाएगा। लास्ट सी तीन और तीन छह तीन नौ तीन बारह बारह और तीन पंद्रह पर O, E J T O, E J T O, option number C, option number C, बिल्कुल सही। केशव गुज्जर पर रोकना जरा। सर 109 क्वेश्चन गलत कर दिया, वह तो 45 डिग्री ही घुमा रहा था। अच्छा हाँ, तो अरे हाँ, ओहो ओहो, रुको रुको रुको, एक सेकंड रुकना भाई। ये इधर था, फिर 45 डिग्री घुमाया ऊपर, फिर 45 डिग्री घुमाया इधर, फिर 45 डिग्री। हाँ ये बहुत शानदार बात। तो बेटा 45 डिग्री ही तो घुमाऊंगा, यहां से ऊपर, फिर ऊपर से इधर की तरफ, फिर इधर की तरफ, फिर इधर की तरफ। 45 डिग्री घुमाने पर तो फिर ये आएगा, ये आएगा, ये आएगा, फिर तो ये तो गलत हो जाएगा फिर, है ना। 45 बिल्कुल सही जवाब है, 45 डिग्री, 45 डिग्री रोटेट किया गया है, 45 डिग्री, 45 डिग्री रोटेट कर रहा है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, है ना। ठीक है ठीक है ठीक है, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, ये रहा एक दो तीन, यहां चेक करो, यहां एक क्रॉस में लाइन है, यहां दो लाइन है, यहां तीन लाइन है, अगले वाले में, अगले वाले में आएंगी चार लाइन, चार लाइन। यहां एक सिंगल लाइन मेरे भाई, सिंगल लाइन, ठीक है। फिर फिर डबल लाइन, दो लाइन है, बहुत अच्छे। फिर फिर तीन तिरछी लाइन है और फिर चार आएंगी बेटा इस प्रकार से, है ना। क्यों? यहां भी 45 डिग्री, फिर 45 डिग्री, फिर 45 डिग्री, चार लाइन आ जाएंगी ऐसे। तो ये ऑप्शन गलत और ये ऑप्शन गलत, दो तो कर दो खत्म। एक जीरो दो जीरो, यहां एक, यहां दो, यहां तीन, यहां चार, एक दो तीन चार, चारों कोनों पर, चारों कोनों पर। इसमें नहीं दी गई तो ये गलती है, ये गलती है। ऑप्शन नंबर बी के साथ जाऊंगा, बी वाला एकदम राइट होगा। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को? चलो जी बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। ये रहा, ओ भाई सीन टू लगा देना जरा इस पर। ये है वो क्वेश्चन जिसकी मैं बात कर रहा था भाइयों, देखो जरा, ये अभी एसएससी नहीं पूछा है, सीजीएल के एग्जाम में इस टाइप का आपसे भी पूछा जा सकता है बेटा, बस आप दिमाग लगाओ, हो जाएगा।
काजल सिंह सर कब से विश कर रही हूँ अंकित सर की बेटी को, मेरा कमेंट नहीं पढ़ रहे। बेटा ठीक है, सभी का कमेंट नहीं पढ़ पाऊंगा, है ना। आपने विश किया, बहुत शानदार, बहुत अच्छी बात है, आपको दिल से शुक्रिया, ठीक है, बिल्कुल। लेकिन बेटा सबके कमेंट नहीं पढ़ पाऊंगा ना, ये भी तो प्रॉब्लम है। अगर मैं सबके कमेंट पढ़ूंगा तो फिर क्लास तो फिर ज़्यादा हो जाएगी। चलो देखो जरा क्या लॉजिक है भाई, क्या लॉजिक है। सबसे पहले देखो nine A L S, nine A S L, ऊपर वाले नीचे आ गए क्रॉस में, ऊपर वाले नीचे आ गए क्रॉस में। कैसे, ध्यान से देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये नाइन यहां से उठकर इधर गया, देखो इधर ऊपर वाली जगह पर, और नाइन उधर से उठकर इधर, ये आपका एस जो है इधर आ गया, एल और ए को बदल दिया, एल और ए को बदल दिया क्रॉस में, ठीक है। आगे चलोगे, आगे चलोगे तो बीच वाले दो को पलट रहा है, बीच वाले दो को पलट रहा है, ध्यान से देखो जरा। फिर आगे चलोगे तो यहां से यहां तक जाने पर फिर इन चार को आपस में चेंज कर रहा है, इन चार को ध्यान से देखो। पहले पहले शुरुआत के चार, शुरुआत के चार चेंज किए ऊपर, फिर नीचे वाले चार चेंज किए आगे की तरफ, है ना। और यहां से आप देखोगे ऊपर वाले ये ऊपर यहां पर चेंज हो गए, कैसे, बॉक्स उठकर यहां ऊपर से नीचे आ गया और ये तीन इधर से नीचे आ गया। ए नाइन को नाइन ए लिखा गया है। फिर फिर ये ऐसे क्रॉस हुए हैं, ए इधर आ गया और स्टार इधर चला गया। तो अब मैं करूंगा बीच वाले चार को चेंज, बीच वाले चार को चेंज, है ना, बीच वाले चार को चेंज करूंगा। अर्थात अर्थात बीच वाले चार कैसे चेंज हुए थे, बस यहां से पहचान करो। ये स्टार यहां गया है और तीन यहां गया है, ये ए इधर गया है, ये नौ ऊपर गया है, ऐसे क्रॉस में। तो ये यू ऊपर वाला इधर साइड में आएगा भैया, और ये जो गुणा है ये ऊपर चली जाएगी, यहां पर स्टार ऊपर जाएगा और जीरो सर्कल जो है वो यहां पर आएगा। इतनी पहचान करो कितने ऑप्शन में है। गुणा के नीचे you star और ओ, गुणा के नीचे यू गलत हो जाएगा, ये गलत, यू आ रहा है यहां बॉक्स, ये गलत, दो ऑप्शन तो गलत, दो ऑप्शन तो गलत। अब पहचान करो ए और नाइन में, यहां से यहां तक जाने में देखो एस को ऊपर ले गया और एल को इधर ले गया, तो मैं इस ए को ऊपर ले जाऊंगा और ये नाइन को यहां पर ले जाऊंगा, नाइन को यहां पर, इसी से आंसर आ जाएगा बस। ए ऊपर है, नाइन इधर है, ये ए ऊपर है, नाइन इधर है, यहां ए ऊपर नहीं था, ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी के साथ जाओगे, ऑप्शन नंबर सी के साथ। थोड़ा सा थोड़ा सा क्वेश्चन है टाइम टेकिंग वाला, क्योंकि बीच की चार चीजें, पहले शुरुआत की चार चेंज है, फिर अगली ऊपर की चार चेंज है, फिर नीचे वाली चार चेंज है, फिर बीच वाली चार चेंज है, और जो लास्ट वाले थे इस ए को ऊपर ले जा रहा है, नाइन को इधर लेके जा रहा है। यहाँ देखो एस को उठाकर ऊपर ले गया, यहाँ एल को उठाकर यहाँ ले गया, तो यही पोजीशन हमें यहाँ बदलनी है, सेम सेम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट।
अगला क्वेश्चन ध्यान से देखो, यहां कितना कितना रोटेट कर रहा है, फटाफट से चेक करो कितना कितना रोटेट किया जा रहा है। ललित चौहान भैया राम राम भैया, चेक करो, चालू करो। सबसे पहले देखोगे बेटा ट्राइएंगल ऊपर की तरफ है, ट्राइएंगल कहाँ है, ऊपर की तरफ। फिर इसको हल्का सा रोटेट किया 45 डिग्री इधर कोने पर आ गया, फिर उसको रोटेट किया 45 डिग्री इधर की तरफ आ गया, फिर रोटेट किया 45 डिग्री इस कोने पर आ गया, फिर रोटेट करूंगा तो 45 डिग्री पर नीचे की तरफ आएगा, नीचे की तरफ यहां तिरछा आ रहा है, गलत, ये गलत, ये गलत, option number D, option number option number D, D आपका बिल्कुल सही है। हाँ जी, रितु कश्यप बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल शानदार। नेक्स्ट, यहां से स्टार्ट होता है आपका दर्पण प्रतिबिंब। दूसरा इंपॉर्टेंट चैप्टर है मिरर इमेज और वाटर इमेज। मिरर इमेज से क्वेश्चन पूछा जाता है। गुरुजी क्लास कब तक चलेगी? बेटा मैंने बताया ना लगभग लगभग 170 क्वेश्चन है। अब तुम अंदाजा लगा लो कितनी देर और चलेगी। 114 पर आ गए हैं, तो बस घंटे भर क्लास और है। मैंने बताया ना दूसरी मैराथन 4 बजे है, उससे पहले पहले ही आपको फ्री कर दूंगा बिल्कुल आराम से। खाना पीना खा लेना, रेस्ट कर लेना, आंखों को भी रेस्ट मिल जाएगा और दूसरी क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। चलो मिरर इमेज की क्या कंडीशन होती है। मिरर इमेज में मैं आपको बता दूं, मैंने आपको वहां भी बताया था क्लास में, मिरर इमेज की इंपॉर्टेंट बात नोट कर लेना जो इंपॉर्टेंट होती है। यहां लेफ्ट लेफ्ट राइट में चेंज होता है, राइट राइट लेफ्ट में चेंज होता है। दूसरी बात, टॉप का भैया टॉप ही रहता है, लिख लेना, टॉप का टॉप का टॉप ही रहता है और बॉटम का बॉटम रहता है, बॉटम का बॉटम ही रहता है। ठीक है, ठीक है मेरे भाई, ये चीजें रहती हैं, टॉप का टॉप बॉटम का बॉटम। चलो जी, तो मिरर इमेज क्या कहती है, हम सबसे पहले सबसे पहले ये देखेंगे लेफ्ट का राइट करना, लेफ्ट का राइट करना। मैं एम को इधर लेकर जाऊंगा तो एम में कोई बदलाव नहीं होगा, एक में बदलाव हो जाएगा इधर की तरफ, चार में बदलाव हो जाएगा, चार घूम जाएगा इधर की तरफ, पांच में बदलाव हो जाएगा इधर की तरफ। पहचान करो, ये शुरुआत में एल नहीं आएगा किसी भी हालत में, एक नहीं आएगा, गलतियां हैं गलतियां, एल एल नहीं आएगा शुरुआत में, गलत। Option number D, option number D, तुरंत आंसर, तुरंत आंसर, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब।
नेक्स्ट चेक करो, इकोनॉमिस्ट, इकोनॉमिस्ट शब्द आपको दिया है, आपको इसको मिरर में देखना है, तो कौन सा ऑप्शन सही है? चेक करो, चालू करो। इकोनॉमिस्ट दिया है तो इकोनॉमिस्ट पढ़ो ना। ई सी आना चाहिए था गलत, ई सी आना चाहिए था गलत, ई सी आना चाहिए था गलत, गलत गलत गलत, कहानी खत्म। तीन गलत तो सही आंसर तो अपने आप मिल गया ना। जब तीन गलत हो गए तो एक तो सही बचा। भाई मैंने क्या बताया, गलती पहचानो, गलती पहचानोगे सही आंसर पर पहुंच जाओगे। इकोनॉमिस्ट ई सी ओ, तो ई सी आना चाहिए था, ई के बाद सी आना चाहिए था, ई के बाद सी आना चाहिए था, वो नहीं है, वो नहीं है। चलो नेक्स्ट, अब की बार, अब की बार दर्पण जो है ना बेटा वो नीचे रखा गया है। जब दर्पण को नीचे रख दोगे तो वो जल प्रतिबिंब का काम करेगा। किसका काम करेगा? जल प्रतिबिंब का काम करेगा, जल प्रतिबिंब का काम करेगा। फटाफट से देखो तो भैया चेक करो, एफ एफ डी और छोटा सी, फिर ए और फिर एल और फिर फाइव। जब आप इसको जल में देखोगे तो एफ की सिकल ऐसे है ना, डी में कोई बदलाव नहीं, छोटा वाला सी ऊपर हो जाएगा, ठीक है, ए इधर की तरफ घूम जाएगा, एल ऐसे घूम जाएगा और ये भैया पांच ऐसे हो जाएगा। पहचान कर लो, पहचान कर लो कौन सा ऑप्शन सही है, चालू कर दो। एफ, एफ इधर को नहीं होगा, लेफ्ट राइट चेंज नहीं होता यहां, ये सही है, ये सही है, ये सही है। डी, सी का चेहरा चेंज नहीं होगा, गलत। ए और फिर भैया एल का चेहरा चेंज नहीं होगा, गलत। Option number B, option number कौन सा सही होगा? बी वाला, बी वाला बिल्कुल सही है। सर स्पीड में कराओ, अरे बेटा स्पीड की आवश्यकता ही क्या है मुझे ये तो बता दो। करा तो रहा हूं बिल्कुल शानदार तरीके से, सबकी समझ में आ रहे हैं, आप पता नहीं क्या स्पीड के पीछे पागल रहते हो। ये लो भैया अगला क्वेश्चन, चलो देखो जरा, आप इसको बेटा इधर की तरफ छाप दोगे, इधर की तरफ, राइट की तरफ, है ना, छाप दो तो कैसी कंडीशन बनने वाली है। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात क्या चीज चेक करनी है, ये जो ब्लैक वाला हिस्सा था ना, ये ब्लैक वाला हिस्सा, ठीक है, ये अब तो ऐसे है, फिर ये ऐसे आएगा कुछ, है ना, कुछ कुछ ऐसे आएगा भैया, इस तरीके से, इस तरीके से। कितने ऑप्शंस में है, कितने ऑप्शंस में, यहाँ है, यहाँ है, इसमें नहीं है। एक तो गलत ये मिल गया, ठीक। ट्रायंगल इधर की तरफ है तो ट्रायंगल एज it is नहीं रहने वाला, ये गलत हो जाएगा। दो ऑप्शन, गलतियां बता रहा हूं, गलतियां। चलो अब फर्स्ट और लास्ट को कंपेयर करो। ये ब्लैक पार्ट नीचे की तरफ था, नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ ही रहेगा, ऊपर थोड़ी ना पहुंच जाएगा, ऊपर थोड़ी ना पहुंच जाएगा बेटा, तो फिर गलत। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, चेक करो, चेक करो भैया कौन सा ऑप्शन सबसे बेस्ट है, कौन सा ऑप्शन सबसे बेस्ट है। दर्पण प्रतिबिंब, चालू करो। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात जो दिल राइट साइड में है वो लेफ्ट साइड में आएगा, लेफ्ट में, लेफ्ट में, लेफ्ट में, लेकिन इसमें इसको पलट दिया, गलत, गलत, ठीक है। ट्रायंगल शेप चेक कर लो, एल शेप में ऐसे था तो अब ऐसे आएगी ट्रायंगल शेप जब मिरर में देखोगे, यहां भी है, यहां नहीं है, ये गलत, ये गलत। चलो अब इन दोनों को कंपेयर करूंगा। ऊपर, ऊपर आपका राइट में ब्लैक था, नीचे, नीचे लेफ्ट में, तो ऊपर राइट में ब्लैक, यहां राइट में ये सेम दिया है, बिल्कुल ये सेम दिया है, ये कंडीशन नहीं आएगी क्योंकि जब मैं इसको छापूंगा ना ये इधर की तरफ हो जाएगा, इधर की तरफ, कुछ इसकी तरह। Option number D, option number D. एक होगा, एक नहीं होगा। डॉक्टर झटका, ओह कैसी आईडी बनाई हुई है, डॉक्टर झटका। हे भैया ये होगा, एक में तो सेम बनाई हुई है, ध्यान से देख ले, सेम है, सेम थोड़ी ना होता है, लेफ्ट का राइट होता है, राइट का लेफ्ट होता है, लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट, और इसमें सेम दी गई है, ध्यान से देखो सेम है, बिल्कुल सेम, तो ये गड़बड़ हो जाएगा, गड़बड़, ठीक है। नेक्स्ट, जल प्रतिबिंब, दी गई आकृति का सही जल प्रतिबिंब। अब की बार जल वाला पूछ लिया तो जल वाला फटाफट से बताओ, दी गई आकृति का सही जल प्रतिबिंब क्या होगा। जल में क्या होता है बेटा, टॉप का बॉटम, जल में होता है टॉप का बॉटम हो जाना और बॉटम का टॉप हो जाना, लेफ्ट का लेफ्ट रहता है, राइट का राइट रहता है, ये बात होती है। कर दो तो जल में जब आप देखोगे तो ये कैसे दिखाई देगी, कैसे दिखाई देगी, किस ऑप्शन की तरह दिखाई देगी, चालू करो।
ऊपर से ऊपर वाला हिस्सा नीचे आ जाएगा, तो ये तो ऊपर नहीं रहेगा, गलत। ये ऊपर नहीं रहेगा, गलत। अब ऊपर वाला हिस्सा जब नीचे आएगा, लेफ्ट का लेफ्ट रहेगा, राइट का राइट रहेगा, इस बात का ध्यान रखना। ये जो आपकी खड़ी लाइनें थी वो लेफ्ट में ही आएंगी, यहां खड़ी लाइन लेफ्ट में नहीं है, गलत। ऑप्शन नंबर सी के साथ जाऊंगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाऊंगा भैया। मोटू पतलू का डॉक्टर झटका, अच्छा मोटू पतलू देखते हो, इतने छोटे हो तुम, है भाई? मेरे बच्चे देखे हैं मोटू पतलू, और तुम सभी भी तो हमारे ही बच्चे हो, हैं, छोटे भाई बहन। चलो <laughs> पर लेकिन तुम्हारी उम्र मोटू पतलू देखने लायक नहीं है अभी, है ना। अब तुम अब तुम इन्हें देखो, है ना, नॉन वर्बल reasoning है, देखो नॉन वर्बल है, सॉरी। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां भी आपको जल प्रतिबिंब बताना है। पलट दो तो बेटा नीचे की तरफ, पलट दो फटाफट से नीचे की तरफ जल्दी से। तो सबसे पहले जब इसको पलटोगे तो ये वाला डी तो अपनी पोजीशन पर रहेगा, डी, यहां डी ऊपर नहीं है, गलत। यहां डी है लेकिन इसकी शेप को बदल दिया, गलत गलत। यहां डी बिल्कुल ठीक है, यहां डी बिल्कुल ठीक है। सी और ई में कोई बदलाव नहीं, बिल्कुल ठीक से नजर आ रहे हैं। और और कुछ ये ऊपर वाली जो वी थी वो नीचे की तरफ आकर कुछ ऐसे बनेगी, ऐसे, तो वी तो वी में नहीं रहने वाली, ये गलत होगा। ऑप्शन नंबर सी के साथ जाऊंगा, ऑप्शन नंबर सी, सी एकदम आपका राइट होगा बेटा, बिल्कुल शानदार, बिल्कुल गजब। नेक्स्ट हिडन फिगर, चैप्टर का नाम है हिडन फिगर, छिपी हुई आकृति को ढूंढकर निकालना। हिडन फिगर, छिपी आकृति को ढूंढकर निकालना भैया, छिपी आकृति को ढूंढकर निकालना। क्वेश्चन क्वेश्चन फिगर आपको दी गई है, चार ऑप्शन फिगर आपको दी जाती है। कौन सी ऑप्शन फिगर आपको क्वेश्चन फिगर में मिलेगी? कौन सी ऑप्शन फिगर? क्या क्या आपको एक रेक्टेंगल शेप में तिरछी लाइन मिलेगी? तिरछी लाइन ढूंढो जरा, अपनी क्वेश्चन फिगर में जाओ भाई। एक रेक्टेंगल शेप में मुझे तिरछी लाइन मिल गई, मिल गई तो क्या दिक्कत है? फर्स्ट वाला ही राइट हो गया, ये तो फर्स्ट वाला ही राइट। क्या सेकंड वाला इधर की तरफ तिरछी लाइन है? नहीं है, है तो सही, लेकिन ये पूरा ये पूरा बंद नहीं था बेटा, बंद नहीं था, इसमें बंद है स्क्वायर, गलत। ट्राइएंगल शेप मिल रही है, मिल तो रही है, लेकिन एग्जैक्ट इस वाली नहीं मिल रही, ये वाली ना, ये कर्व वाला पोर्शन मिल रहा, तो ए वाला बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट चेक करो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122 चेक करो भाई फटाफट से।
122, 122 में कहां पर मिली फिगर? ट्राइएंगल चाहिए वो भी 90 डिग्री वाला, एक ट्राइएंगल चाहिए वो भी 90 डिग्री वाला, और उसमें एक लाइन ऐसे काटती हुई जा रही हो, ऐसे काटती हुई जा रही हो। चालू करो। फर्स्ट में है क्या? फर्स्ट में है क्या? राइट एंगल मिल तो गया, मिल तो गया भैया, लेकिन लाइन नहीं काट रही, गलत हो जाएगा। यहां भी ट्राइएंगल मिल गया लेकिन लाइन नहीं काट रही, गलत हो जाएगा। यहां पर ट्राइएंगल मिल गया, इसको भी लाइन नहीं काट रही, गलत हो जाएगा। यहां मिला क्या? यहां मिल गया ट्राइएंगल और इसको लाइन काट भी रही है, तो भैया ये option number D, option number D हो गया ना। शानदार तरीका, शानदार तरीका क्वेश्चन को सॉल्व करने का। नेक्स्ट, नेक्स्ट चेक करो कौन सी ऑप्शन फिगर क्वेश्चन फिगर में मिलने वाली है। अब की बार नीचे से ऊपर ढूंढो, ऊपर ढूंढो भाई फटाफट से, कौन से वाले में मिलेगी, चेक करो, चेक करो फटाफट से। देखो क्या ये फर्स्ट वाली फिगर आपको मिलेगी बेटा? फर्स्ट वाली फिगर क्या आपको मिलेगी? ढूंढो। इधर की तरफ, इधर की तरफ ट्रायंगल शेप चाहिए, इधर की तरफ ट्रायंगल शेप ऐसे तो मिल रही है, है ना, लेकिन इसमें लाइन नहीं आ रही भैया, लाइन नहीं आ रही। क्या ये वाली शेप मिलेगी? ये दूसरे नंबर वाली ढूंढना जरा, दूसरे नंबर वाली यहाँ पर, यहाँ पर ये चीज मिल गई, और, और दो क्रॉस लाइन ऐसे होनी चाहिए, एक और दो, और बीच में एक ट्रायंगल शेप। भाई बिल्कुल शानदार, बिल्कुल शानदार मिला option number B, option number B मिल गया ना एक्यूरेट, एकदम शानदार तरीके से। नेक्स्ट, इसको ढूंढो, इसको ढूंढो किस ऑप्शन में दिखाई देगी, किस ऑप्शन में ये फिगर आपको मिलने वाली है। चलो भाई फटाफट से बताएंगे आंसर। दो स्क्वायर चालू करो, दो स्क्वायर कहां पर मिल रहे हैं? दो स्क्वायर के साथ ट्रायंगल शेप, ये रही, ये रही दो स्क्वायर के साथ ऊपर triangle shape, option number B पर। बाकी कहीं भी नजर नहीं आ रही, ध्यान से देख लो, बाकी कहीं पर भी नजर नहीं है, है ना। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 125, 125 फटाफट से बताओ भैया क्या होने वाला है इस क्वेश्चन का सही जवाब।
चलो देखो जरा, इस फिगर को ढूंढ कर निकालो भाई, इस फिगर को ढूंढ कर निकालो। दो ट्राइएंगल एक दूसरे को काटते हुए होने चाहिए, दो ट्राइएंगल एक दूसरे को काटते हुए होने चाहिए, जेड शेप में थोड़ा सा, है ना, जेड शेप में। कौन से ऑप्शन में मिल रहा है, कौन से ऑप्शन में मिल रहा है, चेक करो, चेक करो फटाफट से, कहां दिखाई दे रहा है, कहां पर दिखाई दे रहा है। सी में दिख गया, अरे वाह, फिर तो बेहतरीन, मजा ही आ गया। और सी में मिल रहा है बिल्कुल छोटा सा, लेकिन हमको तो चाहिए भाई, हमको तो मिल जाना चाहिए बस, हमसे उससे मतलब थोड़ी ना है साइज का फर्क। लो भैया ये लो, अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम कर दूंगा तो ये इसके जैसा ही हो जाएगा बिल्कुल। ये लो, ये लो, ये लो भैया, एकदम शानदार, है ना। दो ट्राइएंगल, दो ट्राइएंगल इस जेड शेप के होने चाहिए, एक इधर की तरफ और एक इधर की तरफ, और इसमें एक लाइन ऐसे होनी चाहिए थी। ये आ गया ऑप्शन नंबर सी पर, ऑप्शन नंबर सी पर। नेक्स्ट, इसको और ढूंढो, इसको और ढूंढो फटाफट से, ये कहां पर मिलेगा, ये कहां पर आपको मिलने वाला है। पोल वाले भैया, बेटा पोल की आवश्यकता नहीं है नॉन वर्बल में, फटाफट से करते चले जाओ क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे हैं, चैप्टर भी बहुत बड़े होते हैं इसमें, है ना, कई चैप्टर हैं, सात आठ चैप्टर होते हैं और सात आठ चैप्टर हैं, थोड़ा स्पीड से करो, ठीक है। तो चेक करो कहां पर मिलने वाली है बेटा। एक रोम्बस के ऊपर सर्कल होना चाहिए, रोम्बस के ऊपर, रोम्बस के ऊपर सर्कल है तो सही, लेकिन इसमें बीच में लाइन नहीं है, गलत गलत। रोम्बस के ऊपर सर्कल है, लाइन है, ये रहा, ये रहा, बिल्कुल गजब, बिल्कुल गजब, बिल्कुल गजब। ऑप्शन नंबर बी पर यहां चेक करूंगा, इसमें लाइन नहीं है, अंदर देख लो नहीं है। इसमें चेक करूंगा, रोम्बस के ऊपर सर्कल, लाइन नहीं है इसमें, गलत गलत, केवल और केवल ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट ढूंढो कौन सी आंसर फिगर क्वेश्चन फिगर में आपको नजर आ रही है, कौन सी आंसर फिगर आपको क्वेश्चन फिगर में नजर आ रही है, चेक करो। अभी तो कराया इसके जैसा, अभी तो कराया मेरे भाई। एक स्क्वायर में आपके तिरछी लाइन चाहिए ऐसे, ये रहा, ये रहा, यहां पर मिल गया ना, ये मिल गया, बिल्कुल शानदार। क्या ये चीज मिल रही है आपको? ये चीज, ये चीज नहीं मिलेगी। ये ये बेटा स्क्वायर, स्क्वायर ही नहीं मिल रहा, रोम्बस है इधर तो, और सर्कल में तिरछी लाइन नहीं, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, केवल और केवल option number first, option number first. Next Most important, paper folding and cutting. और पेपर फोल्डिंग एंड कटिंग जो है ना बेटा, किस पर आधारित है पता है? पूरा का पूरा वाटर इमेज और मिरर इमेज के ऊपर आधारित है। वाटर इमेज और मिरर इमेज के ऊपर आधारित है पूरा chapter. Paper folding and cutting, paper folding and cutting. जल्दी से लाइकों की संख्या पचास हजार पार करवा दो, जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक कर दो क्लास को। एक कागज है, चालू करो भाई। एक कागज है रोम्बस के आकार का, जिसका राइट वाला हिस्सा लेफ्ट की तरफ मोड़ा गया, फिर टॉप वाला बॉटम की तरफ मोड़ा गया है। अब इसको आप ओपन करोगे तो पहले ऊपर की तरफ ओपन करोगे तो ये ट्राइंगल शेप ऐसे हो जाएगी, ये वाली जो एरो वाली शेप है वो वो कुछ ऐसे आएगी भैया, ऐसे, ठीक है। और जो सर्कल है वो ऊपर जाएगा। अब इसको इधर की तरफ ओपन कर देना तो एरो वाली शेप ऐसे आ जाएगी, है ना। यहाँ से एरो वाली शेप ऐसे आ जाएगी, ऐसे, और ये सर्कल यहाँ पर, ये दोनों ट्राइंगल बेचारे बेचारे कुछ इस तरीके से यहाँ पर, ये वाला सर्कल ऊपर की तरफ। कहानी खत्म हो जाती है। चेक कर लो कौन सा ऑप्शन इसके जैसा है। फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाला बिल्कुल सही सा लग रहा है। इसमें चारों के चारों एरो जो है गलत दिए हैं, गलत। यहाँ यहाँ एरो बिल्कुल गलत दिए हैं, और इसमें एरो गलत दिए हैं तो इसमें ट्राइएंगल गलत दिए हैं, दोनों ट्राइएंगल ये गलत। Option number first, option number first एकदम राइट है। नेक्स्ट, चलो ऊपर दिखाना। सर हमारे पार्टनर का एनटीपीसी में जॉब हो गया है, उन्हें आपसे बात करनी है, आपसे ही पढ़े हैं वो, बहुत अच्छी बात है, तो बात करवाओ। टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर बात कर लेना, ठीक है, चाहे इंस्टाग्राम पर कर लेना, चलो कहीं तो मिल ही जाऊंगा, ढूंढोगे तो। चेक करो भाई, राइट से लेफ्ट की तरफ, टॉप से बॉटम की तरफ, फिर से वही चीज है, फिर से वही चीज है। तो बेटा चेक कर लो, ये पेंटागन जो है ना ऊपर जाएगा तो एरो तो इधर की तरफ और ये एरो इधर की तरफ, इधर खोलोगे तो ये एरो इधर की तरफ, इधर की तरफ, फिर ये इधर की तरफ, ये इधर की तरफ। पहली बात तो इसी को चेक कर लो, है ना। यहाँ यहाँ तीन एरो एक ही डायरेक्शन में, बिल्कुल गलत होगा, बिल्कुल। ये दोनों एरो सेम डायरेक्शन में, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। ये दोनों एरो सेम डायरेक्शन में, बिल्कुल गलत। Option number C, option number C. बेटा गलती पहचानो, गलती पहचानोगे सही वाले ऑप्शन पर पहुंच जाओगे तुरंत ही, तुरंत पहुंच जाओगे। नेक्स्ट, हाँ जी, इस कागज को देखो, ये कैसे कैसे मोड़ा गया है भैया, कैसे कैसे इसको काटा गया है, चेक करो, चेक करो फटाफट से।
चाचा जी आंसर तीन है। अच्छा भतीजे जी, ठीक है भैया। <laughs> अच्छा हमारा भतीजा भी पढ़ रहा क्लास में, अरे वाह, अरे गजब, मौज ही कर दी भाई। चालू करो, ठीक है। इस कागज को जब आप ऊपर की तरफ मोड़ोगे तो ये वाला स्क्वायर यहां भी जाएगा, ये वाला स्क्वायर इस वाले हिस्से पर जाएगा। अब अब आधे को इधर मोड़ोगे तो जितने यहां आ रहे हैं ना उतने इस वाले में भी आएंगे, अर्थात ये वाला स्क्वायर यहां पर, ये वाला स्क्वायर यहां पर, इधर वाला इधर की तरफ, इधर वाला इधर की तरफ। अब इधर आठ आ चुके हैं तो आठ इधर की तरफ भी आएंगे, सेम कंडीशन में, सेम कंडीशन में आठ आएंगे भैया, ठीक है। यहाँ बीच में चार थे तो बीच में चार ऐसे बना दूंगा, बीच में चार ऐसे, ये यहाँ पर और एक इधर वाले कोने पर। इसके जैसा ऑप्शन मैच कर लो, कौन सा है, कौन सा, बीच में चार और चार आठ, आठ बीच में होने चाहिए, आठ बीच में चार ही आ रहे हैं, गलत। चार और चार आठ बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऊपर वाले चार गायब कर दिए, गलत। यहाँ बीच के गायब, गलत। Option number D, option number D हमारा बिल्कुल राइट होगा, एकदम शानदार। सर खाना खा लो गरम गरम, ठीक है, खाओ बेटा खाओ, साथ के साथ पढ़ते भी रहो खाते भी रहो, कोई दिक्कत नहीं है। यही तो फायदा हो गया ऑनलाइन पढ़ने का, ऑफलाइन में कहीं बैठे होते तो रोटी भी ना मिलती है, इतनी बड़ी क्लास हो जाती बाई चांस। चलो आंसर बताओ। सूरज कह रहा है हद हो गई, 2021 से मेरा नाम नहीं लिया, अच्छी बात है, अब लूंगा। देखो भाई आंसर बताओ। ये वाला, ये वाला जो बेटा पॉइंट है वो इधर भी आने वाला है, मतलब कहने का अर्थ है सर्कल इधर आएगा और ये कर्व ऐसे जो है ना ऐसे बने हुए हैं, ये ऐसे आएंगे। फिर ऊपर जाओगे यहाँ सर्कल आएगा, यहाँ सर्कल आएगा। जो कर्व इधर थे ना वो इधर से ऐसे हो जाएंगे, ऐसे ऐसे। जो इधर वाले थे वो ऊपर की तरफ लेकर जाओगे, जब ऊपर की तरफ ओपन करोगे तो यहां से और यहां ऐसे दिखाई देंगे, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से आपको चीजें मिलेंगी बेटा। इसके जैसा ऑप्शन देखो जरा, फर्स्ट वाला बिल्कुल जानदार नजर आ रहा है, सेकंड वाले में दोनों सेम डायरेक्शन में दे दिए, गलत। और इसमें तो क्या ऊद बिलाव से बना दिया इसने, ओ भाई इसने कैसे खतरनाक वाले बना दिए हैं। देखियो ये तो सेम के सेम रख दिए, जबकि ये पलट जाएंगे ना ऊपर की तरफ, गलत। और ये ये कैसा है, ये दोनों ऐसे हैं, ये दोनों सेम बना दिए, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। तो भैया यहां तो आपके दोनों तीनों ऑप्शन गलत हैं, <coughs> केवल केवल फर्स्ट वाला ठीक है, फर्स्ट वाला। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 132 चेक करेंगे सभी लोग, इसका सही जवाब क्या होगा, इसका सही जवाब क्या होगा, चेक करो। ये कौन है पिटेगा? 130 गलत है, सी वाला होगा। 130 कौन सा है? बहुत मारूंगा, बहुत मारूंगा, धुनाई करूंगा पकड़ के अच्छे तरीके से। है दिख रहा है 130 कैसा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है। चलो भाई इसको बताओ, इसको बताओ फटाफट से। जब आप इसको ऊपर की तरफ ओपन करते हो, ऊपर की तरफ ओपन करते हो, ये चीज इधर आएगी, फिर ऊपर से देखोगे ये ऐसे आएगा, और फिर भैया ये ये आपकी चीजें ऐसे आने वाली हैं। ठीक है, अब इसको राइट की तरफ ओपन कर दे ना, ये वाला रोम्बस बन जाएगा, ये यहां पर एक यहां पर आ जाएगा, नीचे वाले कट यहां पर, ऊपर वाला कट यहां पर। इसके जैसा देखो चार रोम्बस बीच में, दो कट ऊपर, ऊपर वाले कट नहीं दिए, ऊपर वाले कट नहीं दिए, ऊपर वाले कट नहीं दिए, गलत। ऑप्शन नंबर सी, केवल और केवल ऑप्शन नंबर सी, एकमात्र, एकमात्र। नेक्स्ट, ये अच्छा क्वेश्चन है, गलत मत करना। आंसर बताओ, आंसर बताओ, ऊपर दिखाना। हरिओम बेटा पढ़ाई पर ध्यान लगाओ। चलो देखो जरा, एक कागज है जिसका ऊपर वाला हिस्सा नीचे की तरफ मोड़ा गया, फिर इधर छोटा वाला हिस्सा इधर की तरफ मोड़ा गया है। अब मैं इधर वाले को इधर ओपन करूंगा तो ये स्क्वायर यहां पर आ जाएगा, है ना, आएगा ना भाई। जब इसका इधर वाला हिस्सा इधर की तरफ मोड़ा गया है तो आप इतने हिस्से को, इतने हिस्से को इधर की तरफ मोड़ोगे तो ये स्क्वायर यहां आ जाएगा। अब ऊपर की तरफ मोड़ोगे तो ये दोनों स्क्वायर ऊपर वाले कॉलम में पहुंच जाएंगे। चार स्क्वायर एक कोने में आएंगे, चार स्क्वायर, और नीचे बचेगा एक option number first. Option number first बिल्कुल राइट है, फर्स्ट बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट, ये अपने आप करो, मैं नहीं बताने वाला इसको। लव you Guruji, Paramvir batch का फायदा अब हो रहा है। अरे वाह, गजब मेरे शेर, मेरे चीते, गजब। 130 ठीक है, बहुत कुटाई कर दूंगा तुम्हारी, बता रहा हूं मैं। बोल दिया कि 130 ठीक है, गलत नहीं है किसी भी हालत में, पिटोगे। ध्यान से सुनो, ये आधे आधे हिस्से पर मोड़ा गया है, आधे हिस्से पर, है ना। चालू करना भाई, ये आधे हिस्से पर मोड़ा गया है, आधे हिस्से पर। तो इसमें जो चीज है वो इधर आएगी या नहीं आएगी? बेटा ये वाला स्क्वायर इधर जाएगा या नहीं जाएगा, मुझे ये बता दो बस इतना है। भाई आपके पास कोई कागज ऐसे है, कोई कागज ऐसे है, अगर आप उसको आधे हिस्से पर मोड़ रहे हो और यहां आपने एक फिगर बनाई, जब आप इसको ऊपर की तरफ ओपन करोगे तो ये फिगर यहां जाएगी या नहीं जाएगी, मुझे इतना बता दे बस, है, मुझे इतना बता दे। इस वाले कोने पर तो नहीं जाएगी लेकिन ऊपर वाले पर अवश्य जाएगी, है ना। जैसे ये वाली लाइन को आप ऊपर की तरफ मोड़ते हो तो ये इधर की तरफ ऐसे होगा, तो ये स्क्वायर यहां पर आएगा, यहां पर, समझ रहे हो, आएगा तो सही। तो अगर इसको जब आप ऊपर करते हो यहां जाएगा, फिर नीचे लाते हो तो ये यहां पर जाएगा। तो कहने का अर्थ है चार इसमें आ गए तो वो चार इसमें ऐसे भी आएंगे, चार और चार आठ, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। और पिट जाओगे धुनाई कर दूंगा, मान जाओ, है ना, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई गलती नहीं है। ये पहले राइट से लेफ्ट की तरफ, फिर राइट से लेफ्ट की तरफ है, फिर राइट से लेफ्ट की तरफ। तो भैया इसके भी ऐसे ही चार हिस्से कर दो, चार हिस्से कर दो तो भैया चार वर्ग ऊपर की तरफ, चार वर्ग, चार सर्कल इसमें, चार ट्राइएंगल इसमें और चार पेंटागन इसमें भैया, चार पेंटागन इसमें, चार पेंटागन इसमें आ जाएंगे। पहचान करो, इसमें गायब कर दिए गलत, चार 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 चार, ऑप्शन नंबर बी, इसमें गायब कर दिए गलत, इसमें यहां से यहां से यहां से गायब गलत, केवल और केवल option number B, option number B. Next, next को चेक करो। अभी लग रहा होगा आपको, अभी हलवा सा लग रहा होगा कि ये ऐसी आसान आसान चीजें हैं, उठाकर देख लेना एग्जाम में, इन्हीं में से क्वेश्चन मिलेंगे इसी टाइप के, इसी टाइप के। चलो भैया फटाफट से देखो, चेक करो, ऊपर से नीचे की तरफ, फिर लेफ्ट से राइट की तरफ मोड़ा गया है। जब आप इसको ओपन करते हो राइट से तो इधर आओगे तो ये स्क्वायर बन जाएगा, ये सर्कल यहां जाएगा और इधर वाला कट यहां चला जाएगा। अब ऊपर पहुंच जाओ, ये कट, फिर सर्कल, फिर बीच में रेक्टेंगल, फिर सर्कल, फिर इधर वाला कट। पहचान करो कौन से ऑप्शन में है, कौन से ऑप्शन में है। फर्स्ट वाले में लग तो रहा सही सा, फिर दूसरे वाले में क्या गलती है, तो यहां स्क्वायर की गलती दे दी, स्क्वायर की, इसमें एक ये स्क्वायर बीच में एक्स्ट्रा दे दिया, यहां भी गलत है, बीच में दो दे दिए गलत, तो फर्स्ट वाला ही सही होगा।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 136, क्वेश्चन नंबर 136 चेक करो भाई, फटाफट से चेक करो ये क्या कहना चाह रहा है। लेफ्ट से राइट की तरफ मोड़ा गया, फिर टॉप से बॉटम की तरफ मोड़ा गया है। जब आप इसको ओपन करोगे तो ये कैसा दिखाई देगा, कैसा दिखाई देगा? चेक करो भाई क्या आया आंसर। ओहो अच्छा अच्छा, जब भी आप इस पर ज्यादा परेशान हो रहे हो, ठीक है ठीक है, मैं समझ गया आपकी बात को। हाँ भाई अब समझ गया। <laughs> चलो ठीक है, बहुत गजब बहुत गजब। अरे इसको आधे पर तो मोड़ ही नहीं रहा वो, है ना। हाँ ये था, ये था गजब। वो केवल आधे हिस्से को मोड़ रहा है, आधे हिस्से को, इस पर ध्यान नहीं दिया। मैंने सोचा ये इधर भी मोड़ रहा है इसको, लेकिन उसका ये वाला कोना मोड़ा गया है भाई, ये वाला। ठीक है, तो जिसने भी आंसर दिया वो बिल्कुल ठीक है भाई। अब तो धुनाई मेरी होनी चाहिए, है ना, अब तो धुनाई मेरी होनी चाहिए। चलो बहुत शानदार। मैं तभी तो कहूँ सारे के सारे स्टूडेंट एक ही तरफ से कैसे बोल रहे हैं। चलो तो बोलो क्या गया है, क्या आदेश है? ये कह रहे हैं यस यस, मतलब चाह रहे हो गुरुजी की धुनाई हो जावे। ठीक है चलो देखो जरा इसको अब बेटा आधे हिस्से को इधर नहीं मोड़ा गया, इधर तो मोड़ा ही नहीं गया, इधर तो कागज को मोड़ा ही नहीं गया है, पूरे आधे हिस्से को मोड़ा गया है। तो बस यहां आएगा स्क्वायर और दो यहां पर आएंगे और एक इसके साथ में यहां पर, बीच में आएंगे आठ, बीच में आएंगे आठ। ऑप्शन नंबर सी। ये गलत, ये गलत, ये गलत। ठीक है अब ठीक है, है ना, अब ठीक है बिल्कुल। <laughs> राधे राधे। चलो भैया राधे राधे, आ जाओ। ये रहा आपका क्वेश्चन, इसका आंसर कैसे आएगा? इसको बेटा ऊपर की तरफ ओपन करोगे तो यहां से ये कर्व ऐसे घूम जाएगा, ये कट इधर आ जाएगा और ये वाला रेक्टेंगल इधर आ जाएगा। अब इस हिस्से को इधर की तरफ ओपन कर दो, यहां से ये कट पूरा, ये सर्कल पूरा हो जाएगा, इधर ये कट आएगा, इधर वाला ये आएगा, ऊपर वाला ये आएगा। पहचान करो एक सर्कल बीच में आना चाहिए और इधर की तरफ तो ट्राइएंगल कट आएंगे, ट्राइएंगल, रेक्टेंगल कट नहीं आएगा। गलत गलत।
ये ये बीच में स्क्वायर नहीं आएगा, ऊपर आएगा, कोने पर, कोने पर आएगा। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, सी एकदम शानदार। चलो रावण क्या कह रहा है, गुरुजी हम आपसे प्रसन्न हुए, बताओ क्या वरदान चाहिए। वरदान यही दे दो कि आप अपना सिलेक्शन ले लो, हैं, इससे बढ़िया और क्या होगा, यही दे दो मुझे तो फटाफट से। वहां से कैसे धुनाई करोगे ये बता दो बस। अरे वाह, चेक करो, नीचे से ऊपर की तरफ, लेफ्ट से राइट की तरफ। अब राइट से लेफ्ट की तरफ ओपन करोगे तो ये रेक्टेंगल इधर आएगा और ये वाला इधर आएगा भैया, फिर ये स्क्वायर, ये स्क्वायर यहां पर आएगा। अब ऊपर से नीचे की तरफ ओपन कर दो, यहां से ये चीज, यहां से ये चीज, ये ये वाला रेक्टेंगल शेप यहीं पर रहेगी, ऊपर वाली रेक्टेंगल शेप यहां पर। रोम्बस जो ऊपर था वो नीचे आ जाएगा, रोम्बस जो ऊपर था वो नीचे आ जाएगा। चेक करो, चेक करो, चार रेक्टेंगल सीधे खड़े बीच में होने चाहिए, नहीं है, यहां है, यहां नहीं है, यहां है, और रोम्बस बेटा नीचे आएगा, रेक्टेंगल ऊपर आएगा। चलो option number B, option number B right है। चलो जी बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, ये रहा आपके सामने, चेक करो, आंसर बताओ। चलो भाई फटाफट से बताओ। चलो देखो जरा, यहां से स्टार्ट होता है आपका एनालॉजी। ये क्या है, दी गई प्रश्न आकृति के सदृश आकृति ज्ञात करो। इसमें जो लॉजिक है ना, इसके जैसा, जैसा अभी आपको एनालॉजी पढ़ाया था ना, सादृश्यता, जो लॉजिक यहां पर है वही यहां पर होना चाहिए। ये दोनों फिगर सेम है, रेक्टेंगल है, ये पेंटागन है, तो भैया पहली बात ये तीनों पेंटागन होने चाहिए थे, गलत। यहां यहां चार है, इधर तीन है, ये गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई। ये दोनों ठीक है, ये दोनों, ये दोनों, ये तीनों ठीक है। अब मुझे बताओ आपका आंसर क्या है, ये दो नंबर वाला आपका आंसर है या चार नंबर वाला आपका आंसर है? बेटा आप लोग बताओ जरा। थोड़ा सा तो फंसाएगा एग्जामिनर, थोड़ा सा तो फंसाएगा। ये छोटी फिगर, ये बड़ी फिगर, यहां तीनों में साइज का फर्क है, यहां दोनों सेम है, यहां लगभग लगभग दोनों सेम है। चलो ये तो मैंने मान लिया। फिर यहां तीनों सर्कल भी सेम है, तीनों सर्कल, भाई ये तो दोनों से तो मैं नहीं बता सकता कि कौन सा सही होगा, लेकिन यहां तो इनमें साइज में फर्क हो गया, इसमें तो तीनों ही सेम आ रहे हैं, तो ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी की तरफ ज्यादा जाऊंगा क्योंकि ये बेस्ट होगा, ये बेस्ट होगा।
आगे नेक्स्ट, इसमें पहचान करो, इसमें पहचान करो कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होगा, कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होगा, कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होने वाला है, पहचान करो। देखो पहचान करो, बस पहचान करो क्या लॉजिक है। ये सर्कल है और ये ट्राइएंगल के भीतर सर्कल है, मतलब कि दोनों शेप को आपस में इंटरचेंज कर दिया। फिर फिर हेक्सागन के भीतर रोम्बस है तो रोम्बस के भीतर हेक्सागन बना दिया, हेक्सागन बना दिया रोम्बस के भीतर। भैया तो यही लॉजिक लग रहा है। कहने का अर्थ है जो जो इधर वाली फिगर थी अंदर वो बाहर आ गई और जो बाहर वाली थी वो अंदर आ गई। तो ऐसा ही काम आप करोगे यहां से। चलो जी, सर्कल के भीतर स्टार बनाओगे, सर्कल के भीतर स्टार, तो एक बीच में फालतू कहां से आ गया, गलत गलत। सर्कल के भीतर स्टार है और ट्राइएंगल आना चाहिए था, ये गलत, ये गलत। चलो यहां सर्कल के भीतर स्टार बिल्कुल ठीक है, यहां रोम्बस दिया है, ये गलत, ये गलत। तो मैं जाऊंगा ऑप्शन नंबर बी के साथ, ऑप्शन नंबर बी के साथ, दूसरा वाला बिल्कुल राइट होगा, एकदम सही जवाब। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपके सामने, चेक करो। यहां जो भी लॉजिक लग रहा है ना एनालॉजी में, वो आपको पहचान करके बताना है कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होगा। इन दोनों फिगर में जो रिलेशन है वही रिलेशन इन दोनों फिगर में होना चाहिए। कहने का अर्थ है ए का रिलेशन बी के साथ जैसा है वही रिलेशन सी का डी के साथ भी होना चाहिए, सेम रिलेशन। चेक करो भाई, इसमें क्या लॉजिक है, ये वाला कट जो है ना वो ऊपर पहुंच गया डबल होकर, तो आप भी इस वाले डबल को अब सिंगल कर दोगे, तो यानी कि ये आएगा सिंगल। ये जो डबल था वो सिंगल हो गया, तो ये सिंगल है तो ये डबल हो जाएगा, ये डबल हो जाएगा। पहचान करो, पहचान करो कौन सा ऑप्शन सही है, पहचान करो कौन सा ऑप्शन सही है। यहां तो ये तो गलत हो गया, इधर डबल आ रहा है बिल्कुल ठीक ठाक है, इधर ये नहीं आएगा गलत, इधर ये नहीं आएगा गलत। केवल और केवल ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन एकदम राइट है। फटाफट से लाइकों की संख्या पचास हजार के पार कर दो, जिन्होंने लाइक नहीं किया है लाइक कर दो क्लास को, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा। नेक्स्ट ढूंढो भाई, यहां पर ढूंढो क्या बात बनने वाली है, यहां पर ढूंढेंगे सभी लोग क्या बात बनने वाली है। चलो ऊपर दिखाना भाई ये कौन है। <clears throat> चलो भाई फटाफट से देखो यहां क्या है। राइट में जो फिगर थी वो अंदर चली गई, राइट में जो फिगर है वो अंदर चली गई, तो राइट वाली फिगर अंदर चली गई, राइट वाली फिगर अंदर चली गई, राइट वाली फिगर अंदर नहीं है, ये तो गलत हो गया, राइट वाली फिगर अंदर चली गई, ठीक है। चलो फिर नीचे वाली बिल्कुल बाहर है, नीचे वाली बिल्कुल बाहर होनी चाहिए थी, गलत। नीचे वाली बिल्कुल बाहर होनी चाहिए थी, है, नीचे वाली बिल्कुल बाहर होनी चाहिए थी, गलत। केवल और केवल ऑप्शन नंबर डी। बात आई समझ में? कैसे कैसे? राइट वाली फिगर अंदर गई अंदर, और नीचे वाली फिगर जो थी वो बाहर की तरफ गई है, बाहर, सबसे बाहर की तरफ। तो भैया नीचे वाली जो फिगर थी पेंटागन वो बाहर की तरफ ही तो आएगा, बाहर की तरफ। ऑप्शन नंबर डी राइट है, ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट की पहचान करो, इसका सही जवाब क्या होगा, इसका सही जवाब क्या होगा, चेक करो। एक, एक फिगर किस प्रकार से दी गई है, यहां, यहां ये वाला स्क्वायर नीचे दिया है ब्लैक। अगर मैं इसको, अगर मैं इसको राइट की तरफ घुमा दूं ऊपर पहुंच जाएगा, और लेफ्ट की तरफ घुमा दूं तो नीचे आ जाएगा। मतलब दोनों दिशाओं में, दोनों दिशाओं में। इसको अगर आप ऐसे घुमाओगे ना, क्लॉकवाइज घुमाओगे तो ऊपर पहुंच गया, और एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो नीचे आ जाएगा। तो ऐसा ही आप कर दो, क्लॉकवाइज घुमाओगे तो ऊपर जाएगा, अर्थात स्टार इधर आएगा और रोम्बस वाली शेप इधर आएगी। और इसको अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो नीचे वाली कंडीशन, स्टार इधर आएगा और रोम्बस वाली कंडीशन इधर की तरफ आएगी। भैया ये चीज, ये चीज, ओ भाई अति सुंदर, अति सुंदर, मजा आ गया। फिर बात आती है, फिर बात आती है ऊपर एक सर्कल है, नीचे, तो जो ऊपर था वो ऊपर रहेगा, जो नीचे है वो नीचे। तो जो रोम्बस था वो तो ऊपर था तो ऊपर रहेगा, स्टार, स्टार नीचे था तो स्टार को नीचे रखूंगा। पहचान कर लो कौन सा सही है, पहचान कर लो कौन सा सही है। लेफ्ट में स्टार है, रोम्बस है, यहां रोम्बस है, इधर स्टार है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही राइट है, फर्स्ट राइट। ये दोनों स्टार एक तरफ नहीं आएंगे, गलत है ना। ऊपर स्टार नहीं आएगा, गलत। नीचे रोम्बस नहीं आएगा, गलत। बाकी गलत थे, केवल और केवल फर्स्ट वाला ऑप्शन। नेक्स्ट, नेक्स्ट को चेक करो भैया फटाफट से, ये क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, देखो जरा, चेक करो भाई, आंसर बताओ, चेक करो आंसर बताओ, क्या आंसर होने वाला है।
ये अच्छा क्वेश्चन है। यहां क्या है, क्रॉस में देखो ध्यान से, स्टार ऊपर ब्लैक था नीचे व्हाइट, इनको बदल दिया, इनको पलट दिया भाई, इनको पलट दिया, इनके कलर को। ऊपर वाला ब्लैक नीचे आ गया, नीचे वाला व्हाइट ऊपर चला गया। तो मैं इसके ब्लैक को भी बदल दूंगा, ये इधर ब्लैक, ये स्टार ऐसा नहीं आएगा, पहली बात ये तो गलत, ठीक है। इधर ब्लैक इधर ब्लैक बिल्कुल ठीक है। और इनके ब्लैक कॉम्बिनेशन को चेंज कर रहा है, इसका ब्लैक ऊपर पहुंच जाएगा, ऊपर का नीचे आ जाएगा, इसका ब्लैक ऊपर पहुंचेगा तो वी शेप में, ट्राइएंगल शेप में ब्लैक है तो ट्राइएंगल शेप में नहीं है, यहां ट्राइएंगल शेप में नहीं है, यहां पर ट्राइएंगल शेप में है। कैसे? ये रहा ना वी शेप में, option number D, option number D. Cross में, क्रॉस में कर रहा है कलर कॉम्बिनेशन को। जो ये तीन हिस्से ब्लैक थे वो इसमें आ गए, एक दो तीन, नीचे वाले तीन, देखो ये वाली वी शेप जो है ना वो इसमें पहुंच गई ऊपर की तरफ, ऐसे ही ये वाली जो वी शेप है ना वो ऊपर जाएगी इस वाले में, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें थी तो ये स्टार की वजह से गलत हो गया, इसमें है बस लास्ट ऑप्शन नंबर डी पर, ऑप्शन नंबर डी पर। Next classification, find the odd one out. चार आकृतियां दी जाएंगी, चार में से एक अलग होगी, उस अलग आकृति को ढूंढकर निकालना है। उस पचास के के पास आईफोन मिलेगा क्या? आपने मेरी बात तो तब मानी नहीं, चालीस हजार को दाने की बात कही थी, है वो तो पहुंचाए नहीं।
I hate you sir
Ankit Sharma, I hate you sir, आप मेरा नाम नहीं ले रहे हो, बिल्कुल I love you, ठीक है, अब तो ठीक है। चलो यहां देखो भाई, यहां देखो क्या लॉजिक है। चार फिगर आपको पहचाननी है, अंदर तीन फिगर, फिर पांच है, फिर छह है लाइन, अंदर की तरफ तीन है, फिर चार है, फिर पांच है, अंदर की तरफ तीन, फिर तीन, फिर पांच, फिर तीन, फिर चार, फिर छह। तो भैया दोनों सेम हो गई, दोनों सेम हो गई ऑप्शन नंबर तीन पर, दोनों सेम हो चुकी हैं। बाकी सब में अंतर था, तीन पांच छह, तीन चार पांच, तीन चार छह, बाकी तीनों फिगर अलग अलग थी, इसमें दोनों सेम दे दी। नेक्स्ट, पहचान करो कौन सी फिगर अलग है, कौन सी फिगर अलग है, चेक करो। यहां देखोगे एस, एस पर इधर डमरू बना हुआ है और एरो इस डमरू के तरफ है, ठीक। एरो, एरो इस ब्लैक सर्कल की तरफ है, ध्यान से देखोगे तो एरो, एरो इस डमरू की तरफ है भैया, है ना। और यहां एरो भैया इसकी अपोजिट डायरेक्शन में है भैया, अपोजिट में। हो गई गड़बड़, हो गई गड़बड़। ऑप्शन नंबर तीन गलती तो पहचाना है कौन सी फिगर अलग है, असंगत है। नेक्स्ट, पहचानो, पहचानो कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होने वाला है, फटाफट से बता दो जल्दी से। ये कौन है इसके वाला दिखाइयो भैया जरा। ना इसके है किसी से ना कोई यार है, ना इसके है किसी से ना कोई यार है, अब तो सिर्फ और सिर्फ कामयाब होनो, होने का भूत सवार है। ओ भैया भूत वूतन से बचे रहो यार, पर कामयाब होने का भूत, ये अच्छी बात है, ये अच्छी बात है। चलो भाई इसका आंसर क्या होने वाला है, चेक करता हूं। एक दो, दो वर्ग ब्लैक हैं, जो ब्लैक वाले वर्ग थे ना वो कितने थे, दो। चेक करूंगा मैं, एक दो, ठीक है, एक दो तीन, एक दो, बन गई बात, इसी से आंसर आ गया ना। अगर आप देखोगे स्क्वायर दो थे ब्लैक, इसमें भी दो स्क्वायर ब्लैक है, इसमें भी दो हैं और इसमें तीन है, इसमें तीन है, आंसर होगा ये वाला, ये वाला ऑप्शन। नेक्स्ट 147, चेक करो भैया, चेक करो क्या होगा, चेक करो भाई, चेक करो क्या आंसर आने वाला है। बाहर की तरफ दो फिगर हैं, अंदर की तरफ चार हैं, बाहर की तरफ चार हैं, अंदर की तरफ दो हैं, बाहर की तरफ दो दो चार दो छह, अंदर की तरफ तीन है, बाहर की तरफ चार हैं, अंदर की तरफ दो हैं। कुछ लॉजिक दिखाई दिया, दो का दुगना चार, दो का दुगना चार, दो का दुगना चार, तीन का दुगना छह। अच्छा क्वेश्चन है, फंसाने वाला, पहले ही बता रहा हूं, फंसाने वाला क्वेश्चन है, ध्यान से देखोगे तो फंसाने वाला क्वेश्चन है। अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं बाहर कम है अंदर ज्यादा, ऐसा सोचोगे, बाहर ज्यादा है अंदर कम है, बाहर ज्यादा है अंदर कम है, बाहर ज्यादा है अंदर कम है, तो फिर इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ए हो जाता है आंसर, है ना, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है आंसर। फटाफट से देखो आपका क्या है। ये कौन है, तितली पितली वाला दिखाइए भैया जरा इसे, तितली वाले भैया को दिखा, ये क्या कहना चाह रहा है, इसकी बात भी सुनो। नहीं ये नहीं, चलो आगे चलो, छोड़ो गया वो। देखो जरा आंसर क्या आया मुझे ये बता दो भाई मेरे, ध्यान से सुन लेना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एसएससी ने पूछा है। बाहर दो हैं, अंदर की तरफ चार लाइन है, बाहर की तरफ चार है अंदर दो है, बाहर की तरफ चार है अंदर दो है, बाहर की तरफ छह है अंदर तीन है।
दुगने का फर्क तो है ही है, लेकिन फिगर का कॉम्बिनेशन कैसा है, बाहर ज्यादा थी अंदर कम, बाहर ज्यादा अंदर कम, बाहर ज्यादा अंदर कम, बाहर ज्यादा अंदर कम, यहां बाहर कम है अंदर ज्यादा है, तो ऑप्शन जो है वो ये वाला, ये वाला राइट है भैया, ये वाला, ध्यान रखना इस बात को। ऑप्शन नंबर डायरेक्शन की बात आए तो ये आमने सामने, आमने सामने, आमने सामने, आप कहोगे ये इधर तिरछे नहीं, तो ये है तो टच में, ऐसे तो ये भी टच में है, ये फिर ऊपर होना चाहिए था इस हिसाब से तो। तो भैया सबसे बेस्ट एसएससी ने भी इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए ही माना है, ए ही माना है। नेक्स्ट, ये आसान है, ये आसान है, ये दोनों सेम डायरेक्शन में, ये दोनों सेम डायरेक्शन में, और ये दोनों सेम डायरेक्शन में, एक ही तरफ, ये क्रॉस में है, ये ये क्रॉस में है, हो गया, हो गया अलग। बेटा मैराथन के टाइम पर जो है ना डाटा को सेव करके रखा करो, समझ रहे हो, चाहे अलग से कोई रिचार्ज करवा लो, दो तीन जीबी का एक्स्ट्रा जो पंद्रह बीस तीस रुपए में होता है, उससे क्या है आपकी सारी मैराथन्स जो है वो जरूरी है, इंपॉर्टेंट है। डाटा की तरफ देखोगे ना तो फिर सिलेक्शन की तरफ से हटोगे थोड़ा थोड़ा सा। अरे डाटा मजबूत करके रखो, क्या दिक्कत है, पंद्रह बीस रुपए और खर्च हो जाएंगे, हैं। अब अब इतनी भी कंजूसी मत करो, अब इतनी भी कंजूसी मत करो। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, फटाफट से देखो सभी लोग। यहां कौन सी फिगर अलग होने वाली है, कौन सी फिगर अलग होने वाली है, फटाफट से बताएंगे सभी लोग। चेक करो, चेक करो, उनचास हजार हुए हैं अभी। अब यह क्वेश्चन का आंसर तब बताऊंगा जब ये पचास हजार हो जाएंगे। उनचास सात सौ दस है, पचास कर दो। लाइकों की संख्या, जिन्होंने लाइक नहीं किया वो फटाफट से लाइक कर दो, पहली बात है ना। और लाइक करते हैं नहीं क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। जल्दी से जिन्होंने लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक कर दो, मजा आ जाएगा। पचास कर दो, लड्डू खवाऊंगा तो मैं फिर मैं, ठीक है, लड्डू खवाऊंगा बढ़िया वाले। उनचास आठ सौ, अरे ले ओ भाई, अरे इनने तो दिल खुश कर दिया कतई, अरे मजा ही आ गया, बिल्कुल मजा ही आ गया। रोम्बस क्रॉस में है, रोम्बस क्रॉस में है, रोम्बस सेम डायरेक्शन में है, रोम्बस क्रॉस में है। बात बन गई option number B, option number B. ये लो, ये लो आंसर। चलो तो फटाफट से नेक्स्ट की तरफ। फिगर कंप्लीशन, आकृति पूर्ण करना, चैप्टर नेक्स्ट स्टार्ट हो जाता है।
अगला चैप्टर आपके सामने है फिगर कंप्लीशन, आकृति को पूर्ण करना, आकृति को पूर्ण करना। तो भाई कौन से ऑप्शन को यहां रखने से आपकी फिगर जो है ना वो कंप्लीट होने वाली है? ये फर्स्ट ऑप्शन, ये थर्ड ऑप्शन, ये सेकंड वाला और ये फोर्थ वाला। फटाफट से चेक करो और आंसर बता दो जल्दी से।
हेलो बच्चे नमस्कार। भाई देखो ये एक ऊपर कमेंट गया है, नीला सा जो होकर गया जहाँ पैसे से। आपका प्यारा बुलेंदर सिंह टाचा बोल रहा हूँ, चालीस रुपये का दान किया भैया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो मेरे नाम पे कम से कम ये तीस हज़ार का आंकड़ा अगर पार हो जाए, बस छोटा सा टारगेट आप लोगों को दिया है। एक ज़बरदस्त मेहनत चल रही है सर के द्वारा, डेढ़ सौ क्वेश्चन हो चुके हैं और लगभग उन्नीस क्वेश्चन अभी बचे हुए हैं। तो आप लोगों का ये प्यार देखकर सच में सच में हर एक टीचर जो है वो पूरी तरीके से उत्साहित है। और ये मान के चलिए कि सर इतना उत्साहित थे इस क्लास को लेकर और वो प्यार आप लोगों ने दिया, सच में बहुत तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया। और इसी बात पे ये आंकड़ा भाई मैं तीस हजार देख के जरूर जाऊंगा। वैसे तो क्लास में दर्शन होते ना, दूसरे की क्लास में आके एक बार तीस हजार तीस हजार देख लूं मैं, तो एक बार तीस हजार जरूर दिखाओ, है ना। एक बार तीस हजार का ये आंकड़ा होना चाहिए। और आपको एक मेरी मांग की पता ही है, जब तीस हजार का आंकड़ा होगा तो लाइक दो चार हजार तो बढ़ <laughs> बढ़ने ही चाहिए। चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट आप लोगों का नहीं करूंगा। आप लोगों ने जब जो आप लोगों से मांगा वो आप लोगों ने दिया, भरपूर प्यार दिया। मैं हूं या कोई भी टीचर हो, उतना ही आप लोगों ने ज़बरदस्त प्यार दिया है। आप लोगों का दिल से थैंक.
अबे सर की बात नहीं मानोगे तुम, ये बताओ फटाफट से जल्दी से तीस हजार कर दो इनको। है देखियो कितने प्यार से कह के गए हैं गुरुजी, क्या तीस हजार बच्चे चाहिए इनको, तो तीस हजार दिखाओ जल्दी से फटाफट से करके, जल्दी से। और फिर देखो भंडारे की खीर तैयार है, बिल्कुल बता रहा हूं मैं, जल्दी से कर दो, भंडारे की खीर तैयार है फिर। <laughs> चलो आ जाओ फटाफट से।
आ जाओ भैया, आ जाओ, फटाफट से आ जाओ। क्वेश्चन का आंसर बताएंगे सभी लोग। कौन से ऑप्शन को रखने से आपकी फिगर जो है वो कंप्लीट होने वाली है। सबसे पहले आप क्या करोगे, ये वाली लाइन ऊपर से आएगी, इससे टच होगी यहां कर, फिर ये इससे स्क्वायर शेप ऐसे बनाएगी, ऐसे बनाएगी, क्योंकि बाहर की तरफ देखो रोम्बस बना हुआ है। और आप पहचान करोगे यहां ऊपर प्लस है तो इधर जो फिगर बनने वाली है वो ऐसे आएगी, तो क्या वो इसके अकॉर्डिंग इस प्रकार से होने वाली है भैया? पहचान करो, पहचान करो कौन सा ऑप्शन इसके जैसा होने वाला है, कौन सा ऑप्शन इसके जैसा होने वाला है। ये फिगर आपकी तैयार है बिल्कुल, और ऑप्शन को मैच कर लो, ऑप्शन को मैच कर लो कौन सा सही है, ऑप्शन को मैच करो। ये रहा डी वाला ऑप्शन, एकदम राइट, एकदम शानदार, बिल्कुल गजब। बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन, एक सौ इक्यावन फटाफट से बताओ, सभी लोग बताएंगे फटाफट से। चाचा जी आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, मजे कर दिए आपने, राहुल सर का भतीजा, अरे वाह। चेक करो किस ऑप्शन को रखने से, किस ऑप्शन को रखने से आपकी फिगर जो है वो कंप्लीट होने वाली है। चेक करेंगे सभी लोग, स्पीड में, स्पीड में आंसर आना चाहिए भाई। सबसे पहली बात ध्यान से देखो, ये वाली लाइन तो इससे आकर मिलेगी, ये वाली लाइन इससे आकर मिलेगी, ये वाला कर्व ऐसे घूम कर जाएगा, साइड वाला ऐसे रहेगा, इधर कर्व है तो इधर ये वाला कर्व ऐसे कंप्लीट होगा। अब ऊपर ब्लैक था तो यहां भी ब्लैक ही आएगा नीचे की तरफ, है ना, आएगा या नहीं आएगा? इधर छोटा सा ब्लैक था तो इधर भी आएगा वो ब्लैक, तो इधर भी आएगा छोटा सा। ये ये आपकी फिगर बनकर तैयार, फिगर बनकर तैयार है। इधर ये ब्लैक नहीं आएगा, पहली बात गलत। यहां चेक करूंगा, बिल्कुल सही सा लग रहा है, ऊपर वाला हिस्सा और इधर वाला हिस्सा देखोगे लगभग लगभग ठीक है, लेकिन यहां से ये वाला गायब कर दिया, गायब कर दिया। इधर ठीक है तो इधर इधर वाला ब्लैक गायब कर दिया, तो बचा केवल ऑप्शन नंबर चार। इधर भी ब्लैक, नीचे भी ब्लैक, ये वाला कट भी, ये वाला कट भी, ये वाला, ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर चार हमारा बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल शानदार। नेक्स्ट, नेक्स्ट को चेक करो, एक सौ बावन, एक सौ बावन को फटाफट से देखेंगे, कहना क्या चाह रहा है भैया। एक सौ बावन को चेक करो, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है, तुरंत देखते ही आंसर आएगा बेटा। एक दो तीन, हर कोने पर तीन ट्राइएंगल हैं, तो हर कोने पर तीन ट्राइएंगल, इसमें ट्राइएंगल नहीं है, गलत। यहां तीन है तो यहां ये लाइन इससे टच होनी चाहिए थी, अलग क्यों है ये, अलग क्यों है, गलत होगा। ये इससे टच है बिल्कुल, और यहां पर तीन ट्राइएंगल भी आ रहे हैं, ऑप्शन नंबर दो आपका राइट होगा। इधर चार दे दी है, चार थोड़ी ना आएंगे, तीन ही तो आएंगे बस, मैक्सिमम तीन ही आएंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन कंप्लीट करो भाई, कंप्लीट करो फटाफट से। इसका सही जवाब क्या होने वाला है, इसका सही जवाब क्या होने वाला है? किस ऑप्शन को रखने से, किस ऑप्शन को देखो प्लस शेप बनी हुई है हर के हर तरफ, तो बीच में एक तो पहली बात तो रोम्बस आएगा, पहली बात इस बात को नोट कर लेना अच्छे से, है ना। इधर से चेक करोगे ये वाला कट और ये वाला कट, ऊपर से आओगे ऊपर से ऐसे आए ऐसे आए, ठीक है, एकदम शानदार तरीके से, बहुत खूब। इतना तो हर किसी ऑप्शन में दिया भी है। अब बात आती है जो ये वाली शेप इधर थी वो ये वाली शेप इधर भी होगी, फिर तो इसके अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं यहां से ये वी शेप ऐसे बन रही थी तो इधर से ये वी शेप ऐसे बनेगी भैया, बिल्कुल बनेगी। ऊपर से ऐसे लाइन आ रही है तो ये यहां से ऐसे आएगी और ये लाइन इधर से ऐसे जाएगी, ठीक। अब बात आती है लाइन का कट किधर होने वाला है, बस इसकी पहचान करो, है ना। लाइन का कट जो है वो कैसे होगा, ध्यान से देखो, एक दो खाली है, फिर कट है, फिर कट है, फिर खाली है, फिर कट है, फिर खाली है, ऐसे जा रहा है। और बीच की अगर मैं बात करूं, ध्यान से देखोगे यहां पर, यहां पर ये दोनों कट एक साथ हैं, तो यहां पर ये वाला कट यहां पर, अब एक आ गया तो बाकी सब तो अपने आप आ जाएंगे। क्यों? इस कट के बाद ये वाला खाली होगा, फिर इधर कट आएगा, फिर ये खाली होगा तो इधर कट आएगा, फिर ये खाली होगा तो इधर कट आएगा, है ना। फिर तो सारे अपने आप ही आने वाले हैं। ये फिगर आपकी बनकर तैयार हो जाएगी, एकदम रेडी हो जाएगी। चलो कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी फटाफट से बता दो तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा राइट हो जाता है, फर्स्ट ऑप्शन हमारा राइट हो जाता है, एकदम शानदार, गजब, अति सुंदर। नेक्स्ट, इस फिगर को कंप्लीट कर दो भैया जरा, इस फिगर को कंप्लीट कर देना जरा। इसको जब आप कंप्लीट करोगे तो कौन सा ऑप्शन आपके लिए बेस्ट होने वाला है, कौन सा ऑप्शन आपके लिए बेस्ट। साइड हो गया, चारों ऑप्शनों को कंपेयर करो और आंसर बताओ कौन सा सही है। चारों ऑप्शनों को कंपेयर करो, आंसर बताओ, चेक करो। सबसे पहले, सबसे पहले क्या करोगे, ये स्क्वायर वाली कंडीशन तो आएगी आएगी मेरे भाई, है ना। यहां चेक करोगे, यहां से ये वाला स्क्वायर आएगा, इधर चेक करोगे ये वाला स्क्वायर इससे मिलेगा जाकर, और ये सर्कल पूरा हो जाएगा कुछ इस तरीके से। इतना काम तो बनेगा, सबसे पहली बात। फिर एक ब्लैक, फिर व्हाइट, फिर ब्लैक, फिर व्हाइट, फिर व्हाइट, फिर ब्लैक। भाई ऊपर दोनों व्हाइट है या नीचे दोनों व्हाइट होंगे या दोनों ब्लैक होंगे, इसकी पहचान होनी चाहिए। अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं, देखो आधा हिस्सा, आधा हिस्सा मैं ऐसे भी तो काटूंगा इसका, ऊपर के दोनों व्हाइट हैं तो नीचे के दोनों ब्लैक होंगे। फिर भाई नीचे के दोनों क्या होंगे, ब्लैक होंगे मेरे भाई, ब्लैक, आधा हिस्सा ब्लैक आएगा।
उधर व्हाइट था तो ये व्हाइट रहेगा, बस कहानी खत्म हो जाती है। इतना ऑप्शन मैच कर लो कौन सा है, इतना ऑप्शन मैच कर लोगे आपको आपका आंसर दिख जाएगा। Option number C, option number C जो एकदम शानदार है, बिल्कुल बेहतरीन है। नेक्स्ट, इसको आप कंप्लीट कर लीजिए, जल्दी से बताओ कौन से ऑप्शन को रखने से फिगर कंप्लीट होने वाली है, कौन से ऑप्शन को रखने से फिगर कंप्लीट होने वाली है, फटाफट से बता दो बेटा क्या आंसर होने वाला है। डाटा खत्म हो गया बेटा, डाटा को रिचार्ज कर लो दोबारा से फटाफट से, है ना। ये ये समय बार बार नहीं आएगा आपके पास, जो सुनहरा मौका चल रहा है ना इसको भुना लो, इसको भुना लो भैया, जो मौका चल रहा है आपके पास। ये लाइन इधर कट के साथ ऐसे आएगी, बिल्कुल आएगी और आगे तक जाएगी, आगे तक, क्योंकि इधर जा रही है इधर भी जा रही है। एक पॉइंट है फिर व्हाइट है फिर पॉइंट है फिर व्हाइट है फिर पॉइंट है फिर व्हाइट है, तो ये पॉइंट यहां पर आएगा ब्लैक वाला। इतना काम ये बन गया, ठीक। अब अब क्या बचा हुआ है, दो लाइन और बची हुई है, एक यहां पर कट और एक यहां पर कट। इसके जैसा ऑप्शन मैच करो जरा, इसके जैसा ऑप्शन, ये लाइन कोने तक नहीं आएगी, है ना। इसमें मैच करूंगा, इसमें मैच करूंगा ऊपर वाले में, ये पॉइंट नीचे वाले में नहीं आएगा, तो यहां हमारा ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। ये कट ऊपर तक नहीं जाने वाला, गलत गलत। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत ही गजब। नेक्स्ट, ये कह रहा है गुरुजी टॉपिक चेंज करो। अब टॉपिक चेंज होने वाला ही है, अब क्यों चिंता कर रहे हो, खत्म ही हो लिया अब तो ये, है ना, टॉपिक खत्म ही हो लिया है तो। चलो भैया, इसको स्क्वायर को इससे मिलाओगे, इससे मिलाओगे फटाफट से, है ना। फिर इस वाली लाइन को ऐसे करके इससे मिलाओगे, बिल्कुल मिलेगी इससे जाकर। चलो ये वाली लाइन इससे जाकर मिलेगी ऐसे, सर्कल ऐसे पूरा हो जाएगा। फिर एक ब्लैक, फिर व्हाइट, फिर ब्लैक, फिर व्हाइट, फिर ब्लैक, फिर व्हाइट, फिर ब्लैक, ऊपर वाला हिस्सा ब्लैक आएगा, ऊपर वाला हिस्सा जो है वो ब्लैक आने वाला है। बहुत शानदार। फिर एक ब्लैक, एक व्हाइट, एक ब्लैक, एक व्हाइट, तो ब्लैक ये वाला पोर्शन आएगा, ये वाला एक एक छोड़कर आ रहा है ना, एक एक छोड़कर। चारों कोनों पर, चारों कोनों पर एक ब्लैक सर्कल था, चारों कोनों पर, तो यहां पर भी ब्लैक सर्कल आ जाएगा। पहचान कर लो भैया कौन सा राइट है, कौन सा राइट है। सर्कल का ऊपर वाला हिस्सा होना था ब्लैक, सर्कल का ऊपर वाला हिस्सा ब्लैक आना था, इधर आया हुआ है तो यहां ये वाला हिस्सा ब्लैक नहीं दिया, तो ये गलत है। बचा हमारे पास ऑप्शन नंबर चार, ये राइट होगा। ये चार ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा, एकदम शानदार तरीके से राइट। नेक्स्ट, नेक्स्ट, और ये अगला क्वेश्चन बहुत ही खतरनाक, बहुत ही शानदार, बहुत ही जबरदस्त। सीन टू लगा देना भाई इस पर थोड़ी देर के लिए, देखेंगे इस अच्छे से।
आ गया होगा आंसर। बेटा फटाफट से बताओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का सही जवाब? चेक करो, चेक करो। सबसे पहले आपको करना क्या है भैया, करना क्या है सबसे पहले पहचान करो। ओ भाई ये तो खतरनाक सा लग रहा कुछ है, जैसे ऊपर की तरफ हिस्सा गया है ना तो ऐसे नीचे की तरफ भी आएगा कुछ इस तरीके से, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो? ऊपर की तरफ, और ये लाइन को इससे तो मिलाओगे ही मिलाओगे, उसमें सर्कल में, सर्कल में भैया दो दो लाइन आएंगी बीचों बीच इस तरीके से, जैसे ऊपर था ना ऐसे ही नीचे आएगा हिस्सा। सर्कल में दो लाइन, एक दो तीन, तीन नहीं आएंगी, एक नहीं आएगी, दो ऑप्शन गलत, एक ये बचा और एक ये बचा। बस बस इस स्क्वायर वाले कट को पहचान लो बेटा। स्क्वायर वाला कट जो है ना वो इधर की तरफ है मेरे भाई, इधर की तरफ, इधर की तरफ, ये इधर की तरफ नहीं होगा। तो option number B, option number B हमारा राइट होने वाला है। ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट है, एकदम शानदार है ना। आएगा ना इधर लेफ्ट साइड में, और इसने दिया है राइट साइड में, तो राइट वाला गलत होगा, लेफ्ट वाला राइट होगा। नेक्स्ट, यहां से स्टार्ट होता है फिगर काउंटिंग, आखिरी टॉपिक फिगर काउंटिंग। फिर मैं आपको बताऊंगा लास्ट में क्या चीज है, लास्ट में एक सरप्राइज भी आपके लिए, ठीक है, उसके लिए वेट करना सभी लोग। दी गई आकृति में कुल कितनी सरल रेखाएं, तो सरल रेखा काउंट करने के लिए मैंने आपको बताया था आपको तीन चीजें नोट करनी होती है, एक तो एच, एक वी और एक एस, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, स्लैंट। तीन तरीके की लाइन काउंट करो, आंसर आपके साथ, आपके हाथ में। तीन तरह की लाइन काउंट करनी है, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और स्लैंट। हॉरिजॉन्टल क्या होता है? हॉरिजॉन्टल होती है बेटा क्षैतिज रेखाएं, वर्टिकल होती है ऊर्ध्वाधर खड़ी रेखा, स्लैंट होती है तिर्यक रेखाएं, इस तरीके से, इस तरीके से। तो पहचान करूंगा सबसे पहले हॉरिजॉन्टल, एक दो भैया तीन, तीन लिख दूंगा इसके सामने। फिर फिर बात आती है वर्टिकल की, ऊर्ध्वाधर, एक दो और तीन, तीन इधर से आ रही हैं भैया, ये आ गई तीन। अब आती है तिर्यक रेखाएं। तिर्यक रेखा कैसी है? तिरछी रेखाएं, ढूंढ लो, ढूंढ लो फटाफट से। पहले नंबर की ये रही, दूसरे नंबर की ये रही, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, छह यहां पर आ गई। तो आंसर में क्या हुआ भैया? आंसर में हो गया आपका बार है, option number B, option number B एकदम राइट है। दूसरे वाले की आप गिन के बता दो, मैं कमेंट चेक कर रहा हूं सबके, एक मैंने बता दिया, दूसरे वाले के आप बता दो फटाफट से, बता दो फटाफट से जल्दी से। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, छह मिलियन होने वाले हैं। फिर दावत, फिर दावत है, देखो फिर दावत है, अब तो दावत चल रही है, फिर दावत है।
है। और आपकी दावत कब होगी? जब सिलेक्शन लेकर आओगे, है ना। आपकी दावत कब होगी? जब सिलेक्शन लेकर आओगे। पुराने वाले इनसे पूछ के देखियो, बढ़िया दावत हुई, मजेदार है। चलो जल्दी से आंसर बताओ, एच वी और एस, एच वी एस, फटाफट से बताओ। आप सिलेक्शन लाओ और हम दावत खिलाएंगे, और टी शर्ट गिफ्ट में मिलेगी भैया, है ना, मेडल भी मिलेगा, वो तो आप सभी लोग जानते हो, वो तो प्यार है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप दावत के लिए सिलेक्शन लोगे, नहीं, अपने परिवार के लिए, है ना। एक सरकारी नौकरी तीन पीढ़ियों को सुधार देती है बेटा, तीन पीढ़ियों को परिवार की, समझ रहे हो। अपने माँ बाप की जिंदगी बिल्कुल शानदार, अपनी जिंदगी बिल्कुल शानदार, और अपने बच्चों की जिंदगी बिल्कुल शानदार, ठीक है ना। तो सिलेक्शन किसके लिए? अपनी फैमिली के लिए। फैमिली से ज्यादा खुशी किसी को भी नहीं होती, किसी को भी, चाहे कोई बिल्कुल खास मित्र क्यों ना हो, है ना, बिल्कुल बिल्कुल बहुत परफेक्ट वाला जिसे कह देना, बिल्कुल क्लोज फ्रेंड है, एक दिन वो भी छोड़कर चला जाएगा कहीं ना कहीं किसी ना किसी माहौल पर, लेकिन घर वाले हमेशा साथ देते हैं, है ना। तो आपको उनके लिए, चलो भाई आंसर क्या आया? आंसर आप लोगों का आता हुआ एच की वैल्यू काउंट करूंगा, एच की वैल्यू एक, दो और तीन। भैया तीन तो आई इसमें एच। वर्टिकल खड़ी रेखा गिनो, खड़ी रेखा कौन सी है चेक करो, पहले नंबर की, दूसरे नंबर की और तीसरे नंबर की, तीन इसमें वर्टिकल है। स्लेंट लाइन तिर्यक रेखा, तिर्यक रेखा गिनूंगा, पहली ये रही, दूसरी ये रही, तीसरी ये रही, चौथी ये रही, चार इसमें ये है, चार तीन सात और तीन दस, दस आप लोगों का बिल्कुल सही जवाब है, बहुत ही शानदार, ऑप्शन नंबर बी, मजा आया, मुकेम्बो खुश हो गया है। चलो सर सोने का मेडल, हाँ सोने का ये बेटा। चलो जी नेक्स्ट, अब आती है बात ट्रायंगल, त्रिभुज काउंट करना। दी गई आकृति में त्रिभुजों की कुल संख्या कितनी होने वाली है? त्रिभुजों की कुल संख्या कितनी होगी, फटाफट से बताओ। सर दिमाग में आपकी आवाज गूंजने लगी है। हाँ बेटे, अगर अभी से आवाज गूंज रही है ना तो ये समझ लो पेपर जो है ना गया पारम पार, एकदम एकदम क्लियर, कोई नहीं रोकने वाला। फटाफट से बताओ यहां पर कितने ट्रायंगल। ट्रायंगल में दो शेप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं नोट कर देता हूं कौन कौन सी। एक तो ये वाली शेप याद रखना, दूसरी ये वाली शेप याद रखना, है ना। और इसका बड़ा भैया जो होता है जिसमें बहुत सारे कॉलम बन जाते हैं, है ना, ये वाला क्या है, एक दो, दो और एक तीन जोड़ देते हैं, एक दो तीन चार, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ, तो आठ दूनी भैया कितना होता है मेरे भाई? सोलह। तो ये तीन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनमें क्वेश्चन मैक्सिमम ज्यादा बनते हैं इन्हीं तीन टाइपों से, वरना उठाकर देख लेना जितने भी क्वेश्चन एसएससी ने पूछे हैं इन्हीं तीन टाइपों पर समेट दिया है सबको। चलो तो अब अब मुझे क्या इसमें ऐसी ढूंढनी पड़ेंगी? जी बिल्कुल, बिना उसके तो कुछ भी नहीं है। ये रहा, ये रहा प्लस बना हुआ। तो सबसे पहले मैं बिल्कुल अलग अलग चेक करूंगा, है ना। आठ वाली फिगर हो गई है, आठ वाली फिगर भाई एक आप स्क्वायर बनाओ, अब स्क्वायर को थोड़ा सा तिरछा भी कर दोगे उससे कोई फर्क थोड़ी ना पड़ने वाला है। मान लो आप इसको ऐसे कर दोगे, इससे कोई फर्क पड़ा क्या? आपको तो ट्राइएंगल मिलेंगे ही मिलेंगे। एक दो तीन चार, चार दूनी आठ, तो आठ ट्राइएंगल तो मेरे भाई यहां पर हो गए अंदर वाले में, अंदर वाले में, और चार छोटे छोटे इसके बाहर हैं। कौन से? एक, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो मैं साइड में लिखूंगा आठ तो ये रहे और चार ये रहे। क्या क्या इसके बाद भी कुछ और है? ढूंढो रे ढूंढो, ढूंढो रे ढूंढो फटाफट से, और कौन से नजर आ रहे हैं? और मैं बताऊंगा। देखो ये वाली फिगर ऊपर वाली यहां से यहां तक कौन देखेगा, है ना, इतने हिस्से पर तीन वाली फिगर ये रही, दिख गई तीन वाली फिगर? ध्यान से देखो, ग्रीन में, ग्रीन में जो बनाई है ऊपर वाले हिस्से पर, तो तीन इसमें भी आ गए, तीन इसमें भी आ गए। और इसके बाद ढूंढो जरा, और इसके बाद कोई दिखाई दे रहा है? कोई बड़ा वाला छोटा वाला कुछ दिखाई दे रहा है? और कुछ दिखाई नहीं दे रहा, बस यही है। आठ चार बारह और तीन पंद्रह, option number C, option number C, जो कि एकदम बेहतरीन है, एकदम शानदार, बहुत ही शानदार, बहुत ही गजब। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ इकसठ, क्वेश्चन नंबर एक सौ इकसठ, फटाफट से बताओ, फटाफट से बताओ, जल्दी से बताएंगे सभी लोग क्या आंसर होने वाला है आपका, क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का। यहां आपको ट्राइएंगल, यहां आपको बेटा ट्राइएंगल काउंट करने हैं, ट्राइएंगल काउंट करने हैं तो कैसे काउंट करोगे? इसकी भी ट्रिक है, इसकी भी ट्रिक है, देखो जरा, है ना, इसकी भी ट्रिक है बहुत ही शानदार वाली। कभी भी आपको टॉप से कितनी भी लाइन क्यों ना दे एग्जामिनर, आपको करना क्या होता है, नंबर नोट करने होते हैं, एक दो तीन चार, सबको जोड़ दो, एक प्लस का दो प्लस का तीन प्लस का चार, सबको जोड़ दोगे, एक और दो तीन, तीन और तीन छह और चार दस, टोटल मिलकर दस त्रिभुज हो गए, दस। तो भैया अब इसमें एग्जामिनर चालाकी करता है क्या, लाइन बना देता है और एक लाइन और बना दी, एक लाइन और बना दी, तो इसका अर्थ है जितनी भी लाइन आएंगी ना आप उसमें उतने की ही क्या कर दोगे, गुणा कर दोगे उतने की ही। चलो।
चलो तो यहां दस हो गए, फिर यहां दस हो जाएंगे और फिर यहां पर भी दस हो जाएंगे। इसका अर्थ क्या है, टोटल कितने हो जाएंगे, तीस हो जाएंगे। तो वही तो लॉजिक यहां पर लगा हुआ है मेरे भाई, ध्यान से देखो। एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस इस पर हो गए। एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस इस पर हो जाएंगे। एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस इस लाइन पर हो जाएंगे। एग्जामिनर क्या करता है पता है, इकतीस और लिख दे ऑप्शन में, दस या तीस तो हो गए, दस या तीस तो हो गए। फंसाने के लिए, फंसाने के लिए क्या करता है, ऑप्शन में इकतीस और दे देगा। आप सोचोगे गुरुजी एक बड़ा वाला भी तो बनेगा, अरे बड़ा वाला तो इस वाले दस में काउंट हो गया। बहुत से स्टूडेंट कर देते हैं ऐसी गड़बड़, आप मत करना पर, ठीक है। दस तिया तीस, दस तिया तीस, option number first, option number first एकदम राइट है, एकदम शानदार, गजब का क्वेश्चन। नेक्स्ट, मुझे नहीं बताना इसका आंसर, आप मुझे बताओगे, आप मुझे बताओगे, मैं नहीं बताने वाला। फटाफट से बताओ। अब मैंने आपको करा दिया, अब मैंने आपको करा दिया, आप मुझे इसका आंसर बता दो क्या होने वाला है जल्दी से। सभी लोग, सभी लोग बताएंगे बेटा, मजा आने वाला है। अभी तो, अभी तो बहुत सी इंपोर्टेंट फिगर आपके सामने बची हुई है, बहुत इंपोर्टेंट। अरे वाह, एक तरफ से शानदार आंसर आता हुआ सभी का, बहुत ही बेहतरीन और जबरदस्त अंदाज में। ओ भाई फटाफट से चेक कर लो, तीन वाली फिगर बताया ना, तीन वाली फिगर, दूसरी तीन वाली ढूंढोगे, दूसरी इस पर मिल जाएगी तीन वाली फिगर, ये रही दूसरी पिंक में। तीसरी ढूंढोगे, तीसरी बड़ी वाली ये हो गई भैया, तीसरी बड़ी वाली हो गई तीन वाली फिगर। तो तीन तीन छह तीन तिया नौ, कितना, तीन गुणा तीन, तीन गुणा तीन अर्थात कितना हो जाएगा नौ, नौ हो जाएगा option number C. Option number C हमारा एकदम राइट है, एकदम शानदार, नौ, बहुत शानदार जवाब, बहुत ही शानदार जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ, अगला क्वेश्चन आपके सामने। ये रही वो टाइप जिसकी बात मैंने की थी, ये वही टाइप है आपके सामने, वही टाइप है आपके सामने। चेक करो फटाफट से, है ना, वही फिगर है जो अभी बताई थी आपको। नंबर लिखना बस, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। आप क्या करोगे, इस आठ का दुगना, मैंने क्या बताया, इस आठ का क्या कर दोगे, दुगना कर दोगे सोलह। सोलह त्रिभुज ये रहे, सोलह त्रिभुज ये रहे भैया आपके सामने। है जबरदस्त या नहीं? बिल्कुल शानदार। चलते चले जाओ, चलते चले जाओ, रुकना ही नहीं है बिल्कुल भी। ये रही वो फिगर जिसकी बात कर रहा था, आठ वाली फिगर इंपोर्टेंट है, आठ वाली फिगर इंपोर्टेंट है, ये रही आपके सामने। सभी लोग बताएंगे फटाफट से क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का।
चेक करो, चेक करो क्या आंसर होने वाला है। चेक करेंगे सभी लोग क्या आंसर होने वाला है, फटाफट से बताओ। यहां आठ, इसमें आठ और इसमें भी आठ ही है, समझो आठ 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 वाली फिगर, तो आठ तिया कितने हो जाएंगे भैया? चौबीस। आठ तिया कितने हो गए? चौबीस हो गए। और बेटा ध्यान रखना, जब कभी भी ये दोनों आठ वाली फिगर आपस में मिलाकर रखोगे तो दो बड़े वाले बनकर आते हैं। कौन से? जहां पर भी इनका जोड़ पॉइंट होगा, ये दो मिलकर आएंगे नए बड़े। इधर देखोगे तो इधर ये रहे दो बड़े, दो ये रहे बड़े, तो इसका अर्थ है प्लस के चार और आ गए, प्लस के चार और आ गए। ओ भैया तीस हजार भी होने वाले, फटाफट से थोड़ा सा जोर और लगा दो, थोड़ा सा जोर और लगा दो। ये रहा आपका answer option number B, option number B, option number, अरे लो तीस हजार भी हो गए ये, अरे अरे छह मिलियन भी हो गए साथ की साथ, छह मिलियन की ताली बज रही है बाहर, मजा ही आ गया। छह मिलियन की, छह मिलियन की तालियां बज रही है। आपने इधर तीस हजार करे हैं, उधर छह मिलियन हो गए साथ की साथ है। अब तो दावत, अब तो दावत बने ही बने है भैया। चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार। आ रहा होगा शोर आपको भी है। चलो बिल्कुल बेटा, आप सबका परिवार है, आप सबका प्यार है, ये सब कुछ है ना, आपका ही प्यार है और आपका ही परिवार है, ठीक है। बहुत शानदार बेटा, बहुत शानदार, सभी को बहुत ढेर सारी बधाइयां। आपका जो परिवार है, आपका परिवार, हमारा नहीं, आपका परिवार, आपके परिवार में हम हैं, ठीक है। चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार। आ जाओ भैया फटाफट से अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सभी लोग बताएंगे इसका सही जवाब क्या होगा। चेक करो। चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। आ जाओ भाई। देखो आठ वाली फिगर तो ये रही ऊपर, आठ वाली फिगर ये रही, और मैंने बताया था जब दोनों आपस में मिलेंगे तो दो नए बनकर आएंगे, ये आ गए दो, तो आठ आठ सोलह और दो अट्ठारह। अट्ठारह के बाद, अट्ठारह के बाद आप देखोगे तीन वाली फिगर यहां पर है और तीन वाली फिगर यहां पर है भैया।
बता रहे, अरे वॉइस ना, वॉइस बंद नहीं। अरे क्या बात कर रहे हो, पूरा बालक कह रहे, अरे यू भी तो पूरा खले हो। चलो दोबारा बोल लेते हैं, दोबारा बोलते हैं। संदीप सर हंस के दिखाओ पहले तो ये बोला, हाँ, हंसो सामने कैमरा के। हाँ, क्या कहती है डॉक्टर? डॉक्टर ने क्या कह दिया?
डॉक्टर ने डॉक्टर नहीं होगा ये जो ज्यादा मजाक ना उड़ावे कोई अच्छी चीज।
मना किया।
ज्यादा इसका मजाक ना उड़ाए वरना तो
और हाँ भाई, कल मेरा था ना सुबह दस बजे से।
अपना प्रचार करना है एक तो, हाँ ये जरूरी है। दूसरा बच्चों, आज जो है संदीप सर की वापसी हुई है पंद्रह दिन बाद पूरे, एक तो इस खुशी में, और छोटी बेटी का बर्थडे और छह मिलियन, सारा काम एक साथ हुए हैं। तो आज भंडारा करा गया है और राहुल सर उसमें शामिल नहीं हो पाए, इसलिए उनको भंडारे का हलवा अभी लाइव खिलाते हैं। आ जाओ, भूख भी लगी हलवा में ही। चम्मच की। हाँ। बहुत बढ़िया। बालकों के लिए भी कैमरा लगा दे, ये भी है। हाँ, यूं ही पड़ा, यूं ही, यूं ही, यूं ही। हाँ यार, क्या बात है। हाँ, तो यूं ही चलो।
चलो
नहीं पड़ा।
बंद कैसे होगी? लो भैया रसगुल्ले,
जिन साथियों ने रसगुल्ले नहीं खाए हैं यहाँ से खा सकते हैं, मीठा कर लीजिए।
रसगुल्ले ही रसगुल्ले हैं देखो। चलो आ जाओ भाई, अपने क्वेश्चन पर आ जाओ। क्वेश्चन आपका चल रहा है, देखो जरा। भैया सर ने बोला है कि माला पहन के ही पढ़ाओ, तो वजन तो बहुत सारा हो रहा है, पर क्या करूं है भैया, पानी में भीज रहे, ठंडी हो रही है, है? दो चार तो उतार दो। चलो भाई वास्तव में ये तो बहुत ठंडी चिल्ड हो रही थी, ये तो चिल्ड है ना। तो देखो पानी से भीज रही थी, ठंडी हो रही है बिल्कुल बर्फ जैसी, मुझे ऐसा लग रहा फ्रिज में से निकल के आई है ये। <laughs> चलो भाई आ जाओ फटाफट से। आठ और आठ सोलह, बीच वाले इस पर आ जाएंगे दो, अट्ठारह मैंने लिख दिए, तीन इधर थे तीन इधर, प्लस के छह ये हो गए, अट्ठारह और छह चौबीस, चौबीस के बाद, चौबीस के बाद बेटा ये वाले और बनेंगे, एक तो ये बड़ा वाला इधर से, दूसरा इधर से ये बड़ा वाला, ठीक है। ऐसे ही सेम कंडीशन के अनुसार नीचे से ये एक बड़ा वाला और एक ये बड़ा वाला, प्लस के प्लस के चार और कर देना, चौबीस और चार अट्ठाईस। Option number, option number B हमारा बिल्कुल शानदार होगा, बिल्कुल गजब। नेक्स्ट एक सौ छियासठ वर्ग वाली कंडीशन सुन लो, वर्ग वाली कंडीशन सुन लो, क्वेश्चन एक बार में ही समझ में आ जाएंगे सारे। अगर, अगर बेटा वर्ग में बॉक्सों की संख्या दोनों तरफ इक्वल है, ध्यान रखना, और एक नॉन इक्वल वाला मिलता है, एक नॉन इक्वल वाला मिलता है, ध्यान रखना इस बात को। ये दो तरीके से मिलता है, दो तरीके से, एक दो तीन, इधर लिखोगे एक दो तीन, जब दोनों तरफ की वैल्यू इक्वल हो तो आपको करना होता है स्क्वायर। आपको क्या करना होता है, स्क्वायर करना होता है हर नंबर का। तीन का वर्ग नौ, दो का वर्ग चार, एक का वर्ग एक, नौ चार तेरह और एक चौदह, चौदह यहां पर आ जाएगा। जब नंबर इक्वल ना हो, एक दो तीन चार, एक दो तीन यहां तक, ठीक है। इधर बड़ी वाली संख्या ले लो, इधर बड़ी वाली संख्या ले लो, चार गुना तीन, चार गुना तीन, एक एक कम करते चले जाओ, चार में से एक गया तीन, तीन में से एक गया दो, तीन में से एक घटाओगे दो, दो में से एक घटाओगे यहां एक, जब एक मिल जाए वहीं रोक देना। क्यों? दो में से एक घटाऊंगा एक, और एक में से एक घटाऊंगा तो जीरो बचेगा, फिर उसका तो कोई अर्थ ही नहीं रह गया, है ना। तो आप क्या करोगे, इसको हटा दोगे यहां से, चार तिया बारह, चार तिया बारह, तीन दूनी छह और दो एकम दो, बारह और छह अट्ठारह और दो बीस, यहां पर हो जाएंगे आपके टोटल स्क्वायर बीस हो जाएंगे। चार तिया बारह, तीन दूनी छह, दो एकम दो, टोटल मिलाकर हो गए बीस। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। ये ऐसा ही क्वेश्चन आपके सामने है, आप यहां गिनकर बता सकते हो यहां कितने स्क्वायर होने वाले हैं, कितने स्क्वायर हैं, एक दो तीन, दो और तीन, वही काम करना है। तीन का वर्ग कर दोगे, तीन का वर्ग नौ, दो का वर्ग चार, एक का वर्ग एक होता है, नौ प्लस के चार तेरह प्लस का एक भैया चौदह। Option number A, option number A, बिल्कुल शानदार, बिल्कुल शानदार।
अभी तो बताया था ये सेम ही तो है, बिल्कुल बेटा सेम ही तो है, ये रहा। और इसमें जब नंबर इक्वल नहीं है तो ऐसे करना है, दो ही तरीके से क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट नेक्स्ट इस पर एक और थोड़ा सा बता देता हूं आपको एक चीज और, है ना। जहां पर भी, जहां पर भी आपको ये फिगर मिले प्लस वाली, ध्यान रखना इस पर ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। ये प्लस वाली हालांकि थोड़ी सी तिरछी हो गई है, सीधा सीधा सा बना लेना इस तरीके से। जहां पर भी आपको ये प्लस वाली फिगर मिलेगी तो समझो उसमें पांच वर्ग होते हैं। और इस प्लस के साथ भैया एक चीज और दे देता है एग्जामिनर कभी कभी, इस प्लस के साथ साथ आपको एक अंदर भी और बना देता है इसमें। ये ये पांच वाली फिगर है, एक दो तीन चार और एक बड़ा वाला पांच, पांच वाली फिगर ये है। तो पांच के बाद इसमें एक एक्स्ट्रा और बनता है ये वाला, ये छठा यहां पर हो जाएगा, छठा यहां पर हो जाएगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी को? पांच और छह वाली फिगर ये होती है। तो उसी प्रकार से आपके सामने क्वेश्चन है ये वाला, चेक करो। यहां पर, यहां पर आपको सबसे पहले किस वाले में ढूंढने हैं बेटा, इस वाले में ढूंढो। सबसे पहले इधर ढूंढोगे आप, सबसे पहले इधर वाले में, एक दो तीन चार पांच छह, छह तो ये हो गए, पहले चार को मिलाकर बाद वाले चार को मिलाकर आठ, तो छह, छह के बाद एक दो तीन चार को मिलाकर बनेगा एक तो, और एक तीन चार पांच छह को मिलाकर बनेगा चार, चार सॉरी ऊपर हो गए आपके टोटल छह सिंगल सिंगल वाले, पहले चार को मिलाकर सातवें नंबर का ये हो जाएगा, लास्ट वाले चार को मिलाकर आठवें नंबर का ये हो जाएगा। आठ तो इस वाली फिगर में आ गए, एक ये बचेगा अकेला प्लस का वन, और यहां बीच में, यहां बीच में एक प्लस वाली फिगर ये आ रही, बीच में एक प्लस वाली फिगर अभी बताया है प्लस पर कितने होते हैं, पांच होते हैं, प्लस पर कितने होते हैं, पांच होते हैं। तो आठ और एक नौ, नौ और पांच मिलकर कितने हो जाएंगे, चौदह। इसमें टोटल वर्गों की संख्या चौदह, ठीक है, क्लियर है सभी का? चौदह, पंद्रह नहीं होगा, इसको मत बना देना, वो आगे बड़ा हो जाएगा, स्क्वायर केवल इतना रहेगा ये वाला, ठीक है। चलो जी, यहां आपको बताना है आयत। आयत के लिए भी थोड़ी सी, थोड़ी सी पहले इंफॉर्मेशन दे देता हूं। रेक्टेंगल, रेक्टेंगल की बात सुनना, आपको इस तरीके से अगर सिंगल पट्टी आ रही है मिली हुई, तो आपको करना होता है टोटल रेक्टेंगल कितने होते हैं, नंबर लिखना होता है एक दो तीन चार, सबको जोड़ दो, चार तीन सात दो नौ और एक दस इसमें रेक्टेंगल हो जाएंगे आयत। अगर बात आती है आयत की, आयत की, अब अब अगर ये चीजें आपके सामने बढ़कर आ जाएं, ये चीजें आपके सामने कैसे आ जाएं बेटा, बढ़कर आ जाएं, बढ़कर कुछ इस तरीके से। मान लो आपको इस तरीके से चीजें मिल जाए, ध्यान से देखना। अब इसमें कितने होंगे, तो इसमें भी क्या करना होता है, नंबर एक दो तीन, इधर के नंबर जोड़ दो, तीन दो पांच और एक छह, और इधर के नंबर जोड़ दो, एक दो तीन, तीन दो पांच और एक छह, इन दोनों की गुणा कर देनी होती है। छह छींग छत्तीस, टोटल मिलकर कितने हो जाएंगे भैया, छत्तीस, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स। बहुत शानदार, यही चीज है आपके सामने, यही चीज है आपके सामने। और एक दो तीन चार, आप ऐसे ही लिखोगे, बीच वाले में गिनोगे, पहले रेक्टेंगल बीच वाले में, चार तीन सात दो नौ और एक दस, बीच वाले में हो गए दस रेक्टेंगल। और फिर इसमें नंबर लिखोगे एक दो दो और एक तीन, तीन इधर हो जाएंगे, एक दो दो और एक तीन इसमें हो जाएंगे। तो हमारे दस तो साइड में थे, तीन ये आए, तीन दूसरे वाले ये आए, अलग अलग, तीन इधर तीन इधर। अब इसके बाद, इसके बाद क्या इस तीन वाली फिगर को इस पूरे दस वाले के साथ मिलाकर एक ये नहीं बनेगा बड़ा वाला, इधर से देखोगे तो एक ये हो जाएगा बड़ा वाला और एक इधर से ये वाला हो जाएगा बड़ा वाला, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हुआ, प्लस के दो और लिख देना, दस तीन तेरह, तेरह और तीन सोलह, सोलह और दो अट्ठारह। Option number B, option number B एकदम शानदार, एकदम गजब, एकदम बेहतरीन, बहुत शानदार, बहुत शानदार बेटा, बहुत ही शानदार। आज का आखिरी क्वेश्चन, आज का आखिरी क्वेश्चन, क्योंकि अब कोई क्वेश्चन नहीं बचा आपका आगे की तरफ, ठीक है। मैं आपको बता दूं इसमें क्या करना है, आपको क्या करना है भैया, ये भी वही है अभी जो बताया, एक दो और तीन, नीचे लिखोगे एक के बाद दो, मैंने बताया जोड़ दो, दो और एक कितना होता है, दो और एक तीन होता है, तीन दो पांच और एक, तीन दो पांच और एक छह होता है। तो आपको करना क्या है, छह गुणा तीन, छह तिया अट्ठारह, छह तिया अट्ठारह, टोटल, टोटल रेक्टेंगल जो आपके बने, आयत जो बने वो अट्ठारह है, अट्ठारह। इसके बाद और कुछ नहीं है क्योंकि उधर ट्राइएंगल थे, ट्राइएंगल, ठीक है। अब बात आती है जो चैप्टर बचे हुए हैं, मेरी बात सुनो जरा ध्यान से, जो इंपॉर्टेंट बात है। मैंने आपको बताया जो चैप्टर मैं करा चुका हूं उनको मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। मैंने कोडिंग डिकोडिंग आपको करा दिया बेटा, एनालॉजी करा दिया, सिमिलर सेट करा दिया और सीरीज आपको करा दिया, सीरीज आपको करा दिया, ठीक है। उसके बाद क्लासिफिकेशन आपका हो चुका है, डिक्शनरी ऑर्डर और लॉजिकल सीक्वेंस हो चुका है, मैथमेटिकल ऑपरेशन हो चुका है, वेन डायग्राम आपका हो चुका है, रिपीटेड सीरीज हो चुका है और नॉन वर्बल पूरी आपकी कंप्लीट। नॉन वर्बल में मैंने कुछ नहीं छोड़ा, जो आपके एग्जाम में आएगा वो सब कुछ आपको कराया है।
ये मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर वो थे। लगभग लगभग मैं आपसे बात करूं पंद्रह से सोलह क्वेश्चन का काम खत्म एग्जाम में। अब तीन से चार क्वेश्चन गुरुजी उनका काम कौन, उनके लिए संदीप सर है बेटा। देखो जरा क्या क्या है आगे की तरफ। संदीप सर एक तो डाइस चैप्टर कराएंगे, सिलोगिज्म कराएंगे, मिसिंग नंबर आपको कराएंगे, डायरेक्शन कराएंगे, डायरेक्शन के बाद आपको blood relation, ranking test, order sequence, sitting arrangement, clock calendar, alphabet test. ये आपके दस चैप्टर बचे हुए हैं। तो दस चैप्टर की जो मैराथन है वो आपकी कल होगी सुबह दस बजे से, ठीक है ना। बिल्कुल शानदार तरीके से सभी लोग जुड़ना, और आपने जो अब तक प्यार दिया है वो बहुत ही शानदार तरीके से तहे दिल से सभी के सामने नतमस्तक हूं। और बेटा बिल्कुल शानदार तरीके से मेहनत करते रहिए, जबरदस्त तरीके से। जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया है वो एक बार फटाफट से क्लास को लाइक कर देंगे, और अपना एग्जाम बहुत ही शानदार तरीके से सभी लोग देकर आना, बहुत जबरदस्त तरीके से, ठीक है। तो बेटा सभी को सभी को नमस्कार है। दूसरी मैराथन आपकी चार बजे से होगी, हिस्ट्री की है ना भाई दूसरी मैराथन, हाँ चार बजे से आपकी हिस्ट्री की मैराथन है, तो उससे जुड़ना मत भूलना बिल्कुल भी, ठीक है। चलो तो सभी लोग बेटा बिल्कुल प्यार भरा नमस्कार है सभी को, सभी को प्यार भरा नमस्कार, सभी के लिए धन्यवाद, टाटा बाय बाय।